icar technician exam की तारीख बहुत ही करीब है, तो अब एक भी सवाल छूटने की गुंजाइश नहीं रहनी चाहिए। और अब तैयारी होगी आर या पार, क्योंकि रिवीजन होगा एकदम धुआंधार। testbook लेके आ रहा है महा रिवीजन इस रविवार। जीके के हर सवाल पर करने को वार, Pankaj Sir हैं तैयार। शुभम सर देंगे साइंस के हर टॉपिक को धार। सोशल साइंस में कोई कसर नहीं छोड़ेंगे शिव सर इस बार। और जब नीतीश सर पढ़ाएंगे तो मैथ का हर सवाल लगेगा एकदम मजेदार। तो जब मंजिल से हो प्यार तो रिवीजन से ना करो इनकार। तो देर किस बात की, जरूर आइएगा महा रिवीजन में इस रविवार।
हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग, नमस्ते, आदाब, सत श्री अकाल। एंड मैं पंकज चौबे आपका जीए मेंटर आपका स्वागत करता हूं आपके अपने इस चैनल में, जहां पर 18,000 से ज्यादा स्टूडेंट ने अपने सपने को साकार किया है एसएससी में एग्जाम्स ले में सिलेक्शन पा करके। गाइस, अब आपकी बारी है इस नंबर को बढ़ाने की। अब जिम्मेदारी सिर्फ हमारी नहीं, आपकी भी इस नंबर को बढ़ाने की। गाइस, यहाँ पे अब्दुल कलाम ने एक बात बोली थी, महान सपने देखने वालों का ही सपना पूरा होता है। अगर हम सपने नहीं देखेंगे तो हमारा सपना कैसे पूरा होगा? हमारा देश के 11वें राष्ट्रपति ये चाहते थे कि हमारा देश विश्व गुरु बन के लोगों के सामने आए। तो अब्दुल कलाम की जो लाइन है, उस सपने को आइए आज हम लोग साकार करते हैं, उस सपने को जीते हैं। कौन है इस 3 घंटे या जितनी भी देर की ये क्लास चलेगी मेरे साथ इस सपने को जिएगा? कौन है जो 3 महीने नहीं 6 महीने के पूरे Current Affairs का रिवीजन करेगा? सारे टॉपिक का इंपॉर्टेंट पर्सनालिटीज से लेकर के गवर्नमेंट स्कीम तक, डिफेंस से लेकर के हमारे स्पोर्ट्स तक, अवार्ड से लेकर के हमारे इंटरटेनमेंट तक, सारी चीजों का रिवीजन कौन करेगा? तो गाइज, आज की ये क्लास ऐतिहासिक होने वाली है, क्योंकि इसको आप पढ़ करके, इसका रिवीजन करके आपके एग्जाम में यहां से इतने सारे क्वेश्चन आएंगे कि शायद आपको खुद इसका अंदाजा नहीं होगा। तो इस क्लास को ऐतिहासिक बनाने के लिए आप सभी लोग क्या करिए, इस वीडियो को जल्दी से अपने दोस्तों से, अपनी सहेलियों से, अपने मित्रों के साथ शेयर करिए, जिससे कि वो भी यहां पर आके इस पूरी क्लास का एंजॉय ले सके। तो हमारे साथ जो है ये सभी के सभी बच्चे जुड़ गए हैं और इस नंबर को बढ़ाने में, ये जो नंबर है ना, ये नंबर इस साल इसका डबल दिखना चाहिए, ठीक है। तो दोस्तों, यहां पर सबसे पहले तो जितने भी हमारे नए बच्चे हैं उनको ये बता दे कि हमारे आईसीआरए का एग्जाम जो कि अभी, अ, बहुत जल्दी हमारा अगले हफ्ते से शुरू हो जाएगा, तो उसके लिए और सीबीटी बेस है, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट है, उसके लिए testbook में आप मॉक टेस्ट दे सकते हैं। सबसे पहले testbook का ऐप डाउनलोड करिए, यहाँ पर आपको ऐप में सर्च करना है, अलग-अलग एग्जाम्स के यहाँ पे टेस्ट है।
आईसीएआर जैसे सेलेक्ट करेंगे आपको यहाँ पर दिखाई देगा क्या, यहाँ पे आईसीआरए के छियानवे टेस्ट है, छियानवे टेस्ट है, chapter wise full length test, mock test सब है, ठीक है ना, सब दिख रहा होगा आपको, सब तरीके के टेस्ट आपको यहाँ पर दिखाई दे रहे होंगे। ऊपर जाइए और आप जो है यहाँ पर अपने टॉपर के साथ कंपेरिजन से लेकर के पूरे टेस्ट का एनालिसिस एग्जाम जैसा फील कर सकते हैं। icar technician का मॉक टेस्ट testbook के ऐप पर अभी जाकर के स्टोर करो और ये सारे टेस्ट का जो है वो लाभ उठाइए। गाइज यहाँ पर आपको दिख रहा होगा ईयरली testbook पास 399 का है। मैं बोलूंगा यहाँ पर आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको लगाना है <laughs> ये वाला नहीं, ये डेमो है, मैं आपको Coupon Code बता रहा हूँ। Coupon Code आपको जो लगाना है जिससे आपको क्या मिल जाएगा, डिस्काउंट मिल जाएगा। यहाँ पे मैं क्या लिखता हूँ, Coupon Code आपको लगाना है, Pankaj Sir की क्लास में आए हो तो आपको Coupon Code लगाना है। ये देखिए मैंने लिख दिया यहाँ पे पी ए सी पैक पास, ये Coupon Code लगाइए और आप मैक्सिमम डिस्काउंट का फायदा उठाइए। तो ये Coupon Code है, यहाँ पर अप्लाई कूपन में जाकर के लगाना है, अप्लाई कूपन में जाइए, पैक पास लिखना है। तो गाइज ये आपकी तैयारी को एक अलग लेवल पर लेकर के जाएगा। testbook पास आज ही इनरोल करिए। दोस्तों शुरू करते हैं, आगाज करते हैं अपने पहले क्वेश्चन से। हमारे देश के नहीं पूरे वर्ल्ड के जितने भी इंपॉर्टेंट अपॉइंटमेंट है उसकी शुरुआत करने जा रहे हैं। गाइस जय हिंद से शुरुआत होनी चाहिए, हिंद की जय से शुरुआत होगी, या जो भी आप जिस तरीके से अपने देश को नवाज करते हैं शुरू करते हैं उससे। और पहला इंपॉर्टेंट पर्सनालिटीज आधे घंटे डिस्कस होने वाली है, पूरी जल्दी जल्दी डिस्कस करेंगे, आराम से बोलूंगा, आपको जवाब देना होगा। शुरू करें आ जाए भाई जल्दी से। <laughs> बहुत बढ़िया, पूनम हमारे साथ, ज्योति, प्रिया सभी लोग जुड़ गए। बहुत इंपॉर्टेंट ऐतिहासिक क्लास की शुरुआत होने जा रही है आज, ऐतिहासिक क्लास की शुरुआत होने जा रही है। शुरू करते हैं। मैं चाहता हूं कि सारे बच्चे जुड़ जाए, कोई भी बच्चा पहले क्वेश्चन से हमारा पीछे ना रहे। तो हम लोग शुरू करते हैं। मैं इंतजार कर रहा हूं डेढ़ सौ बच्चे कम से कम शुरुआत करते हैं डेढ़ सौ के साथ। चलिए तो भैया डेढ़ सौ के साथ शुरुआत कर रहे हैं। आज का पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा। <clears throat> अगस्त 2021 में, अगस्त 2021 में यहां पर का लेखक महानियंत्रक के रूप में, आ, एक कंट्रोलर जनरल ऑफ अकाउंट के रूप में किसने कार्यभार संभाला है? आपके सामने ऑप्शन देख लीजिएगा क्या होना चाहिए। जल्दी से पहला जवाब आते ही आगे बढ़ेंगे। <laughs> जवाब आना शुरू हो गया है कि सर दीपक दास होना चाहिए। कोई बफरिंग नहीं हो रही बेटा, एक बार अपनी कनेक्टिविटी चेक करो। Deepak Das is right answer. अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। निकोल पसियान, निकोल पसियान जो है ये कहां के राष्ट्रपति या प्रधानमंत्री पूछ रहा है, प्रधानमंत्री के रूप में चुने गए निकोल पसियान। अर्मेनिया है, देन उसके बाद से जर-, जॉर्जिया है, अजरबैजान है, यूक्रेन है या अल्बानिया है। निकोल पसियान, जल्दी से बच्चों को जवाब देना है, कोई भी बच्चा छूटना नहीं चाहिए, सभी बच्चों को जवाब आना चाहिए।
जनता ने जवाब देना शुरू कर दिया है कि सर सही जवाब होना चाहिए। यहाँ पर देखिए मेरा मन, मेरा मन था, मेरा अरमान ये थे कि मैं यान में बैठूं, यान में बैठूं। तो पर्सियान अर्मानिया के प्रधानमंत्री चुने गए। गाइस याद हो गया ना, अर्मानिया के प्रधानमंत्री। कैपिटल यहाँ की येरेवन है, याद रखना येरेवन यहाँ की कैपिटल है। जॉर्जिया की कैपिटल टिबलिस है, टिबिलिस याद रखिएगा। हमारे अजरबैजान की कैपिटल बाकू है, ठीक है। यूक्रेन की कैपिटल जो है <clears throat> बताइए क्या है, कीव यहाँ की कैपिटल है यूक्रेन की। अर्मानिया की कैपिटल कीव है, यहाँ पे कीव होना चाहिए। और अल, अल्बानिया की कैपिटल क्या है हमारे, क्या है <clears throat> अर्मानिया कैपिटल क्या होनी चाहिए, अल्बानिया की कैपिटल है हमारी है येरेवन, नहीं ये तो अल्बानिया की, ठीक है। तो भैया अल्बानिया की तुम लोग बता दो, हमको नहीं याद आ रही है। तो गाइज यहाँ पे याद रखना अर्मानिया जो है पर्सियान यहाँ के प्रधानमंत्री चुने गए हैं, ठीक है। जल्दी से गाइज तेराना। अगला क्वेश्चन बनाते हैं, इब्राहिम राइसी ये हमारे किस देश के राष्ट्रपति बने? इब्राहिम राइसी किस देश के राष्ट्रपति बने? ईरान है, कतर है, ओमान है, सऊदी अरब है या येमेन है? जल्दी से जवाब देना है, सब कुछ हम ही नहीं। Tirana is right answer, Tirana है भाई, क्लिक नहीं करता है दिमाग में, हम भी इंसान है। तो यहाँ पे जनता बोल रही है सर इब्राहिम राइसी की अगर आप बात करेंगे तो ये जिस देश के हमारे बने हैं राष्ट्रपति उसका नाम है Iran. Iran is right answer. तो ईरान के लोग राइसी होते हैं, तो ईरान से यहाँ पे टिक कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, मिनी आईपे, मिनी आईपे जो है ये कहाँ की एमडी के तौर पर चुनी गई है? दैट वाज एचडीएफसी है, आईसीआईसीआई है, मैक्स लाइफ है, एलआईसी है या हमारा यूआईआई है। क्या होना चाहिए मिनी आईपे? तो गाइज यहाँ पे जनता का जवाब आना शुरू हो गया है कि सर सही उत्तर होना चाहिए हाँ तेराना बिल्कुल सही है, तेहरान यहाँ की कैपिटल है ईरान की, तेराना अल्बानिया की कैपिटल था। जनता बोली है सही उत्तर होना चाहिए LIC, life insurance corporation of India, Bharat की सबसे बड़ी हमारी इंश्योरेंस कंपनी है। अगस्त में हमारा बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत इंपॉर्टेंट, यहां पर लिख दिया है मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। सर ने क्वेश्चन पूछा है पहली महिला हमारे director general of geological survey of India, geological survey of India के हमारी पहली महानिदेशक कौन बनी है महिला के तौर पर, बताइए। मोस्ट इंपॉर्टेंट, सर ने लिख दिया है मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। तो जनता ने जवाब देना शुरू कर दिया है। सर 105 साल पहले इस इंस्टीट्यूशन को बनाया गया था और धृति बनर्जी यहां पर जितने लोग बोल रहे हैं बंगाली मैम है जिनको यहां पर चेयरमैन बनाया गया। तो धृति के ऊपर यहां पर टिक करना है, नंबर आगे लेकर के बढ़ जाना है। आगे बढ़ते अगला क्वेश्चन क्या है, अगस्त 2021 में किसे सचिव कैबिनेट के रूप में बनाया गया? सुरक्षा सचिव कौन बने हमारे देश के? अमीन्द्र नाथ सिन्हा है, संजीव पांडा है, सुधीर कुमार है, जय नारायण है या विनय कृष्णा है। गाइज यहां पर कैबिनेट सेक्रेटरी फॉर सिक्योरिटी कौन बनाए गए? एक एक क्वेश्चन को बहुत ध्यान से देखना है। सर, सर जी फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर सोनाली सिंह रिप्लेस कर दिए। तो अभी हम लोग डिस्कस करेंगे। अगस्त वहां पे लिखा ही हुआ था, अगर तुम्हारे एग्जाम में ऐसे लिख के आएगा अगस्त 2021 में, क्योंकि कभी-कभी सेट होता है पहले बन के आ जाता है। जैसे हमने एसबीआई का देखा था, एसबीआई अप्रैल के पूछे गए थे चेयरमैन कौन है, तो गाइस इसीलिए अगस्त 2021 में पूछा गया है। फरवरी वाला भी बताएंगे, सोनाली सिंह है ना, तुम्हारा डाउट एकदम सही है, सही है। तो अगस्त 2021 में थे दीपक दास, उनको फरवरी में रिप्लेस किया सोनाली सिंह ने, ठीक है। करवाते ये बात अभी हम, टेंशन घेऊ ना का। तो यहाँ पे जनता बोले Sudhir Kumar Saxena is right answer. Sudhir Kumar Saxena हमारे अगस्त 2021 के कैबिनेट सेक्रेटरी बन गए, ठीक है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, अगस्त 2021 में मणिपुर के राज्यपाल कौन बने? जगदीश मुखी, लाल गणेशन, नेबजा हेपतुल्ला है, आर एन रवि है या सत्यदेव नारायण? जल्दी से बताना जनता को, एक एक बच्चे यहां पर जवाब देंगे। <laughs> तो यहां पर जनता ने जवाब देना शुरू कर दिया है कि इसका सही उत्तर होना चाहिए, मुझे भी लग रहा है कि इसका सही उत्तर होना चाहिए है। एल गणेशन की तरफ जनता जा रही है sir, L Ganesan, L Ganesan, L Ganesan, जितने लोग एल गणेशन बोल रहे हैं उनका जवाब बिल्कुल सही है। L Ganesan is right answer. मैं इन सभी लोगों को बधाई देना चाहूंगा, एल गणेशन जितने लोग बोल रहे हैं बिल्कुल सही है। गाइस मणिपुर में 16 हमारे जिले हैं, याद रखिएगा, और यहाँ के हमारे आ, सबसे फेमस है केजिल लामजोल नेशनल पार्क, यहाँ का सबसे फेमस नेशनल पार्क है। यहाँ पे एक देखेंगे ministry of information and broadcasting ने किसको अपना जो है वो क्या बना लिया है, सेक्रेटरी बनाया है। संजीव रंजन है, अपूर्व चंदन है, घोटू राम मीणा है, विक्रम मिस्री है या रामकृष्ण करण वर्मा है। जनता जवाब क्या होना चाहिए? सर ने क्वेश्चन क्या पूछा एक बार देख लेंगे कि हमारे ब्रॉडकास्टिंग मिनिस्ट्री के सेक्रेटरी कौन बने। तो गाइज आज तक ऐसा अपूर्व काम नहीं हुआ था, तो Apurva Chandra is right answer. Apurva Chandra जितने लोग बी नंबर की तरफ जा रहे हैं उनका जवाब बिल्कुल सही है। देखिए यहां पर एक क्वेश्चन है, अब्दुल मुहल्ला अब्दुल घानी, मुल्ला अबुल घानी बरादर, ये तालिबानी है, इनको कहां का राष्ट्रपति बनाया गया? तो बरादर साहब अफगानिस्तान, तजाकिस्तान, पाकिस्तान, अर्मानिया या कजाकिस्तान, क्या होना चाहिए? गाइस अर्मानिया के बारे में तो हम लोगों ने पढ़ा था अभी थोड़ी देर पहले, तो यहां पर क्या होना चाहिए? जनता बोले सर आपने तालिबान हिंट दे करके अफगानिस्तान का रास्ता न, तो बरादर साहब जो है ये हमारे कहा के अफगानिस्तान के बने। गाइस यहाँ की करेंसी अफगानी अफगानी है और यहाँ का कैपिटल काबुल है, ठीक है। आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन क्या है? मलेशिया के नए प्रधानमंत्री। बेटा सारे के सारे क्वेश्चन महा महत्वपूर्ण है। मलेशिया के नए हमारे प्रधानमंत्री कौन है बताइए? आपके सामने इतने सारे ऑप्शन लिखे हुए हैं, पढ़ के बताइए। <laughs> तो गाइज मलेशिया के बारे में बात करेंगे, कुआलालंपुर यहाँ की कैपिटल है, कुआलालंपुर यहाँ की कैपिटल है और यहाँ की जो करेंसी है वह है रिगिट, रिगिट यहाँ की करेंसी है, ठीक है। चलिए तो यहाँ पर जनता बोली है सर सही जवाब होना चाहिए इस्माइल साहिब याकूब। जितने लोग याकूब साहब की तरफ जा रहे हैं वो बहुत खूब जवाब दे रहे हैं। तो मलेशिया की कैप हमारी जो प्रधानमंत्री है याकूब साहब है, ठीक है, बहुत खूब से आप याद कर सकते हैं।
अगला क्वेश्चन है, न्यूयॉर्क की पहली महिला गवर्नर अगस्त 2021 में इनका चयन हुआ था, क्या नाम है? न्यूयॉर्क की पहली महिला गवर्नर क्रिस्टियानी गारलैंड है, कैथी होंचुल है, एलियस नाथन है, लैरी रोमन है या विक्टोरिया के हिल है? जनता क्या जवाब लग रहा है? Very good morning Shivani. <coughs> तो यहाँ पे जनता बोली है सर सही उत्तर होना चाहिए। मुझे भी लग रहा है सर न्यूयॉर्क की जो पहली महिला बनी थी उनका नाम था कैथी होंचुल, और पूरे जगत में इन्होंने हलचल मचा दी थी। हलचल जैसे ये बनी गवर्नर हलचल मच गई थी। तो बेटा नाम भी याद रहना चाहिए, एग्जाम में पढ़ के तो सब कुछ जाते हैं लेकिन सब मिल जाता है, तो ऐसे याद करना, रिलेट करना है। हलचल मचा दी थी कैथी होचुल ने, न्यूयॉर्क की पहली न्यूयॉर्क की गवर्नर बनी थी। चलिए आगे की तरफ चलते हैं। हमारे central board of direct taxes के चेयरमैन बेटा किसको नियुक्त किया गया है? यहां पर central board of direct taxes के चेयरमैन कौन है? नरसिम्हा है, पटेल साहब है, महापात्रा है, कानूनगो साहब है या हमारे गोयल साहब है? जल्दी से बताइए गाइस। <clears throat> हमारे डायरेक्ट टैक्स बेटा कौन कौन सा? इनकम टैक्स डायरेक्ट टैक्स है, हमारा कॉर्पोरेट टैक्स जो है डायरेक्ट टैक्स है, हमारा गिफ्ट टैक्स डायरेक्ट टैक्स है, हमारा वेल्थ टैक्स डायरेक्ट टैक्स है। गाइज यहां पे अगर देखेंगे तो हमारे महापात्रा बेटा ये जो टैक्स कौन पे करता है? जिनके पास बड़े बड़े पात्र होते हैं, तो महापात्रा लोग जो है वो टैक्स पे करते हैं, इसीलिए चेयरमैन बनाया गया महापात्रा जी को। याद आ रहा है एग्जाम में ठोक के आने वाले हो कि नहीं? जरा बताओ जल्दी से, जल्दी से जनता को बताना। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। <clears throat> अल्पसंख्यक आयोग के अध्यक्ष के रूप में किसको चुना गया है? माइनॉरिटी कमीशन के रूप में कौन आ जाएंगे? निशित नित्यानंद है, एस के प्रेमचंद्रन है, सरदार सिंह लालपुर है या पीपी चौधरी है? पीपी चौधरी, जल्दी बताना है गाइस, एक एक बच्चे को जल्दी से जवाब देना है। <clears throat> लालपुर की तरफ लोग जा रहे हैं, सरदार इकबाल सिंह लालपुर। गाइस सरदार जी को यहां पर क्या बनाया गया? अल्पसंख्यक आयोग के। तो Lalpur is a correct answer. Lalpur जितने बच्चे बोल रहे हैं उनका जवाब बिल्कुल सही बैठ रहा है एग्जाम में, समझ रहे हो कि नहीं? तो लालपुर साहब जी को हमारे किसके सितंबर में माइनॉरिटी कमीशन का चेयरमैन बनाया गया। बाबू एक एक क्वेश्चन को देखिएगा, एक भी क्वेश्चन छूटा वही एग्जाम में आ जाएगा। यहां पे मेरे संग बनाओ, PDF दूंगा अपने टेलीग्राम चैनल पर, रिवीजन करो और बेटा देखो ऐसे हो जाएंगे सारे क्वेश्चन, ऐसे बनेंगे। जिनका भी एग्जाम आ गया उनके लिए है सारी की सारी चीजें। गाइस एक और क्वेश्चन है, नाजिब मिकाती, नाजिब मिकाती बेटा कौन से देश के हमारे प्रधानमंत्री बने हैं सितंबर में? Armenia, that was a Georgia, Poland है, लेबनान है या सीरिया है। तो गाइज आप लोगों ने अभी अर्मानिया का बताया था कि पर्सियन यान, पर्सियान जो है, पर्सियान ये अर्मानिया के, यान में बैठने का मेरा अरमान था, तो पर्सियानी जो है वो अर्मानिया के थे। तो निजाबी मिकाती की बात करेंगे तो ये लेबनान के, ठीक है, मिकाती की बात करेंगे तो ये लेबनान के। बेरूत यहाँ की कैपिटल है, ये भी हमको याद रखना है, ठीक है ना। जॉर्जिया की कैपिटल टिबलिस है, पोलैंड की कैपिटल वॉर्सा है, सीरिया की कैपिटल दमिश्कस है, अर्मानिया की कैपिटल येरेवन है। तो सारा इस तरीके से याद होना चाहिए। अरे कर लोगे, लेबनान की कैपिटल कार्ली मिनाती नहीं है, मिकाती है, कार्ली मिका, मिनाती नहीं है, ठीक है ना। चलिए आगे चलते अगला क्वेश्चन है, हमारे यहाँ पर international atomic energy association IAEA के हमारे पैंसठवें सम्मेलन के अध्यक्ष कौन बने? इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एसोसिएशन के अध्यक्ष कौन बने? आपके सामने नाम लिखे हुए, मैं ऑप्शन नहीं पढ़ूँगा क्योंकि तीन घंटे मेरे को बोलना है, मेंटेन रखनी पड़ेगी रिदम, मेंटेन रखनी पड़ेगी निदम, तो थोड़ा सा आप लोग भी दिमाग लगाइए। <laughs> तो यहाँ पे जनता बोली है सर सही जवाब होना चाहिए सद्दीक साहब। जहाँ पर जितने लोग सद्दीक साहब बोल रहे हैं उनका जवाब बिल्कुल सही है, सद्दीक साहब इज अ राइट आंसर, ठीक है। तो सद्दीक साहब जी को यहाँ पर बनाया गया। अगला क्वेश्चन है, वायुसेना के अगले अध्यक्ष के रूप में किसको नामित किया गया? गाइस यहाँ पे बीरेंद्र सिंह है, एस के भदौरिया है, विवेक राम चौधरी है, अरूप रहा है या अंजन सिंह है। जल्दी से जवाब देना है, कोई भी बच्चा छूटना नहीं चाहिए, सभी बच्चों को यहाँ पर जवाब देते रहना है। <laughs> थोड़ा सा लेके चलिए आगे। यहाँ पे जनता बोली सर सही उत्तर होना चाहिए, मेरे को भी लग रहा है सर सही उत्तर होना चाहिए विवेक राम चौधरी। विवेक राम चौधरी ने भदौरिया साहब को रिप्लेस किया है, याद रखिएगा हमारे वायुसेना के अध्यक्ष बने विवेक राम चौधरी। परागवे में, परागवे में भारत के अगले राजदूत के रूप में किसको चुना गया है? निपुण विभव बजाज है, योगेश्वर संगवान है, विजय कुमार देव है या नरेश कुमार है। परागवे बेटा एक साउथ अमेरिकन कंट्री है परागवे। अभी आपको बताना है कि कौन चुने गए, जल्दी से सभी जितनी भी जनता है सभी के सभी जवाब देंगे। चलिए यहाँ पे जनता ने बताना शुरू कर दिया कि सर सही जवाब होना चाहिए अनसन क्योन जो है यहाँ की कैपिटल है, Asuncion is the capital of Paraguay और सही जवाब है योगेश्वर संगवान। तो परागवे यहाँ पर संगवान साहब को बनाया गया है और कैपिटल है Asuncion, Asuncion is the capital of Paraguay, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, पीटीआई के हमारे री इलेक्टेड चेयरमैन कौन है? वापस से बन गए, press press trust of India के चेयरमैन किसको बनाया गया? जल्दी से पूरी की पूरी जनता यहाँ पर जवाब देती चलेगी, एक एक क्वेश्चन आपके यहाँ पर भारी पड़ने वाला है एग्जाम में। तो जनता बोली है सर यहाँ पर जो सही जवाब होना चाहिए, मेरे को भी लग रहा है कि सर इसका जो सही जवाब है वो होना चाहिए बिल्कुल अवीक सरकार। बेटा PTI press trust of India की अगर हम लोग बात करेंगे तो इसके जो चेयरमैन बनाए गए हैं वो है अवीक सरकार। सरकार इस वक्त ट्रस्ट के ऊपर पूरी तरीके से प्रेस के ऊपर अपना दबदबा बना के रखी है, बायस्ड हो गई हमारी प्रेस, जिसको देखो गवर्नमेंट की या किसी एक पॉलिटिकल लीडर की तारीफ करते रहते, तो सरकार के बस में आ गई है प्रेस ट्रस्ट ऑफ इंडिया, इसीलिए अवीक सरकार को चेयरमैन बनाया गया। अरे याद रहेगा कि भूल जाओगे, पिया याद रखोगे कि भूल जाओगे। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है, डब्ल्यू एच ओ के ग्लोबल हेल्थ फाइनेंसिंग के ब्रांड एम्बेसडर ठोके गए हैं कौन? डब्ल्यू एच ओ के हमारे कौन ब्रांड एम्बेसडर किसके हमारे ग्लोबल हेल्थ फाइनेंसिंग के बनाए गए हैं? टोनी ब्लेयर है, डेविड कैमरून है, जॉर्ज मेजर है, गार्डन ब्राउन है या डोनाल्ड जॉन ट्रंप है? जनता ने जवाब देना शुरू कर दिया है कि सर इसका जो सही उत्तर है, मेरे को भी लग रहा है इसका सही उत्तर ये होना चाहिए। <laughs> बिल्कुल, तो इसका सही उत्तर क्या है? तो भाई यहाँ पर गॉर्डन ब्राउन जितने लोग बोल रहे हैं ये हमारे ब्रिटेन के पूर्व प्रधानमंत्री हैं। ये ब्रिटेन के क्या है? पूर्व प्रधानमंत्री हैं। गॉर्डन ब्राउन को यहाँ पर बनाया गया WHO के ग्लोबल हेल्थ फाइनेंसिंग के ब्रांड एम्बेसडर। WHO की स्थापना बेटा कब हुई थी? 7 अप्रैल को हुई थी। वर्ल्ड हेल्थ डे सेलिब्रेट करते 1948 में। 1948 में इसकी स्थापना हुई थी। गाइस आपको याद रखना है इसका जो हेडक्वार्टर है वो जिनेवा में आपको देखने को मिलेगा। अगला क्वेश्चन गाइस, अगर आप यहाँ पे खरीदते हैं यहाँ पर testbook का पास एनरोल करते हैं एसएससी बैंकिंग रेलवे में, तो प्रविता अभय की तरीके आपकी फोटो भी यहाँ पे आ सकती है। तो गाइस अभी दो दिन बाकी हैं, आज 19 तारीख है, आज अंतिम दिन है, तो भाई इनरोल कर लो, लैपटॉप जीतने का मौका। Coupon Code इस्तेमाल करना है पंकज सी। क्या Coupon Code है? पंकज सी कूपन इस्तेमाल करिए, इनरोल हो जाइए। पास अगर खत्म हो गया है, आईसीआरए के एग्जाम से लेकर हर एग्जाम आपके testbook पास में है, ये आपको Coupon Code लगाना पैक पास। चलिए आगे चलते हैं। सबसे पहले आपके सामने अगला क्वेश्चन आ रहा है, काफी इंपॉर्टेंट है। इंपॉर्टेंट क्यों है बच्चों? इंपॉर्टेंट इसलिए है कि भारतीय नागरिक उड्डयन मंत्रालय ने उड्डयन संगठन सुरक्षा के लिए पहली महिला अध्यक्ष के रूप में किसको चुना है? एविएशन सिक्योरिटी कमेटी में पहली महिला अध्यक्षा कौन बनी है? विजयलक्ष्मी पंडित है, रेखा शर्मा है, शेफाली जुनेजा है, हेमा कोहली है या स्नेहा दुबे है? जनता ने जवाब देना शुरू कर दिया है कि सर इसका जो सही जवाब है, मुझे भी लग रहा है इसका सही जवाब यही होना चाहिए जितना आप लोग यहाँ पे बता रहे हैं। सभी लोगों ने यहाँ पर टिक करना शुरू कर दिया है सर शेफाली जुनेजा की तरफ। Shefali Juneja is right answer. यहाँ पर तीन नंबर बिल्कुल सही जवाब है। विजयलक्ष्मी पंडित तो यूएन की हमारी क्या थी? यूएन की हमारे इंडिया की तरफ से पहली अध्यक्षा बनी थी, ठीक है। Shefali Juneja is right answer. जितने लोग तीन नंबर बोले जवाब सही है। मेघालय की पहली महिला, बेटा मैं जब भी बोलता हूँ फर्स्ट फीमेल चीफ सेक्रेटरी, आपको यहाँ पे याद होना चाहिए। अगाथा संगमा है, थेलिन फनबू है, that was a Rebecca Vanessa है या वंसुक सिमीमे है। जल्दी से जनता को जवाब देना, कोई भी बच्चा ऐसा नहीं होना चाहिए जो पीछे छूट जाए, सभी लोगों को जवाब देना है। तो पहली महिला सचिव कौन है? गाइज यहाँ पे मैं उम्मीद कर रहा हूं कि हम लोग जल्दी से 400 का आंकड़ा टच करेंगे फटाफट से। आप लोगों को सपोर्ट करना है जिससे कि मैं ये पूरी क्लास को यहाँ पर कंटिन्यूअस वे में करा सकूं, पूरा रिवीजन करा सकूं। अभी हम लोग सितंबर के इंपॉर्टेंट अपॉइंटमेंट में पहुंचे हुए, ठीक है। कच्चा बादाम वाला वीडियो अभी सब लोग अपना बंद करके ये वाला वीडियो चलाएंगे। तो यहां पर जनता बोली है सर रेबेका वेंसेना सिंयांग, सुनचियांग इज यहां पे क्या बनी है? Female chief secretary first ever, याद रखिएगा। <laughs> वायुसेना के उप प्रमुख के रूप में किसको अपॉइंट किया गया? गाइस अभी आप लोगों ने थोड़ी देर पहले बताया कि विवेक कुमार जो है वो हमारे वायुसेना के प्रमुख बन चुके हैं। वाइस चेयरमैन कौन बने? वाइस हमारे कौन बने? चीफ। सभी बच्चों को जवाब देना है। <laughs> तो जनता ने जवाब देना शुरू कर दिया है कि सर सही जवाब होना चाहिए संदीप सिंह। बेटा विवेक कुमार जो है वो चीफ बने हैं और संदीप सिंह वाइस चीफ बने। आठ अक्टूबर को एयरफोर्स डे हमारा होता है, याद रखिएगा। ये सारे के सारे महत्वपूर्ण क्वेश्चन है जो आपके सामने सर यहाँ पे करा रहे हैं। अगला क्वेश्चन है, यहाँ पर अक्टूबर में हम लोग चले आए हैं। अक्टूबर में जो लोग पीछे छूट रहे हैं याद रखें, अगस्त सितंबर के बाद अक्टूबर में प्रवेश हो चुका है, तो बेटा देर नहीं करना, पूरा वीडियो देखिए। अक्टूबर के बाद नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी में प्रवेश कराएंगे आपको। एग्जाम जिनका है वही केवल देखेंगे, जिन लोगों का एग्जाम नहीं है वो भी देखें, क्योंकि उनके लिए भी इंपॉर्टेंट है ये, समझ रहे हो कि नहीं? तो भैया चार सौ का आंकड़ा पहुंचा तो थोड़ा हमको भी जोश आएगा। चार सौ ठोकते इस वाले क्वेश्चन में, चार सौ ठोकते, फोर हंड्रेड है ना, गेल बनने का नहीं, लारा बनने का, लारा, ब्रायन लारा। हमारे यहां पर खेल मंत्रालय के खेल सचिव कौन बने? खेल मंत्रालय के खेल सचिव सचिव सुजाता चौधरी है, राजीव बंसल है, अनुराधा प्रसाद है, देवेंद्र कुमार सिंह है। जनता क्या लग रही है? जनता ने पहले जवाब दे दिया सर सुजाता चौधरी होना चाहिए, राजीव बंसल नहीं बेटा। यहां पर सुजाता चौधरी जितने लोग बोल रहे हैं उन बच्चों को ही नंबर मिलना वाला है, ठीक है ना। Sujata Chaudhary is right answer. समझ रहे हो कि नहीं? क्लियर हो रही बात कि यहां पर गलतियां करके आओगे एग्जाम में, करके आओगे? सभी लोग बताइए, कर समझ में आ रहा है? समझ में आ रहा भाई? राजीव बंसल नहीं बेटा, राजीव बंसल जो है ये हमारे क्या बने? सिविल एविएशन मिनिस्ट्री के सेक्रेटरी बने, सिविल एविएशन मिनिस्ट्री के सेक्रेटरी बने, ठीक है ना। अनुराधा प्रसाद की बात करेंगे तो ये इंटर स्टेट काउंसिल की सेक्रेटरी बनी है, इंटर स्टेट। देवेंद्र कुमार सिंह की बात करेंगे तो ये हमारे कौन से ministry of cooperation, ministry of सहकारिता के सेक्रेटरी हैं। लेकिन हमने पूछा क्या था? खेल सचिव, क्योंकि ये नए बने ना तो इसलिए इनका नाम हमको याद रखना है। अरे कर लोगे कि छोड़ के आओगे? बोली नहीं सर कर पाएंगे कि नहीं कर पाएंगे, मुझे यहाँ जोर से आवाज नहीं आ रही है। कर लोगे बेटा? ये प्रश्न आने वाला है क्योंकि रिसेंट अपॉइंटमेंट है। गाइस ट्यूसीनिया, ट्यूनीसिया की हमारी पहली महिला प्रधानमंत्री, कितना इंपॉर्टेंट हो जाता है, इसकी इंपॉर्टेंस आपको एग्जाम में दिखाई देगी। ये यार सही से पेन चल जाओ, कितना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है। तो गाइस ट्यूनीसिया की जब भी बात करेंगे पहली महिला प्रधानमंत्री की, तो बच्चे जोर से चिल्लाएंगे एक बार, गलत चिल्लाओ कोई जरूरी थोड़ी ना सही चिल्लाना है, गलत चिल्लाओ। अभी स्वीडन की पहली पहली प्रधानमंत्री आएंगी। यहाँ पे जनता बोली है ट्यूनीसिया की जो हमारी पहली महिला प्रधानमंत्री बनी है उनका नाम है नजला बुडमैन रोमधाने। बेटा इनके पास क्या धन बहुत है, धन समझ रहे हो? रोमधाने जी को यहाँ पे ट्यूनीसिया की पहली महिला प्रधानमंत्री बनाया गया। ट्यूनिस यहाँ की कैपिटल है, ट्यूनिस यहाँ की कैपिटल है। नजला के ऊपर टिक करना है। नजला जुखाम के बाद अगला क्वेश्चन है डॉक्टर सना रामचंद्र गुलवानी। क्या बेटा यहाँ पे हमने पूछा है डॉक्टर सना रामचंद्र गुलवानी पहली हिंदू सिविल सर्विसेज में चुनी गई है। यहाँ पे सारे के सारे हमारे इस्लाम धर्म को मानने वाली अभी तक सिविल सर्विसेज में महिलाएं थी, लेकिन पहली महिला बनी है। Tajikistan, Pakistan, Saudi Arabia, Uzbekistan, शायद आपको अपनी आंखों पर विश्वास नहीं होगा ऐसे देश की हैं। स्टोइक इरफान ने बिल्कुल सही जवाब दिया है, that is the capital जिसकी इस्लामाबाद है।
और यहाँ की करेंसी पाकिस्तान रुपया है। पाकिस्तान यहाँ पर जितने लोग बोल रहे हैं उन सभी बच्चों को नंबर भी मिलने वाला है और वो बहुत स्मार्ट बच्चे भी हैं। Pakistan is the right answer. नाम याद कर लेते हैं, समा सना रामचंद्र गुलवानी। गुलवानी ने बेटा कहां पे जाकर के गुल खिलाया है? पाकिस्तान में। याद रहेगा, इस तरीके से याद करते हैं। अक्टूबर में इथोपिया के प्रधानमंत्री नोबेल प्राइज से सम्मानित व्यक्ति कौन है बेटा? जोहार मोहम्मद मिल्जर स्वानी, आइकिस अफरवारी, अबी अहमद है। क्या होना चाहिए दोस्तों? सभी बच्चों को जवाब देना है। साढ़े चार सौ के आंकड़े को हम लोग टच करेंगे। <laughs> तो यहां पर जनता बोलेगी सर इथोपिया की अदीस बाबा यहां की कैपिटल है। बेटा कैपिटल क्या है? अदीस बाबा है। और यहां के जो प्रधानमंत्री साहब बने हैं हमारे जो, वो है अबी अहमद। बेटा कौन बने? अबी अहमद। पाठक साहब बिल्कुल, Abiy Ahmed is right answer. <clears throat> अगला क्वेश्चन है, किसे हमारे पृथ्वी के विज्ञान मंत्रालय के नए सचिव के रूप में आप देखेंगे? के राजा रमन है, राजीव बंसल है, सुजाता चौधरी है, के संजय मूर्ति है, एम रविचंद्रन है। बेटा दो को तो तुम लोग उड़ा दोगे, ये दोनों को उड़ा दोगे, ये हमारे खेल की है, ये हमारे सिविल एविएशन के सेक्रेटरी है। उड़ाओ ना इनको यार, इनको यहाँ पे क्या काम है, उड़ा देते। अब इन तीनों में हमें टिक करना है, मैं रविचंद्रन के ऊपर टिक कर देता हूं। रविचंद्रन जो है वो जिस तरीके से बॉल को स्पिन करते हैं, पृथ्वी भी उसी तरीके से घूम रही है, इसलिए सेक्रेटरी किसके? पृथ्वी और विज्ञान के। याद रहेगा कि भूल जाओगे? याद रहेगा या भूल जाओगे? <laughs> या रविचंद्रन अश्विन स्पिन बॉलर है ना, पृथ्वी भी स्पिन कर रही है, तो भाई याद रखना है। याद हो रहा है ना, रिलेशन है, ये रिलेट करने का तरीका है, याद करने का तरीका है, एग्जाम में ठोकने का तरीका है। अगला क्वेश्चन है, नरेंद्र मोदी जी के सलाहकार एडवाइजर कौन अपॉइंट हुए? आलोक रंजन, अमित खरे, अभय कुमार, अमिताभ कांत या अनिल गोस्वामी? क्या लग रहा है अनिल यहाँ पे? अनिल अंकित क्या लग रहा है यहाँ पे? <laughs> तो यहां पर जनता बोल रही है कि सर हम पूरा यहां पे छह महीने के Current Affairs पूरा रिवीजन करेंगे, लेकिन गाइस जोश नहीं कम होना चाहिए। यहां पर जो नंबर कम हो रहा है ना, जोश के रूप में मुझे दिखाई देता है, मेरा भी जोश कम हो जाएगा भाई साहब, याद रखिएगा। पूरे क्वेश्चन को बनाना है, ये बढ़ना है, हौसले की उड़ान उड़नी है। यहाँ पे जनता बोल रही है सर अमित खरे के ऊपर टिक करिए। खरे साहब मोदी जी को बहुत खरे खरे लगे, इसलिए उन्होंने इनको रख लिया। आ जाओ खरे साहब, आप भी आ जाओ। वर्ल्ड स्टील एसोसिएशन के हमारे अध्यक्ष कौन चुनेगा? बेटा वर्ल्ड की बात हो रही है, वर्ल्ड की बात हो रही है। दिनेश पाटीदार है, सज्जन जिंदल है, अनिल कुमार है, दिलीप सिंह है या सीताराम अग्रवाल है। बोलो क्या होना चाहिए? सीताराम लग रहा है क्या आप लोगों को? तो यहां पर जनता बोली है सर सही उत्तर होना चाहिए। लोकनाथ ने बोला है कि सर इसका सही उत्तर होना चाहिए, हाँ जिंदल, जिंदल स्टील सुने हो कि नहीं? तो जिंदल स्टील ठोक के चले आओ, ठोक के चले आओ, जवाब मिल जाएगा सही। तो मिसबा ने बोला सर जिंदल के ऊपर टिक करके आएंगे, नंबर ऊपर लेके जाएंगे। अब हम यहां पर देख लेते हैं क्या यहां पे क्वेश्चन पूछा रहा है, मानव अधिकार परिषद के लिए कौन सा देश हमारा चुना गया है? नेशनल ह्यूमन राइट काउंसिल जो है ये कहां पर शुरू हो रहा है? That was a Comoros है, जिम्बाब्वे, इजराइल है, अमेरिका है, ऑस्ट्रेलिया है। जनता बोलेगी सर ह्यूमन राइट की बात जो हमेशा करता है वो कोने में बैठा हुआ एक देश है जिसका नाम है सबसे बड़ा वर्ल्ड पावर, जिसका क्या नाम है बेटा? यूएसए, अमेरिका के ऊपर ठोकते हैं, आगे बढ़ते हैं। वर्ल्ड पावर यही है और यही ह्यूमन राइट्स की बात करता है, तो अमेरिका इज राइट आंसर। यहाँ पे कंप्यूटर यहाँ पे सही करना भूल गए, अमेरिका इज राइट आंसर। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं गाइस, यहाँ पे एक और यहाँ पे हमारे चेयरमैन और एमडी है, नेशनल रिसर्च डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन के हमारे चेयरमैन और एमडी कौन बने? जयंत कुमार मोहंती हैं, अशोक वासुदेव हैं, अमित रस्तोगी हैं, राजेंद्र सिंह है, वी के सिंह है। क्या होना चाहिए दोस्तों सही जवाब? जल्दी से बेटा, हम सोच रहे थे अभी तक हम लोग साढ़े चार सौ के ऊपर चलते चले जाएंगे, क्या जनता रुकेगी? क्या रुकने वाले हैं? जल्दी से बेटा यहां पर थोड़ा जोश दिखाइए सभी लोग। जनता बोलेगी सर सही जवाब होना चाहिए रस्तोगी साहब। रस्तोगी साहब जो है ये हमारे नेशनल रिसर्च, आर से रिसर्च, आर से रस्तोगी, आर से रिसर्च, जहां पे रिसर्च आ जाए वर्ड रस्तोगी ठोक के आ जाना। बेटा याद करने की यही छोटी छोटी ट्रिक है जो याद करनी है। आर से रिसर्च, आर से सभी लोगों को कमेंट करना है रस्तोगी। चलिए आगे तक चलते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है? यहाँ पे फिर से क्वेश्चन पूछ रहा है, हमारे जो बाइडेन ने deputy director of chief operating office of US trade and development agency किसको बनाया? यहाँ पे देखना सभी को, deputy deputy director of chief operating officer of US trade development कौन बने बाबू? डेविड कापोस है, लॉरी गावरेकर है, रोहन एडन स्टीलन है, विनमय थुम्मलपल्ली है या सॉन डेनोवन है। जनता क्या लग रहा है? जनता ने यहाँ पे जवाब देना शुरू कर दिया है कि सर अगर आप इसकी बात करेंगे, अक्टूबर 2021 में अमेरिकी राष्ट्रपति ने जिसको बनाया है डायरेक्टर, वो है हमारे कौन? <laughs> जल्दी से सारी सारी जनता को गेस करना है। कंप्यूटर यहाँ पे सही उत्तर यहाँ पे लिखना भूल गए हैं। चलिए गाइस यहाँ पे जो सही जवाब है ये है हमारा विन्नू थुमलापल्ली, विनय थुमलापल्ली जितने लोग बोल रहे हैं यहाँ पे सही जवाब है। इंडियन है तो यहाँ पर तीन चार नंबर जितने लोग बोल रहे हैं Vinay Thummalapalli is right answer, चार नंबर इज राइट है, ठीक है। डेम सिंडी कारो ये हमारे औपचारिक रूप से कौन से देश के गवर्नर जनरल बने हैं? कौन से देश के? न्यूजीलैंड है, ऑस्ट्रेलिया, जापान है, यूके है या यूएस है? डेम सिंडी कोरो गाइज यहाँ की कैपिटल वेलिंगटन है। गाइज यहाँ की बात करें तो एडिना जर्डन यहाँ की क्या है, हमारे प्रधानमंत्री है और यहाँ पर करेंसी भी डॉलर में चलती है। यहाँ का सही जवाब हो जाएगा क्या? यहाँ पे सही जवाब है हमारा न्यूजीलैंड। जितने लोग यहाँ पर न्यूजीलैंड बोल रहे हैं उनका जवाब बिल्कुल सही है। वेलिंगटन यहाँ की कैपिटल है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, तो गवर्नर जनरल कौन बने? Dame Cindy Kiro. Cindy Kiro is यहाँ के हमारे बने हुए। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, भारतोलन महासंघ आईडब्ल्यूएलएफ के अध्यक्ष के रूप में किसको चुना गया है? आईडब्ल्यूएलएफ के एच एस आनंदे गौड़ा, नीरज नरेश गुप्ता शर्मा जी हैं, राकेश गुप्ता हैं, सहदेव यादव हैं, नरिंदर पाल कौशिक है। क्या लग रहा है?
I am boy, पढ़ लो बेटा, भिखारी बाबा तुम अपना नाम रखे हो यार। है यहाँ जनता बोले इसका सही जवाब होना चाहिए यहाँ पर सहदेव यादव। सहदेव, जो सहदेव है वो भारतोलन उद्योग हमारे महासंघ के अध्यक्ष के रूप में चुने गए। गाइस अगला क्वेश्चन है उज्बेकिस्तान, उज्बेकिस्तान जिसकी कैपिटल ताशकंद है, इसके नए राष्ट्रपति, मोस्ट इंपॉर्टेंट। गाइस एग्जाम अगर हम देने जा रहे हैं और ये हम क्वेश्चन बना के नहीं जा रहे हैं तो भाई हमको थोड़ा सा सोच लेना चाहिए, क्योंकि यहाँ पे उज्बेकिस्तान के नए राष्ट्रपति का नाम पूछा गया है। बिल्कुल, अरे भैया यहाँ पे एसएससी, रेलवे, बैंकिंग जितने भी एग्जाम की तैयारी करने वाले ये अगर सेशन छोड़ रहे हो तो दुनिया में सबसे बड़ी गलती कर रहे हो, ठीक है। हो सकता है कि रिकॉर्डेड फॉर्म में ये सेशन को हटा दिया जाए, तो इसलिए पूरा सेशन देखना है। जनता यहाँ पर बोले इसका सही जवाब होना चाहिए शौकत मिर-, मिर्जियोयेव। जितने लोग यहाँ पर बोल रहे हैं उन बच्चों को यहाँ पर नंबर मिलने वाला है। Shavkat Mirziyoyev is right answer. ये बने हैं हमारे उज्बेकिस्तान के क्या हमारे नए राष्ट्रपति। यहाँ की कैपिटल ताशकंद है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, कनाडा के नए रक्षा मंत्री कौन बने? बरदिश चागर है, अनीता आनंद है, हरजीत संजय है, जगमीत सिंह है या अर्जुन ढिल्लन है। गाइस कनाडा की बात करें और कनाडा में इंडिया का जब भी कोई पद ग्रहण करेगा एग्जामिनर बोलेगा पूछो पूछो इनसे रक्षा मंत्री कौन बने। गाइस उतनी देर से बोल रहा हूं, कुछ बच्चों की वजह से जोश कम दिखाई दे रहा है, साढ़े चार सौ प्लस। यार खींचो मना मामले को, मामले को खींच ही नहीं रहे हो तुम लोग। जितने भी नए बच्चे हैं यहां पर वही खींच सकते हैं, उन्हीं के हाथ में मामले को, कमांड को खींचना। साढ़े चार सौ प्लस, क्या आपको पूरे क्वेश्चन करने कि नहीं करने? साढ़े चार सौ खींचो, आपको मेरी बात सुननी पड़ेगी तभी वीडियो में मजा आएगा हमको। यहाँ जनता बोली है PDF मेरे टेलीग्राम चैनल पर मिलेगा, अंत तक जुड़े रहिए PDF के लिए। यहाँ पे सही जवाब है अनीता आनंद। आनंद कर रही है कनाडा में आनंद, ठीक है, आनंद कर रही है कनीटा, कनाडा में आनंद। अगला क्वेश्चन है, भारत के उच्चायुक्त ब्रूनी देश में किसको बनाया गया है? श्रेय रेड्डी है, सुरेश के रेड्डी है, आलोक अमिताभ है, एस बालचंद्रनी है, चिनॉय है या शुभदर्शनी त्रिपाठी है? जल्दी से बताइए बेटा। अब इससे ज्यादा ये तो पूरा इतना एचडी में कैमरा लगा हुआ है, इतना बढ़िया बोर्ड लगा हुआ है बेटा, अब तुम अपने रेजोल्यूशन को ठीक करो, सही दिखाई देगा। जनता बोली है सर सही जवाब होना चाहिए आलोक अमिताभ धिमरी। धिमरी साहब जो है ये ब्रूनी में जाकर के ढिमरी कर रहे हैं, समझ रहे हो कि नहीं? तो यहां पर सही जवाब क्या होना चाहिए? Option number two, two number is right answer, Dimri साहब। अगला क्वेश्चन है, फिक्की के नए महानिदेशक कौन बनाए गए? जितने भी लोगों का एग्जाम है वो केवल ध्यान से इसको याद करेंगे। फिक्की के हमारे चेयरमैन कौन है? अभिनव कुमार, ओम प्रकाश गुप्ता, हितेश रावल है, अरुण चावला है, उदित सिंघल है। जल्दी से जनता को जवाब देना है। यार ये ऊपर नीचे नंबर क्यों हो रहा है? मुझे यहां पर टिक के बैटिंग क्यों नहीं कर रहे हैं लोग? बहुत बढ़िया, जनता ने यहाँ पे जवाब देना शुरू कर दिया है कि सर सही जवाब होना चाहिए। मुझे भी लग रहा है कि सर सही जवाब होना चाहिए, जितने भी लोग बोल रहे हैं।
हमारे अरुण चावला, अरुण चावला, अरुण चावला, अरुण चावला जो है ये फिक्की के हमारे नए चेयरमैन के तौर पे आपको दिखाई देंगे, ठीक है, फिक्की के नए चेयरमैन के रूप में दिखाई देंगे, ये हमको याद रखना है, ठीक है। Arun Chawla new director general के तौर पे दिया। Federation of Indian chambers and commerce industry 1927 में इसको स्टेब्लिश किया गया था और इसका हेडक्वार्टर दिल्ली में आपको देखने को मिलेगा। तो Arun Chawla is right answer. BCCI ने किसको इंडियन क्रिकेट टीम का कोच बनाया है? मेल क्रिकेट टीम के कोच कौन बने? जल्दी से, सिर्फ अपॉइंटमेंट नहीं होगा बेटा, अपॉइंटमेंट के बाद हम लोग पढ़ेंगे डिफेंस, बुक एंड ऑथर, सब कुछ पढ़ने वाले हैं, लेकिन तुम लोग यहाँ टिक करके बैटिंग करोगे तब भी कराएँगे, टिक करके खेलना है बिल्कुल। यहाँ पे जनता बोल रही है सर राहुल द्रविड़ होना चाहिए, राहुल द्रविड़ को बनाया गया। बीसीसीआई के चेयरमैन सौरभ गांगुली है। अंतरराष्ट्रीय न्यायालय में किसको हमारे जस्टिस के रूप में चुना गया? इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में चीफ जस्टिस कौन बने? द हेग में इसका हेडक्वार्टर है नीदरलैंड में। आपके सामने हेरली चार्ल्सवर्थ है, क्रिस्टिनी चिंगचिन है, उसके बाद से केथ माने है या मेली रॉबिन्सन है। गाइस बहुत इंपॉर्टेंट, मैं यहाँ पे इंपॉर्टेंट नहीं लिख रहा हूं, मैं मोस्ट इंपॉर्टेंट लिख रहा हूं। हेग में इसका हेडक्वार्टर है और इसके चीफ जस्टिस नवंबर में बेटा हम लोग आ चुके हैं और अभी तक साढ़े चार सौ चार बार बोल चुका हूं। हम लोगों ने जो एकत्र हो जाना है, 420 तक पहुँच गए, एकत्र हो जाइए सब लोग एक साथ, इकट्ठा हो जाइए। जनता बोली है सर हेलरी, हेलरी जो हमारे चार्ल्स वर्थ है, चार्ल्स वर्थ इज आ हमारे आईसीजेआई के क्या बने, हेड बन गए, ठीक है, चार्ल्स है, चार्ल्स हेडवर्थ। अगला क्वेश्चन, नौसेना स्टाफ के अगले प्रमुख, जो लोग सुबेरे आते होंगे ना, मैंने कई बार इनका नाम बताया है, राज शुक्ला है, एडमिरल बलदेव कुमार है, हरि कुमार है, अजय सिंह है या हमारे योगेश कुमार है। गाइस मैंने यहाँ पे क्वेश्चन क्या पूछा है, हमारे नेवी के प्रमुख कौन है, नेवी के प्रमुख नए बने। गाइस हमारे एयरफोर्स के प्रमुख है विवेक कुमार, मैंने आपको बताया था ये 8 अक्टूबर को एयरफोर्स डे होता है। हमारे नेवी का डे होता है कब बेटा, तो 4 दिसंबर को होता है और इसके प्रमुख बनाए गए आर हरि कुमार। क्या बनाए गए बेटा, हरि कुमार बनाए गए। याद रहेगा जितने लोगों को एक बार जय हिंद बोल देंगे। ये दोनों नाम बेटा नया अपॉइंटमेंट है, एयरफोर्स के प्रमुख है विवेक, हरि जो है ये हमारे किसके, नेवी के प्रमुख है। जय हिंद बोल देंगे एक बार। साढ़े चार सौ से हम लोग बस कुछ ही कदम दूरी पे हैं। चलिए जल्दी से जय हिंद बोलना है सभी को जिनको याद हो रहा है। 4 दिसंबर नेवी डे, 8 अक्टूबर एयरफोर्स डे, दोनों के नए प्रमुख के नाम याद करा दिए हमने। अरे बोल ही नहीं रहे तुम लोग, कर लोगे। साढ़े चार सौ का आंकड़ा क्रॉस किया हम लोगों ने। राज्यसभा के नए महासचिव किनको ठोका गया है? राज्यसभा के नए महासचिव पीसी मोदी जी हैं, है ना, परिमल नथवानी है, विजय साई रेड्डी है, विमला रेड्डी है या पिल्ली सुभाष चंद्र घोष हैं। सर ने क्वेश्चन पूछा राज्यसभा के महासचिव, सर ये क्वेश्चन तो काफी खतरनाक टाइप का लग रहा है, क्या एग्जाम में करके छोड़ना है कि करना है? अरे भाई छोड़ना है वाले यहाँ पे बता देंगे और करने वाले बता देंगे सर हम करके आएँगे।
बहुत बढ़िया, जनता यहाँ पर जो है बोल रही है सर सही जवाब होना चाहिए, मुझे भी लग रहा है sir Modi ji, PC Modi, PC Modi, PC Modi, जितने लोग बोल रहे हैं बिल्कुल सही जवाब है, मोदी जी के नाम पर मोदी जी, है ना। <laughs> चलिए, तो ये भैया पहले हमारे क्या थे, पहले ये हमारे सीबीडीटी के चेयरमैन थे, अब बन गए राज्यसभा के सेक्रेटरी। भैया देखो, जापान के नए प्रधानमंत्री बताइए बेटा, ठोकिए यहाँ पे, जापान के नए प्रधानमंत्री सीजो अम्बे हैं, सुगा येसी हैं, फोमिया किरसादा है, यामागाटा ओरिटोमो है। भाई साहब यामागाटा ओरिटोमो, वाह क्या नाम है। तो यहाँ पे जनता बोल रही है सर जापान की बात करें ना, सीजो अम्बे ने तो अपना रिटायरमेंट ले लिया, वो हमारे देश के क्या बन गए, वो हमारे देश में कई सारे अवार्ड बन गए, पद्म विभूषण उनको दिया गया। यहाँ पे सही जवाब है फूमियो कसीदा। कसीदा, श्रीवल्ली वाला गाना सुनो, कसीदा है तेरी झलक सरफी कसीदा, तो वहां पे कसीदा वर्ड आता है, याद कर लो कसीदा। यहाँ पे ये छोटी है सर, नवंबर 2021 में <clears throat> वर्ल्ड फूड प्रोग्राम के सद्भावना राजदूत किसको बनाया गया है? डेनियल ब्रुहेल को, जर्नी रनर को, क्रिस्टोफ वॉल्टर्स को, जेबियर बर्डम को। क्या होना चाहिए गाइस? एक टारगेट आपको फिर से दे रहा है 480 प्लस, 480 का टारगेट बेटा खींचना है, नए बच्चे केवल खींचेंगे। World food programme, national world food programme के चेयरमैन कौन बनाए गए? Guys international world food programme Rome में इसका हेडक्वार्टर है और इसके जो चेयरमैन बनाए गए Daniel Bruhl. Bruhl is right answer, Bruhl, हुल हुल। चलिए आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। कुवैत के प्रधानमंत्री, भाई साहब कुवैत के प्रधानमंत्री, कुवैत के लोग बहुत बड़े खिलाड़ी होते हैं, तो बताओ क्या होना चाहिए? हिंट दे रहा हूं, खिलाड़ी लोग होते हैं कुवैत के। जबेर साहब है, खालिद साहब है, थानी साहब है, अहमद साहब है। तो जनता ने बोला कि सर आपने बताया कुवैत के लोग खिलाड़ी होते हैं, तो गाइज ये दिमाग में बात ऐसी अटकी कि हमने खालिद के ऊपर टिक कर दिया, शेख सबा अल खालिद। कितने लोगों को कुवैत के प्रधानमंत्री का नाम ठुक गया एग्जाम में? दिमाग में ठुकना चाहिए, यहां पे, यहां पे अत्ता माजी से सटकली। तो Sheikh Sabah Al Khalid is a PM of Kuwait. जल्दी बताइए, ठुक गया खिलाड़ी साहब। Important question, most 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 important question. Sweden की पहली महिला प्रधानमंत्री, ठोकना है सभी को, ठोकना है यहाँ पे। स्वीडन की पहली महिला प्रधानमंत्री क्या होना चाहिए? <clears throat> मेंडेला एंडरसन। <clears throat> मेंडेला जो है यहां पर जितने लोग यहां पर बोल रहे हैं Magdalena Andersson is right answer. Sweden इसकी कैपिटल क्या है? स्टॉकहोम है। Stockholm is a capital of Sweden. ठीक है, एक नंबर जितने लोग ठोक रहे हैं जवाब सही। गाइस मैंने सोचा था इस वाले क्वेश्चन में हम लोग 500 हो जाएंगे, कुछ ही बच्चे कम है, ठोकते इतिहास रचते। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। यहां पर हमारे इंटरनेशनल क्रिमिनल ऑर्गेनाइजेशन के एग्जीक्यूटिव कमेटी के चेयरमैन कौन बने? हिंदुस्तान के बने, इंपॉर्टेंट हो जाता है। इंटरपोल के हमारे एग्जीक्यूटिव कमेटी के चेयरमैन प्रवीण सिन्हा, कृष्ण कुमार है, अभिनव गुप्ता है या ओम प्रकाश है? जल्दी से बताइए क्या होना चाहिए।
चलिए यहाँ पे जनता ने जवाब देना शुरू कर दिया है कि सर एक सौ चौरानवे यहाँ पर सदस्य देश है इंटरपोल में, इसकी, इसका जो हेडक्वार्टर लियोन फ्रांस में है और इसके हमारे नौ नए एग्जीक्यूटिव कमेटी के चेयरमैन बने प्रवीण सिन्हा। सिन्हा साहब यहाँ पे सिन्हा के ऊपर टिक करके आना है, ठीक है, सिन्हा साहब याद रखना। पी से, पी से फ्रांस, पी से पेरिस फ्रांस की राजधानी है, पी से प्रवीण है, इस तरीके से याद कर सकते हो। सीबीआईसी के मतलब हमारे chairman of central board of indirect tax क्या होना चाहिए? महापात्रा साहब जो है वो डायरेक्ट टैक्स के चेयरमैन बन गए। महापात्रा साहब, उनके पास बहुत सारा पात्र था, तो महापात्रा साहब डायरेक्ट टैक्स के चेयरमैन है। अब आपको बताना है इनडायरेक्ट टैक्स के चेयरमैन जौहरी साहब है, प्रकाश गुप्ता है, अभिनव कुमार है, कृष्णराज गुप्ता है। गाइस बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, ठोकते चलो। जिन लोगों को बेटा याद हो रहा है लाइक भी ठोकते चलेंगे। और गाइस क्या करना है आप लोगों को, आप लोगों को बेटा आंकड़े को थोड़ा सा आगे बढ़ाना है। <laughs> तो यहाँ पे जनता बोली है सर जोहरी <laughs> महापात्रा जो है वो इनकम टैक्स के डायरेक्ट टैक्स में गए और जोहरी साहब जो है इनडायरेक्ट टैक्स और कस्टम में गए। भैया याद रहेगा जोहरी, जोहरी जानते हो ना, जो हमारे जोहरी लोग होते हैं हीरे चांदी के आभूषण बनाते हैं। महापात्रा एंड जोहरी, जितने लोगों के दिमाग में एकदम ठक से करके गया है, सीधे तीर की तरीके गया है, वो यहां पर मुझे बताएंगे और आगे बढ़ेंगे। अगला क्वेश्चन है, यहां पर NHI national highway authority of India के नए चेयरमैन कौन है? रेणुका शर्मा, अलका उपाध्याय, उमा श्रीवास्तव या बीनू गुप्ता? गाइस यहां पे सभी बच्चों को जवाब देना। छाया क्या लग रहा है? लोकनाथ, चंदन, चांदनी, मिसबा, रितिका, जल्दी से जवाब देना। दस बच्चों की कमी है पांच सौ में, दस बच्चों की कमी है पांच सौ में, तुम ही करने वाले हो। यहाँ पे जनता बोले इससे सही जवाब होना चाहिए अलका उपाध्याय। उपाध्याय जी का नाम यहाँ पे देना। अलका, अलका जो है ये हमारी बनी है राष्ट्रीय राजमार्ग। गाइस अलका अगर कहीं ऑप्शन में है तो करके आना है, क्योंकि अलका मित्तल अभी आगे आपको पढ़ने को मिलेगा, ये ओएनजीसी की चेयरमैन बनी है। ओएनजीसी की पहली महिला चेयरमैन कौन बनी है? अलका मित्तल। और अलका उपाध्याय एनएचआई की। बेटा ये एग्जाम में आने वाला है ना आए तो बेटा नाम बदल देना, ना आए तो नाम बदल देना। लेकिन बच्चे यहां पर मैंने बोला था पांच सौ, चार सौ साठ पे आ गया आप लोग। ईना चोलबे, ईना चोलबे। आगे चलते हैं। दिसंबर दो हज़ार इक्कीस में हमारे ईपीएफओ के जो है वो कमिश्नर कौन बनाए गए? ईपीएफओ के चेयर, अ, कमिश्नर कौन बनाए गए? आनंद पांडे है, नीलम सम्मी राव है, संजीव कुमार है या राजेंद्र के सिंह है? जल्दी बताना है। तो रविंदर बोले सर इसका जो सही जवाब है, अंकित बोले सर इसका जो सही उत्तर है ये होना चाहिए <laughs> ईपीएफओ, एम्प्लॉय प्रोविडेंट फंड के हमारे जो चेयरमैन बनाए गए इनका नाम है नीलम सम्मी राव। क्या बनाया गया? सम्मी राव, ठीक है, ये हमारे सम्मी साहब। आगे चलते हैं, सम्मी राव के बाद हमारे बीजिंग ओलंपिक जो कि शीतकालीन है, विंटर ओलंपिक के नाम से जानते हैं, कहां पे? बीजिंग में होना है। कौन बनाया गया chef the mission? Harjinder Singh, Bajrang Punia, Saurabh Chaudhary या संदीप कुमार? <clears throat> तो जनता जवाब दे रही है कि सर अगर आप शीतकालीन ओलंपिक की बात करेंगे तो ये जो यहाँ पे जो शेफ द मिशन बनाए गए उनका नाम है हरजिंदर सिंह। कौन बनाया गया? हरजिंदर सिंह। बेटा देखो मैं पहले बोला जोश, मेरा जोश तुम्हारे जोश के इक्विवेलेंट है, तभी अच्छा सिखा पाऊंगा जब मेरे अंदर भी मोटिवेशन होगा, और मेरे अंदर मोटिवेशन आता है तुमको देख करके। जब यहाँ पे दिखाई देता है 500 लौंडे पढ़ रहे हैं लाइव आकर के, तो भैया मुझे अच्छा लगता है। तो गाइज ये नंबर यार मुझे चाहिए, पूरा रिवीजन करना है, बुक एंड ऑथर, सारे ट्वेंटी परसेंट से ज्यादा क्वेश्चन जो एग्जाम में आने वाले इस क्लास से करना है। तो भैया जोश दिखाओ सभी लोग, जितने नए बच्चे हैं, पुराने वालों को नहीं बोल रहा हूं, वो 480 बच्चों को नहीं बोल रहा हूं, नए बच्चे 20 जो हैं वो कलेक्ट हो जाओ। तुम्ही को बोल रहा हूं बेटा, जो मोबाइल बंद करने वाले हो, वापस जाने वाले हो, वापस जुड़ जाओ जल्दी से। चलिए, तो वर्षिका बोल रही है sir Harjinder Singh is right answer. जितने लोग हरजिंदर सिंह बोल रहे हैं उनका जवाब बिल्कुल सही है। 1 जनवरी को रेलवे बोर्ड के सीईओ कौन बनाए गए? जगदीप सिंह है, सुनील शर्मा है, वीके त्रिपाठी है, कुलदीप नैयर है। <clears throat> बेटा पीडीएफ मोहम्मद, आपको जुड़े रहना है, टेलीग्राम का लिंक मैं दूंगा, अभी क्वेश्चन को सॉल्व करते टेलीग्राम का लिंक दूंगा जहां पर पीडीएफ मिल जाएगी। इस क्लास के नीचे भी अटैच करूंगा, लेकिन पूरा वीडियो यार देखो जोश अगर कम होगा आधे क्वेश्चन कराऊंगा, आधे क्वेश्चन कराऊंगा, मैं पहले बोल रहा हूं, और हो चुका है ऐसा। VK Tripathi is right answer. जितने लोग वीके त्रिपाठी बोल रहे हैं उनका जवाब बिल्कुल सही है। VK Tripathi is right answer. यहां पे जितने लोग 3 नंबर बोल रहे हैं जवाब उनका सही है। इस्पात मंत्रालय के सचिव के रूप में किसको चुना गया? रवीश सिंह है, अवनीश शुक्ला है, अनूप पाठक है, संजय कुमार सिंह है। बेटा स्टील मिनिस्ट्री के जो है वो सचिव के रूप में किसको चुना गया है? गाइस देखिए हम लोग जनवरी 2022 में आ चुके हैं, जनवरी 2022 डीएसएसबी के लिए भी बेटा, डीएसएसबी के लिए, सबके लिए। अब Current Affairs अलग अलग थोड़ी ना आएगा कि ये हमारे डीएसएसबी के लिए, ये इसके लिए, सबके लिए यही है। जनता बोले सर संजय कुमार सिंह, इसका जवाब होगा संजय कुमार सिंह। अगला क्वेश्चन है जल शक्ति मंत्रालय के सचिव कौन बने? नमिता खरे, सूरज राणा, कृतिका अग्रवाल, बिनी महाजन। सर ने क्या पूछा है? जल संचालय के हमारे सचिव के रूप में कौन बने हैं? तो यहाँ पे जनता बोलेगी सर जल मंत्रालय की अगर बात करेंगे तो गजेंद्र सिंह शेखावत की मिनिस्ट्री है, ये विनी महाजन जी को यहां पर क्या बनाया इन्होंने, सेक्रेटरी के रूप में अपॉइंट किया हुआ है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, तेल और प्राकृतिक गैस ओएनजीसी की पहली महिला चेयरमैन कौन बनी? इंदु जैन, स्वाति कुमारी, निवेदिता यादव, अलका मित्तल। ध्यान दीजिएगा बेटा, यहीं से क्वेश्चन आने वाले, जनवरी फरवरी। तो यहां पे जनता बोली है सर सही उत्तर होना चाहिए अलका मित्तल, ठोकते हैं अलका मित्तल, आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है स्वच्छ गंगा के लिए हमारे जल शक्ति मंत्रालय के महानिदेशक कौन बने? सचिव विन्नी महाजन है, उनकी जगह पर हमारे महासचिव कौन बने? या आपके पास आशीष उपाध्याय, आलोक कुमार है, जी अशोक कुमार है, केजी रहाटे। जनता फिर से जवाब देगी सर सही जवाब होना चाहिए जी अशोक कुमार, सही जवाब है। गजेंद्र सिंह शेखावत इसके चेयरमैन हमारे मिनिस्टर है। हमें बताना है कि आतंक विरोधी कमेटी के चेयरमैन कौन बनाए गए हैं, भारत के बनाए गए हैं, कौन है वो? अकबरुद्दीन है, त्रिमूर्ति साहब है, संगला साहब है, विकास स्वरूप है।
जनता क्या बोलेगी? छह बच्चों की कमी है पांच सौ में बेटा। <laughs> जनता बोलेगी सर सही जवाब ने टी एस त्रिमूर्ति। टी एस त्रिमूर्ति जितने लोग बोले उनका जवाब बिल्कुल सही। अगला क्वेश्चन है, संघाई कॉर्पोरेशन के महासचिव कौन बने? हताओ है, वांगयू है, झांगमिंग है या झाओ डिंग है? जनता बोलेगी सर संघाई कॉर्पोरेशन जो हमारा चाइना में उसके चेयरमैन बने हैं वांग जुंग नहीं, Zhang Ming. Zhang Ming is right answer. अगला क्वेश्चन है, हमारे असम राइफल्स उत्तर रीजन के हमारे कौन बने हैं महानिदेशक? <laughs> विकास लहरा है, सीलवर्धन है, पंकज कुमार है, संजय अरोरा है। क्या होना चाहिए? सर ने क्वेश्चन पूछा है असम राइफल्स के हमारे महानिदेशक। जनता बोली है सर सही उत्तर होना चाहिए, जितने लोग बोले हैं विकास लहेरा, उनका जवाब बिल्कुल सही लग रहा है। <laughs> विकास जितने लोग लिख रहे हैं उनका जवाब बिल्कुल विकास की तरफ जा रहा है। पाकिस्तान की पहली महिला न्यायाधीश कौन है? आयशा मलिक है, फराज अयाज बेग है, उजमा जाहिद बुखारी है, नूर नाज अनाघा है। <laughs> बताते चलिए सभी लोग। <laughs> सुप्रीम कोर्ट की हमारे पाकिस्तान की पहली महिला जज। डेनियल ओटेंगा की बात बताइए, डेनियल ओटेंगा कहां के हमारे बने हैं राष्ट्रपति? <laughs> कोस्टारिका, वेनेजुएला, निकारागुआ, इक्वाडोर। क्या होना चाहिए दोस्तों? सर ने क्या क्वेश्चन पूछा है? डेनियल ओटेंगा कहां के राष्ट्रपति बने? आपके सामने इतने सारे ऑप्शन है, किसी एक को चुनना है। ओटेंगा, ओटेंगा का कहां पर राष्ट्रपति बने? एक एक प्रश्न को देखिए, यही प्रश्न आने वाले हैं, है ना सोनाली, यही आने वाले हैं ना। तो जनता बोले सर सही जवाब होना चाहिए निकारागुआ। निकारागुआ सबने याद किया होगा। विहान सुबेरे आते हो ना, बढ़ाया था निकारागुआ, मैप में दिखाया था, गलत कैसे हो गया? इसरो के चेयरमैन कौन है? रंगास्वामी, सोमनाथ, किदम्बी अय्यर या के सिवान? आने वाला क्वेश्चन यहां पे सर ने लिख दिया, आने वाला प्रश्न, आने वाला प्रश्न है ये, जल्दी से ठोको क्या होना चाहिए। जनता बोलेगी सर इसरो के चेयरमैन के सिवान को रिप्लेस करके के एस सोमनाथन बने। ध्यान से, एग्जाम में भी यही गलतियां होंगी जो यहां पे बैठ के कर रहे हो। गलती जो पढ़ने वाले बच्चे ना, जो डेली आते हैं पांच सौ बच्चे, उनका गलत नहीं होना चाहिए। <laughs> बताइए किसको हम लोग ने लेबर एम्प्लॉयमेंट के किसके सचिव के रूप में देखा है? अशोक कुमार, विनीत, अजीत विनायक, शशांक गोयल या मनो मनमोहन भनोट है। होगी आलोक होगी। हिस्ट्री की क्लास कल है, संडे को तीन घंटे की, हिस्ट्री, पॉलिटी, ज्योग्राफी सबका मिश्रण है कल। कल लिंक दे देंगे तुम्हारे टेलीग्राम ग्रुप पे। जनता बोले सर सही जवाब ना शशांक गोयल। शशांक गोयल जितने लोग बोले जवाब उनका सही है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, बारबाडोस के प्रधानमंत्री कौन चुने गए? बारबाडोस के प्रधानमंत्री सर पूछ रहे हैं, मिया मोल, मिया अमोर मटोली है, पाउल वीके से लुइस एबिनेडोर है, विलियम ब्लैक है। क्या होना चाहिए दोस्तों? <laughs> सर ने क्वेश्चन क्या पूछा है? बारबाडोस के प्रधानमंत्री। <laughs> कुणाल बेटा एक्सप्लेन करेंगे तो छह महीने के Current Affairs बेटा पूरे दिन भर पढ़ाते रहेंगे, याद करो। एक्सप्लेन के लिए आपको छह बजे आना पड़ेगा सुबह उठ करके।
मिया अमोर मोताली, Mia Amor Mottley is right answer, सीधे याद करेंगे। आर्थिक सलाहकार हमारे चीफ इकोनॉमिक एडवाइजर जनवरी 2022 में कौन बने? वी अनंत नागेश्वर, डॉक्टर शंकर आचार्य, गीता गोपीनाथ या हमारे जयतीर्थ राव। बेटा क्लास चलती रहेगी अभी, अभी तो ध्यान दो। तुम यार अर्जुन को द्रोणाचार्य ने बोला क्या दिखाई दे रहा है? सिर्फ अच्छी मछली की आंख, ये मछली की आंख, इस पे ध्यान दो, कब तक चलेगी, क्या होगा, सिर्फ क्वेश्चन को टैकल करो। V Anant Nageswaran is right answer, V Anant Nageswaran यहां पे सही उत्तर है। अगला क्वेश्चन है, चलिए, भारत के इंसॉल्वेंसी एंड बैंक्रप्सी बोर्ड के चेयरमैन कौन है? आपके सामने इतने नाम लिखे हुए, बताइए। सर ने क्वेश्चन पूछा है बैंक्रप्सी बोर्ड के चेयरमैन कौन है? गुरदीप सिंह, पवन मुंजाली, टीवी नरेंद्रानी, रवि मित्तल, अभिनव कुमार। <clears throat> बहुत बढ़िया, रवि मित्तल है ना, रवि मित्तल को बनाया गया है इंसॉल्वेंसी एंड बैंक्रप्सी बोर्ड के अध्यक्ष के रूप में। यूजीसी के चेयरमैन कौन है भाई? अरे भाई साहब, सर ने तो गेम खेल गए। यूजीसी के चेयरमैन मतलब यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन के पूछ रहे, बताइए क्या होना चाहिए? जनता बोली है सर जगदीश, जगदीश जी को यूजीसी का चेयरमैन बनाया गया। जी से जगदीश, जे से यूजीसी, दोनों में जी जी आ रहा है। याद करने की छोटी सी को रिलेट करने वाला ट्रिक है, ऐसे याद रहेगा एग्जाम में, नहीं तो बेटा सब मिला दोगे, खिचड़ी बना दोगे। चलिए आगे चलते, अगला क्वेश्चन क्या है? यहां पर एनसीईआरटी के चेयरमैन, ये तो तुम लोगों को नहीं आता होगा, दिनेश कुमार सकलानी है, वी अनंत नागेश्वर है, डॉक्टर शंकराचार्य हैं या जयतीर्थ राव हैं। पुरुषोत्तम क्या लग रहा है? सर ने पूछा है एनसीईआरटी के चेयरमैन कौन बने, डायरेक्टर कौन बने? जनता बोलेगा सर संकल्प करके जो एनसीईआरटी को खत्म करते हैं वही सफलता पाते हैं, तो एनसीईआरटी के चेयरमैन है सकलानी साहब, संकल्प से सकलानी। देख रहे होगे सुबह छह बजे क्लास का प्रभाव कितने ऊपर जा रहे हो। <laughs> अगला क्वेश्चन में आते हैं, एसएससी के लो भैया, स्टाफ सिलेक्शन कमीशन के चेयरमैन ठोक दीजिए। किशोर कुमार है, पांडे साहब है, अतुल कुमार है या कृपा शंकर है। जनता बोलेगी सर एसएससी के जो चेयरमैन है ये हमको नहीं पता है। क्यों नहीं पता है? अबे सुबह छह बजे नहीं आते क्योंकि आठ फरवरी को बनाए गए हैं। तो जनता बोली सर सही जवाब होना चाहिए एस किशोर। किशोर लोगों का भला करने के लिए, जो किशोर लोग है एसएससी उनका सिलेक्शन कराती है, तो किशोर जो है बने हैं एस किशोर। याद करोगे कि भूल जाओगे, याद रहेगा ना, S Kishore is right answer. CBSE board के हमारे कौन बने चेयरमैन? सीबीएसई के चेयरमैन बनना यार इतना आसान काम नहीं है। सीबीएसई पूरे हमारे जितने भी पूरे इंडिया में स्कूल है उनका रेगुलेटर है। यहाँ पे आपको बताना है उसके चेयरमैन कौन है। तो बेटा जोश में रहना बहुत जरूरी है। कंप्यूटर जी हमको कॉफी देने आए, इनका बहुत बहुत धन्यवाद करेंगे और साथ ही साथ पानी भी देने आए। बहुत बहुत धन्यवाद कंप्यूटर जी आपका। भगवान करे आपकी जल्दी से शादी हो जाए, दो छोटे छोटे बच्चे हो जाए। <laughs> तो यहाँ पर जनता बोल रही है सर सही जवाब होना चाहिए। सही जवाब क्या होना चाहिए? जनता बोले सर सही जवाब होना चाहिए <clears throat> जोशी साहब। जोश में है जोशी साहब, दो छोटे छोटे बच्चे, कंप्यूटर जी वाला मुस्कुरा रहे होंगे, अरे वाह भाई वाह, सर ने तो बढ़िया आशीर्वाद दे दिया सुबह सुबह से।
ठीक है, युद्ध में तालमेल के लिए हमारे कौन से युद्ध अभ्यास कराया हमारी सेनाओं ने? पश्चिमी लहर है, युद्ध के नायक है, अजय वारियर है या हैंड इन हैंड है? बताइए। पश्चिमी लहर। भैया अब आती है डिफेंस एक्सरसाइजेस। तो भैया देखिए यहां पर जितने भी महत्वपूर्ण पॉइंट अपॉइंटमेंट हो चुके हैं, घबराने की जरूरत नहीं है, PDF में सब अटैच होकर मिल जाएगा। लेकिन अब हम लोग बात करते हैं डिफेंस एक्सरसाइज की। डिफेंस की बात कर रहे हैं, एक बार सभी लोग जय हिंद तो बोल देंगे, भारत माता की जय, जय हिंद, जय हिंदुस्तान, जो भी आपको अच्छा लगता है एक बार उद्घोष करिए सभी लोग, सभी लोगों को। <clears throat> चलिए, तो सभी लोगों ने, और जो लोग रिकॉर्डेड फॉर्म में देख रहे हैं वो कमेंट में जय हिंद जरूर लिखेंगे। यहां तक अगर पहुंच गए, जितने लोग यहां तक पहुंच गए जय हिंद जरूर लिखेंगे। चलिए, सबसे पहला क्वेश्चन है, प्रशांत महासागर में छह महादेशों की हमारा युद्ध अभ्यास का कराया जा रहा है, जिसको हम लोग सी ड्रैगन बाईस बोलते हैं। छह देश है, कौन सा नहीं है? इंडिया, ऑस्ट्रेलिया, कनाडा, चाइना, कौन सा नहीं है बताइए जल्दी से, कौन सा नहीं है? तो <laughs> चाइना, अबे तुम्हारे लिए तो कर रहे हैं, तुम बेटा जो सबको परेशान क्यों तुम्हारे लिए कर रहे हैं, तुमको नहीं शामिल करेंगे। चल निकल बेटा यहां से निकल। China is right answer, China को निकाल दिया। फरवरी में विशाखापट्टनम में मिलान एक्सरसाइज में कितने देशों ने पार्टिसिपेट किया? हमारा जो मिलान एक्सरसाइज है, हमने अलग अलग देशों को बुलाया। कितने देशों को बुलाया है? सोलह, छब्बीस, छत्तीस, छियालीस, क्या होना चाहिए? चाइना को निकाल दिया हमने, बकलोल कहीं का। जनता बोले सर छियालीस होना चाहिए। छियालीस देशों ने यहाँ पे पार्टिसिपेट किया मिलान एक्सरसाइज में। अगला क्वेश्चन है, बिम्स्टेक फुल फॉर्म होता है Bay of Bengal innovative for multi sectoral technical and economical. इन्होंने इंडिया के साथ मिलकर के एक एक्सरसाइज की है। कई सारे कंट्रीज हैं, इसका हेडक्वार्टर ढाका में है। ये एक्सरसाइज बेटा कहां पर हुई? इसका नाम है पेनेक्स। पेनेक्स एक्सरसाइज का नाम है। पेनेक्स एक्सरसाइज कहां पे ठोकी गई है बताइए? पी से पेनेक्स, पी से पी से पेनेक्स, पी से Pankaj Sir, पी से पैक पास, पी से पंकज सी, Coupon Code है सारे, पी से पुणे, पी से पुणे हो गया भाई। पी से पैक पास, ये Coupon Code आपको क्या दिलाएगा? डिस्काउंट दिलाएगा टेस्ट सीरीज में, ठीक है। पी से पैक पास, पी से पंकज सी, देखो पंकज सी, और पी से क्या आ गया रे? पी से पुणे आ गया है। खत्म, टाटा बाय बाय, ठोको आगे चलो। <laughs> एक्यूवेरिन का ग्यारहवां संस्करण कहां पर हो रहा है? भारत, श्रीलंका, मंगोलिया, मालदीव या हमारा मॉरिशस, कहां पे होगा एक्यूवेरियन का? <laughs> तेरी झलक सरफी, बताइए क्या होना चाहिए? जनता बोले सर श्रीलंका के ऊपर टिक कर दे क्या? सोचना क्या है यार, नहीं टिक करना है, मालदीव के ऊपर टिक करो। <laughs> मालदीव में एक्सरसाइज हुई थी। एलविकेरियन जो एक्सरसाइज है ये मालदीव के बीच में हुई थी। मालदीव की कैपिटल माले है, ठीक है, याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, <laughs> नवंबर 2021 में हमारे ने दोस्ती, दोस्ती एक्सरसाइज ये हमने किन दो देशों के साथ किया? हमारे दोस्त है ये, Sri Lanka, Maldives, Russia, Sri Lanka, Australia, Japan, Thailand, Bangladesh. दोस्ती एक्सरसाइज है बेटा, हमने किसके साथ किया होगा? दोस्ती की बात कर रहे हैं। तो जनता बोले सर ऑस्ट्रेलिया जापान के साथ ठोक दीजिए ना, ऑस्ट्रेलिया जापान, जनता बोल रही है, देखते जनता सही है कि नहीं। यहाँ पे श्रीलंका और मालदीव के ऊपर टिक कर भाई, यहाँ पे सही जवाब है एक नंबर भाई, एक नंबर। दोस्ती किसके साथ है? श्रीलंका मालदीव। बेटा अड़ोसी पड़ोसी दोस्त बना लिए, चलो बेटा चलते क्रिकेट खेलने, दोस्ती एक्सरसाइज है। अगला क्वेश्चन है, सिट मैक्स 2021 में भाग लेने वाले कौन है? कौन है हमारे हिंदुस्तान के? कौन कौन है? भारत, सिंगापुर, थाईलैंड। कैसी एक्सरसाइज है? नेवी एक्सरसाइज है। तो हमारे कौन से नेवी ने इसमें पार्टिसिपेट किया है, कौन से शिप ने पार्टिसिपेट किया है? खोरा है, खुखरी है, कमदत है या कुर्नक है? कमुर्क है। <clears throat> जनता बोल रही है सर खुखरी, अबे खुखरी तो रिटायरमेंट हो गई है, खुखरी रिटायर हो गई है। यहाँ पे सही जवाब है करमुक, यहाँ पर नेवी शिप है जिसने सिंट मैक्स। बेटा देखो श्रीलंका, इंडिया, थाईलैंड, ये मिलिट्री एक्सरसाइज है श्रीलंका, इंडिया, थाईलैंड की। हमारा जो गया था वो है करमुक। खुकरी रिटायर हो गया है। खुकरी कहां पे? हमारा रिटायर हो गया है, ये हमको दमन में, दीव में देखने को मिलेगा खुकरी। चलिए अगला क्वेश्चन है, भारतीय सेना ने 15 से लेकर 26 तक अभ्यास शक्ति का आयोजन किया। वॉर एक्सरसाइज का नाम है शक्ति, शक्ति पावर किसके साथ? फ्रांस, जर्मनी, इटली या स्पेन? ठोको ठोको ठोको, नहीं आता होगा, मुझे पता नहीं आता होगा, लेकिन जनता इसका जवाब एग्जाम में पूछेगा। शक्ति हो गया या गरुड़ हो गया, सॉरी शक्ति हो गया या वरुण हो गया, ये दोनों एक्सरसाइज हम लोग करते हैं। जहां पर इंटरपोल का हेडक्वार्टर है, जहां पर यूनेस्को का हेडक्वार्टर है, फ्रांस के ऊपर, फ्रांस के ऊपर जाओ ना भाई, फ्रांस के ऊपर चढ़ के बैठ जाओ, चढ़ के बैठ गए, पेरिस यहाँ की कैपिटल है। शक्ति। यहाँ पे कॉर्पैट का 32वां संस्करण जो है, ये वॉर एक्सरसाइज नेवी के बीच में होती है, किसके साथ कहां पर हो रहा है? कॉर्पेट जो हमारा जो एक्सरसाइज होती है नेवी की, कहां पर ठुक रही है? रसिया, यूके है, वियतनाम है, थाईलैंड है, कोरिया है। जल्दी से बताना है <clears throat> जनता। यार अभी तक हम सोचे थे 600 हो जाएंगे, यार 600 नहीं होना है क्या? अभी तो बेटा अवार्ड बाकी है, अभी तो बुक एंड ऑथर बाकी है, पिक्चर तो अभी मेरे बाकी है दोस्त, और अभी तक 600 के ऊपर नहीं गए। गाइस कैसे बनेगा मामला? रेनू ऐसे काम चलेगा क्या? है? उड़ान भरनी है कि ऐसे गिर जाना है? उड़ान भरनी है ना, तो एक बार सभी लोग उड़ान भरेंगे, सब लोग एक साथ मिलकर के उड़ान भरिए। तो यहां पर जनता बोली सर यहां पर थाईलैंड के ऊपर टिक करिए, कॉर्पोरेट का 32वां संस्करण थाईलैंड में हुआ। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। <laughs> कोंकण शक्ति, कोंकण शक्ति 2021 बेटा कहां पर हुई? यूके, जापान, यूएसए, ऑस्ट्रेलिया या चाइना?
पहला त्रिसेवा संयुक्त अभ्यास शुरू हुआ है। जनता बोले सर कोंकण तो यार इंडिया में है। बहुत बढ़िया, लोकनाथ बोल रहा है सर यूके के ऊपर टिक करिए, यूनाइटेड किंगडम में हुआ है, कोंकण शक्ति यूके में हुआ है। अगला क्वेश्चन है guardian of south one, guardian of south one ये मिस्र के साथ एक सैन्य अभ्यास है, किस देश ने किया? चाइना, बोत्सवाना, सूडान है, जिम्बाब्वे है या नाइजर है? गार्डियन ऑफ साउथ, यहां पे जनता बोलेगी सर यहां पे जो सही सर एसएससी भैया सबके लिए, प्रभु दीदी सबके लिए, सुमन दीदी, SSC, railway, banking, ICAR, banking के लिए नहीं है ना, डिफेंस, ये सबके लिए, बैंकिंग को छोड़ करके। Sudan is right answer. Sudan की कैपिटल खार्तूम है, ये मिस्र के साथ दोनों जो है एक्सरसाइज किए, अभ्यास किए। अगला क्वेश्चन है नौसैनिक अभ्यास संयुक्त सागर 2021, संयुक्त सागर जो एक्सरसाइज है Japan, South Korea, China, Pakistan, India किसके साथ किया है संयुक्त सागर एक्सरसाइज? बेटा यहां पर यार ऊपर नहीं बढ़ोगे ना तो हम भी नीचे गिरने लगेंगे। जोश मेंटेन करो, योर जोश is directly proportional to my जोश एंड our जोश विल मचाइंग तहलका इन ऑल ओवर इंडिया। समझ रहे हो कि नहीं? यहां जनता बोले सर सही जवाब होना चाइना। भैया यही अकेले संयुक्त सागर एक्सरसाइज पे रूस के साथ एक्सरसाइज किया था, ठीक है। हाँ बिल्कुल सुमन बात करेंगे इसके ऊपर। यहां पे अगला क्वेश्चन है कि 13 से लेकर के 15 अक्टूबर तक गोरखा राइफल्स की एक टीम ने स्वर्ण पदक से सम्मानित किया गया है। कैरेबियन पेट्रोल अभ्यास में इसका प्रतिनिधित्व किया था कहां पर? यूके ने, यूएस ने, कनाडा ने, रसिया ने, जापान ने। गोरखा राइफल्स फ्रंटियर फोर्स को स्वर्ण पदक दिया गया है। पेट्रोलियम हमारे कैरेबियन पेट्रोल अभ्यास में यह प्रतिनिधित्व किया गया था किसके द्वारा? जनता बोलेगी सर सही जवाब होना चाहिए, मुझे भी लग रहा है इसका सही जवाब है यूके, फिर से यूके इज राइट आंसर। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, एक्सरसाइज युद्ध अभ्यास, युद्ध अभ्यास जो है इन्फेंट्री बटालियन की कितनी टुकड़ियां हमारी गई हैं? युद्ध अभ्यास 2021 में कितने हमारे बटालियन ने पार्टिसिपेट किया था? जल्दी से जनता को जवाब देना है, कोई भी ऐसा बच्चा ना हो जो इसका जवाब ना दे पाए। चलिए यहां पे जनता बोले सर युद्ध अभ्यास, हाँ युद्ध अभ्यास 2021 जो 25 से लेकर के 28 अक्टूबर तक हुआ था, ये हमारे और यूएस अमेरिका के बीच में सबसे बड़ी वॉर एक्सरसाइज है। किसके? अमेरिका के बीच में और हमारे बीच में। याद रखिएगा हमारे 350 टुकड़ियों ने इसमें पार्टिसिपेट किया था। अमेरिका की टेक्नोलॉजी को हमारे जाबान सैनिक, हमारे जाबाज सैनिकों ने इसको समझा था। समझ रहे हो कि नहीं? अगला क्वेश्चन ठोक लेते हैं। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, मालाबार अभ्यास के दूसरे चरण में कौन कौन से देश पार्टिसिपेट किए? मालाबार अभ्यास में नौसैनिक अभ्यास है, जापान, ऑस्ट्रेलिया, फ्रांस है। देख लीजिएगा, आप जवाब दीजिए। सब हम ही थोड़ी ना बताएंगे भैया, आप तुम लोगों को भी कुछ बताना है। <laughs> बहुत बढ़िया, जनता यहाँ पे बोली है सर जापान, ऑस्ट्रेलिया और अमेरिका ने इसमें पार्टिसिपेट किया। किसने? यहाँ पर जापान, ऑस्ट्रेलिया और अमेरिका ने। अगला क्वेश्चन है, अजय वॉरियर किसके साथ होती है? अजय वॉरियर वॉर एक्सरसाइज किसके साथ करते हैं? गाइज रुक गए हो तुम लोग यार, मजा ही नहीं आ रहा मेरे को, मुझे रुकने वाले लोग पसंद नहीं है। Your josh is directly proportional to my josh and your josh is directly proportional to your hosh. UK, United Kingdom के साथ करते हैं। युद्ध अभ्यास अमेरिका के साथ है ना, अजय वॉरियर यूके के साथ। जिमैक्स, ये जो हमारा आयोजन है भारत और किस देश के बीच? जिमैक्स मिलिट्री एक्सरसाइज कौन से दो देश हैं? जैसे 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 जापान, आई से इंडिया, मिलिट्री एक्सरसाइज। रुकना नहीं, आगे बढ़ते हैं। अभ्यास मित्र शक्ति किसके साथ ठुका हुआ था? मित्र शक्ति नेपाल, भूटान, श्रीलंका, बांग्लादेश। अरे रोक दे क्या क्वेश्चन, मजा आ रहा है ना भैया। युद्ध अभ्यास अमेरिका के साथ हो गया, हमने देखा कि हमारा जिमेक्स जो है जापान के साथ हो गया, मित्र शक्ति जो है वो श्रीलंका के साथ हो गया। रुकना नहीं है, बढ़ते चलो। मित्र शक्ति श्रीलंका के साथ, जयवर्धनपुर कोट्टे यहाँ की कैपिटल है। सूरज किरण जो एक्सरसाइज है ये नेपाल के साथ करते हैं। कहां पर हुई सूरज किरण एक्सरसाइज? नेपाल के साथ कहां पर हुई? यूके के मतलब उत्तराखंड के अल्मोड़ा, पिथौरागढ़, टिहरी, देहरादून, रुद्रप्रयाग, कहां पे हुई? तो यहां पे जनता बोली है सर अगर आप सूर्य किरण की बात करेंगे, ये एक वॉर एक्सरसाइज है जो इंडिया और नेपाल करते हैं, पिथौरागढ़ डिस्ट्रिक्ट यहाँ पे यूके में। चलिए आगे चलते अगला क्वेश्चन है। यहां पर एक्सरसाइज पीसफुल मिशन छठवां संस्करण कहां पे हुआ? Russia, Bharat, China, Uzbekistan, Kyrgyzstan. यार तुम लोग यार क्या कर रहे हो, हम रोक दे रहे, चलो नहीं करना है क्वेश्चन। जोश कम हो जाएगा ना, ब्लैंक कर दूंगा स्क्रीन, मुझे जोश चाहिए। सही जवाब है यहां पर Russia, Russia is right answer. चलो आगे अगला क्वेश्चन में आते हैं। यहां पे है ऑस्ट्रेलिया इंडेक्स समुद्री एक्सरसाइज किसके किसके बीच में हुआ? इंडिया, जापान और साउथ कोरिया, इटली, स्वीडन। नाम से ही पता चल रहा है ऑस्ट्रेलिया इंडिया, ऑस्ट्रेलिया इंडिया के बीच में हुआ। सिंपल सा क्वेश्चन था। सिम्बैक्स एक्सरसाइज लो, सिम्बैक्स, एस से इनमें से कोई एक देश है, आई से इंडिया है। चलो सिम्बैक्स, कंफ्यूजिया गए ना, बोले थे ना कंफ्यूजिया जाओगे, एग्जाम में भी कंफ्यूज जाओगे, इसीलिए यहां पे करा रहे हैं ना भाऊ। Singapore, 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 Bangkok capital है, भट्ट यहां की करेंसी है। Singapore is right answer. अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। पीपल्स लिबरेशन आर्मी के द्वारा हमारे आयोजित की गई जो आ, बोल सकते हैं युद्ध अभ्यास है, किसने किया? Thailand, Pakistan, Mongolia, both one and two या ऑल। क्वेश्चन क्या है? हमारे बहु शांति रक्षा अभ्यास पीपल्स लिबरेशन आर्मी, बताओ। थाई एंड पाक, मंगोलिया ना था एमा, मंगोलिया भी था बेटा, मंगोलिया के ऊपर भी टिक करिए। थाईलैंड, पाकिस्तान, मंगोलिया तीनों ने यहाँ पे पार्टिसिपेट किया था। चलिए अगला क्वेश्चन में आते हैं। अगला क्वेश्चन बहुत बढ़िया है। जर्मन नौसेना ने हमारे साथ एक एक्सरसाइज की थी अगस्त में, किस हमारे शिप के साथ? तर्कस है, त्रिकंद है, तेग है, विक्रमादित्य है, तरबार है। जर्मनी की बात कर रहे हैं भाई साहब, जर्मनी ने जो एक्सरसाइज की थी किसके साथ की थी? बहुत बढ़िया, आईएनएस त्रिकंद। आईएनएस त्रिकंद के ऊपर जाना है, नंबर लेना है, आगे बढ़ जाना है, अगला क्वेश्चन ठोक के आना है। काज हिंद एक्सरसाइज, काज हिंद के से, के एच जेड से कौन सा देश है? आई से इंडिया है। किरबाती, कजाकिस्तान, केन्या, किर्गिस्तान या कुवैत, क्या होना चाहिए? नूर सुल्तान यहाँ की कैपिटल। अगला क्वेश्चन है <laughs> जयपैड, जयपैड एक्सरसाइज किसके साथ हुआ यार? जयपैड भारतीय सेना ने किसके साथ एक्सरसाइज ठोकी थी? कनाडा, रसिया, यूएस, जर्मनी या जापान? भाई साहब समझ में नहीं आ रहा है, एग्जाम में आ गया क्या करके आएंगे? वही जवाब दे दो जो एग्जाम में करके आओगे। लेकिन अभी नहीं आता, लेकिन अभी पता चल गया कि रसिया, जैपैड एक्सरसाइज रसिया और इंडिया ने किया हुआ है। जैपैड बेटा रसिया के साथ, जैपैड के साथ साथ किसी भी एक्सरसाइज में इंदिरा लग आ जाए, इंदिरा तो रसिया के साथ हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। जैर अल बहर का दूसरा संस्करण इंडिया ने किसके साथ किया? ओमान, कतर, ईरान, यमन या कुवैत? बहुत बढ़िया, जनता ने जवाब देना शुरू कर दिया है। सर कतर होना चाहिए, Qatar is right answer, Qatar यहां पर बिल्कुल सही उत्तर है। मालाबार 2021 कौन कौन सी सेनाओं ने हिस्सा लिया है? इंडिया के साथ कौन कौन सी सेनाएं हैं? अभी तुम लोगों को बताया था थोड़ी देर पहले, अब वक्त आ गया जवाब देने का। सभी बच्चों को जवाब देना है, कोई भी ऐसा बच्चा नहीं होगा जो यहां पे टिक के बैटिंग करने से पीछे हटेगा। <clears throat> ऑल नेवी यूएस की, जापान की एंड ऑस्ट्रेलिया की नेवी इंडिया के साथ एक्सरसाइज की। All is right answer, all is well. अगला क्वेश्चन है अल मोहम्मद अल हिंद, है ना, अल मोहम्मद अल हिंद ये भारत ने किसके साथ एक्सरसाइज की? UAE, Saudi Arab, Oman, Jordan या इराक? क्या होना चाहिए दोस्तों? सर ने क्वेश्चन क्या पूछा है? अल मोहम्मद अल हिंद एक्सरसाइज किसके साथ की है? तो यहां पे जनता बोले सर सऊदी अरब, कई लोग यूएई बोल रहे हैं, लेकिन यहां पे सही जवाब है सऊदी अरब। रियाद यहां की कैपिटल है, रियाल यहां की करेंसी है। अगला क्वेश्चन है जायद तलवार, जो कि पिछले साल हमारे कम से कम दो एग्जाम में पूछा गया था। जायद तलवार कतर है, यूएई है, ओमान है, सऊदी अरब है या यमन है? सर का क्वेश्चन जरा ध्यान से देखिएगा, आया हुआ क्वेश्चन है, जोश मेंटेन रखिएगा। जायद तलवार क्या होना चाहिए सही उत्तर?
जनता बोली है सर जायद तलवार की बात करेंगे तो यह हमारे यूएई के साथ। तो गाइज यहां पे देखेंगे कंफ्यूजन जो हो रहा था, हमारा अल हिंद मोहम्मद जो एक्सरसाइज है, मुहाल अल हिंद एक्सरसाइज सऊदी अरब, ठीक है, अल मुहाल अल हिंद एक्सरसाइज सऊदी अरब के साथ, जायद तलवार यूएई के साथ। याद हो गया जितने लोगों को एक बार लिख देंगे जय हिंद, सभी लोगों को लिखना है जायद तलवार और हमारे अल मुहम्मद अल हिंद एक्सरसाइज दोनों याद हो गई। ये क्वेश्चन बहुत कंफ्यूजिंग है, एग्जाम में नंबर ले जाते हैं। क्या तुम लोग देने वाले हो एग्जामिनर को मौका? कितने लोग देने वाले हैं? जितने लोग यहाँ पे मौका नहीं देंगे वो जरा मुझे बताएंगे वीडियो को लाइक करके और थम्सअप बना के जय हिंद लिख के कि सर मौका क्या, हम उनको इस बार पटक के मार के आएंगे, पटक के मार के आएंगे। अगला क्वेश्चन क्या है, यहां बताना है कि समारोह शुरू हो गया क्या भाई? भैया यहाँ पे अवार्ड की शुरुआत हो चुकी है, मिलिट्री एक्सरसाइज हो चुकी है खत्म। तो जितने भी लोग यहां पर रिकॉर्डेड फॉर्म में देख रहे हैं और अवार्ड तक पहुंच गए, जरा मेरे को सूचित करके बताएंगे। और जितने लोगों ने यहां पर पहुंच करके तहलका मचा दिया है वो यहां पर अपने अपने बारे में बता सकते हैं कि सर हम यहां तक पहुंच गए। विनर और अवार्ड ये अब आपके सामने ठुकने वाला है। अगला टॉपिक विनर और अवार्ड का है, ठुकने वाला है आपके सामने। लेकिन हम चाहते हैं यार विनर अवार्ड तब शुरू करें जब लड़के यहां पर अच्छे से शोर मचाएंगे। 550 लड़के जो है एकदम गर्दा ढा देंगे, गिरा देंगे, दीवार गिर जाए, यहां पे स्टूडियो में आग लग जाए, गर्दा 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 एकदम। <clears throat> अबे भूख लग गई तो मम्मी से बोलो आंटी जी इनको सबको दो दो पराठे दो आलू के और एक चाय की प्याली दे दो, है ना बेटा। देखो अभी मम्मी के हाथ के चाय की प्याली पी लो, यहां पे मेहनत करोगे तो जल्दी घरवाले के हाथ, घरवाली के हाथ की चाय की प्याली पियोगे, लड़कियां घरवाले के हाथ की चाय की प्याली पियेंगे। तो भैया यहाँ पे जोश दिखाना है, जोश नहीं दिखाना तो यही बंद कर देंगे, जोश अगर नहीं दिखेगा तो यही बंद कर देंगे। बहुत बढ़िया क्वेश्चन, एक घंटा चलने वाला है ये। चलो जोश दिखाना सभी को। चलिए पहला क्वेश्चन है यहाँ पे, बहुत इजी से क्वेश्चन से शुरुआत करते हैं। हमारा लोकमान्य तिलक अवार्ड किसको दिया गया है? आज हमने देखा कि इन्हीं के इंडस्ट्री के हमारे बिजनेसमैन ऑफ द ईयर बने हैं, लेकिन लोकमान्य तिलक अवार्ड किसको दिया गया? दिलीप सांघवी, साइरस पूनावाला है, उदय कोटक है, राधाकृष्णन दमानी है, लक्ष्मी मित्तल है। क्या होना चाहिए? तो साइरस पूनावाला तुम लोगों ने नकल कर लिया है, साइरस पूनावाला और योहान पूनावाला को ऊर्जा business person of the year, दोनों चीजें हमको याद रखनी है, एग्जाम में आने वाला है। अगला क्वेश्चन ठोक लेते हैं। अगला क्वेश्चन है, अगस्त 2021 में टोक्यो में 65 किलोग्राम कुश्ती में किसको ब्रॉन्ज मेडल मिला है? टोक्यो ओलंपिक की बात सर यहां पे कर रहे हैं। जीतन राम है, गुरजीत सिंह है, बजरंग पूनिया है, जॉर्डन बरोज है या डब्ल्यू डब्ल्यू फाइटर जिंदर महाल है। जिंदर महाल को भी यहां लोग ठोक दियो कंप्यूटर जी। यहां पे जनता बोले है सर बजरंग पूनिया होना चाहिए। गाइस ये देखिए हमारे ओलंपिक में मेडल जिन्होंने जीता हुआ है, यार कलर कैसा दिख रहा है। Javelin thrower Neeraj Chopra gold medal है, थोड़ा सा ध्यान दे दीजिएगा, कलर थोड़ा सा अ-, अ-, अजीब दिख रहा है। रसलिंग में रवि कुमार दहिया, रवि कुमार दहिया रसलिंग में जीते सिल्वर मेडल। फिर उसके बाद से देखेंगे वेट लिफ्टिंग 49 किलो में मीराबाई चानू सिल्वर मेडल, कितना बेटा 49 केजी मीराबाई चानू।
आपको ये PDF में मिल जाएगा। वुमेन्स बैडमिंटन सिंगल्स में पीवी सिंधु लगातार दूसरा मेडल लेकर के आई है, पहले सिल्वर था, इस बार ब्रॉन्ज है। अगला देखेंगे women's weight lifting welter lifting boxing में लवलीना, बॉक्सिंग में ब्रॉन्ज मेडल लवलीना को मिला हुआ है, ठीक है। अगला देख लेंगे हॉकी टीम पूरी की पूरी ब्रॉन्ज मेडल ठोक करके आ गई है, मनप्रीत सिंह, ठीक है। उसके बाद से वेट रसलिंग में बजरंग पूनिया ब्रॉन्ज मेडल, एक <coughs> तीन चार, चार ब्रॉन्ज है, दो सिल्वर है, एक हमारे गोल्ड है। टोटल कितने हो गए? सात मेडल ठोक के लाए इस बार हम लोग। भैया आगे चले कि रुक जाए? चलिए अगला क्वेश्चन ठोक लेते। यहां पर वायुसेना के युद्ध नायकों ने अगस्त 2021 में किस शहर में वायुसेना तकनीकी कॉलेज में सम्मानित किया गया? ठीक है, हमारे जो वायुसेना के युद्ध नायक हैं उनको अमृत महोत्सव के फलस्वरूप किस हमारे कॉलेज में सम्मानित किया गया है? भटिंडा है, बंगलुरु है, देहरादून है, पुणे है या चेन्नई है? बताइए क्या होना चाहिए। तो जनता यहां पर बोले सर देहरादून के ऊपर जाना है, लेकिन सही जवाब है बेंगलुरु। बेंगलुरु में यह हमारा हुआ था जहां पर हमारे एयरफोर्स के जो युद्ध नायक हैं उनको सम्मानित किया गया। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है बंगाल के मालदा से राष्ट्रपति पुरस्कार के लिए किसको चुना गया है? मालदा टाउन। पुलकित पाल है, हरिदास रॉय है, मुखोपाध्याय असीम है, देन उसके बाद से अनुपम हजारा है, सुनील कुमार मंडल है। बोलिए भाई। तो जनता ने यहाँ पे जवाब देना शुरू कर दिया है, सर सही जवाब होना चाहिए, सही जवाब होना चाहिए। That was the Hariswami Das. Hariswami Das जितने लोग बोल रहे हैं इनको यहां पर राष्ट्रपति पुरस्कार के लिए चुना गया था। साहित्य एकेडमी अवार्ड 2021 में किसको दिया गया है? क्वेश्चन को कम से कम 500 तोपों की तलाम सलामी देनी पड़ेगी। बताइए हमारे जो है वो किसको यहां पर साहित्य अकेडमी अवार्ड दिया गया 2021 में, 2022 का? बहुत बढ़िया। <clears throat> यशोवर्धन मिश्रा, जितने लोग यहां पर यशोवर्धन मिश्रा बोल रहे हैं उनका जवाब बिल्कुल सही है, यशोवर्धन मिश्रा। और इनके साथ हमारे पिल्लई साहब थे, ओनेचनी पिल्लई। इन दोनों को यहां पर उड़िया के लिए यशोधरन मिश्रा और मलयालम के लिए, मलयालम के लिए पिल्लई साहब को मिला था। तो उड़िया वर्ड हमने स्किप कर दिया था, तो उड़िया के लिए भाई साहब को और मलयालम के लिए इनको साहित्य अकेडमी पुरस्कार दिया गया है। याद रखिएगा, एग्जाम में आने वाला प्रश्न है, मलयालम के लिए पिल्लई साहब को। अगला क्वेश्चन है, टोक्यो के पैरा ओलंपिक में किसने ऊंची कूद में रजत पदक हासिल किया है? ऑप्शन देख लीजिएगा, जवाब दीजिए जल्दी से।
यार रेखा, इतना बड़ा कैमरा लगा, इतना बड़ा बोर्ड लगा है, तुम्हारा रेजोल्यूशन जो है वो तुम्हारे वीडियो का सही नहीं है, जरा उसको ठीक कर लो अच्छे से। तो यहाँ पे जनता बोलेगी इसका सही उत्तर होना चाहिए प्रवीण कुमार। गाइस यहाँ पे देख लेते हैं कि हमारे इंडिया जो है ये इतना टॉप का परफॉर्मेंस की कि 19 मेडल इस बार पैरा ओलंपिक में मिले। दिव्यांगों ने हमें 19 मेडल दिलाए, जिसमें से 5 गोल्ड है, 8 सिल्वर है, 6 जो है ब्रॉन्ज है। नंबर याद रखना, पूछा जा सकता है। टोटल हमने जो है वो 24वां स्थान हासिल किया है एक सौ बासठ नेशन में, जो अभी तक का सबसे टॉप का परफॉर्मेंस है इंडिया का। 19 मेडल के साथ 24वां स्थान है। गाइस याद रखिएगा, अभी तक हमने जो है हाँ सबसे बड़ा दल भेजा था, 24 लोग हमारे यहाँ से गए थे पैरा ओलंपिक में, ठीक है, 9 अलग-अलग स्पोर्ट्स में। अभी तक हमने टोटल 12 मेडल जीते हुए हैं, है ना, 12 मेडल जीते थे अभी तक, और एक ही बार में हमने 19 मेडल जीत लिए। मतलब जितने अभी तक लाइफ टाइम जीते थे उससे भी ज्यादा मेडल हम लोगों ने जीत लिए। 12 अभी तक जीते थे, 19 हमने जीत लिया। हमारे पैरा ओलंपिक का जो थीम था वो था कर दे धमाल तू। यहां पर याद रखना कर दे धमाल, जिसको हमारे दिव्यांग संजीव सिंह ने लिखा हुआ था, ठीक है, याद रखना है। गाइस ये हमारे मेडलिस्ट के नाम है। हमारे यहाँ पर सुमित से लेकर प्रमोद, कृष्णा नागर, मनीष नारवाल, अवनी लखेरा, इन सभी लोगों ने ठोक करके गोल्ड लेके आए। यहां पर हमारे इसी तरीके से नाम दिए गए, सब आपको याद करना है। कर लोगे कि नहीं कर पाओगे? जोश नहीं दिख रहा है यार, नहीं दिख रहा जोश कि सर हम नहीं कर पाएंगे। मैं यहां पर देख रहा हूं जोश कम हो रहा है। चलिए आगे चलते, यहां पर हम लोग बात करते हैं टोटल कितने मेडल जीते। मान लो क्वेश्चन आ गया, सर की क्लास करके गए, हम Pankaj Sir के क्लास के बच्चे हैं, हम Pankaj Sir की क्लास के बच्चे हैं, जरा बताइए कितना टिक करके आओगे। सर ने बोला था, याद किया गंदा सा, कि सर ने बोला 19 मेडल मिले थे, 24वां स्थान था। 19 ठोक करके आ जाएंगे, छाती चौड़ी करेंगे, बोलेंगे आगे बढ़ो। अगला क्वेश्चन क्या है, यहां पर सातवें Yamin Hazarika women subject award किसको मिला है? Yamin Hazarika women of the subject award Namita Gokhale, Nayan Tara Sehgal है, प्रीति सिन्हा है, इरा त्रिवेदी है या तनुजा चंद्रा है। क्या लग रहा है जनता को? ठोकते चलना, रुक गए हैं जनता, रुक गई है जनता। बोले इसका सही जवाब होना चाहिए नमिता गोखले साहब को यह हमारा यमिन हजारिका अवार्ड से सम्मानित किया गया है। सितंबर में बेटा स्वामी ब्रह्मानंद अवार्ड, जो कि हमारे कंट्रीब्यूशन है किसके, हमारे एजुकेशन के फील्ड में ब्रह्मानंद अवार्ड दिया जाता है, किसको दिया गया? विपिन कुमार, दीपक जोशी, आनंद कुमार, जयसिंह एंड राठौर साहब। क्या लग रहा है जनता? <coughs> जनता बोली है सर इसका सही उत्तर होना चाहिए, मेरे को भी लग रहा है इसका सही उत्तर होना चाहिए भैया। यहां पे आनंद कुमार, जो आनंद से पढ़ते हैं वही ब्रह्मानंद को पाते हैं। ब्रह्मानंद आनंद, याद हो रहा है ना भाई? जिन बच्चों को याद हो रहा है वो वीडियो देखेंगे, जिनको नहीं याद हो रहा है एग्जाम में जो पीछे रह जाएंगे वो वीडियो छोड़ के जाएंगे, जो एग्जाम में पीछे रहने वाले वो बच्चे छोड़ के जाने वाले हैं video. Bill and Melinda Gates जो फाउंडेशन है वो चेज मेकर अवार्ड किसको दिया गया? बेगम अधिकारी, मासिया बागची है, फिरोज फैजा बिदिर है, मेहनाज बगरती है या सीमा बंदोपाध्याय है। मैंने क्या चेज मेकर अवार्ड कौन देता है? बिल एंड मेलिंडा गेट्स देती है। यहां पे जनता बोल रही है सर सही जवाब होना चाहिए, मेरे को भी लग रहा था इसका सही जवाब है Firoz Faiza Bidar is right answer. Firoz Faiza Bidar सही जवाब है।
अगला क्वेश्चन है, हमारे यहाँ पे एसडीजी प्रोग्राम प्रोसेस अवार्ड किसको दिया गया है? एसडीजी हमारा जो प्रोसेस अवार्ड है, सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल को अचीव करने वाले कौन है जिनको अवार्ड दिया गया है? यूनाइटेड नेशन के द्वारा मिखाली मिसुतीन है, जेडिन ट्रूडो है, योसिदिन सुंगा है, शेख हसीना है, या यहाँ पर नरेंद्र मोदी है। जनता बोलेगी सर ये जवाब हमको भी पता है, क्या मोदी जी तुम लोगों को लग रहा है क्या? मोदी जी नहीं करके आना भाई, मोदी जी करके आओगे गलत हो जाएगा। शेख हसीना है, शेख हसीना बांग्लादेश की पीएम साहिबा है, इनको यह अवार्ड मिला है एसडीजी प्रोग्रेस अवार्ड, हसीना साहब जी को यह मिला हुआ है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, यहां बताना कि गोल्डन ग्लोब कीपर अवार्ड जो कि पिछले बार मोदी जी को मिला था, इस बार किसको दिया गया है? यहां पे मिसेल बेचलेट है, ममटे साहब है, फौजियल मामलो है, नाकासो सोजना दमीली है, या राम फेले है। जनता बोलेगी सर ये गोलकीपर अवार्ड मोदी जी को मिल चुका है, लेकिन इस साल अगर पूछेगा तो बेटा मोदी जी नहीं करके आना है। क्या करके आना है इस बार? हसीना जी नहीं, हमको करके आना है नांगू कुका, कुका साहब को मिला है, कुक्का कुक्का है ना, बहुत बढ़िया गाना लगता है कुक्का साहब। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, यहाँ पे है हमारा अंतरराष्ट्रीय जो है वो प्रेस्टिजियस अवार्ड किसको दिया गया? IPA international prestigious award, Alok Parikh है, भास्कर शर्मा है, सूर्यकांत है, राजेश दयाल है, या इनमें से कोई नहीं है। जल्दी से जनता बोलेगी <laughs> सही जवाब आपको बताना है, जितने भी नए बच्चे सभी को ये जवाब देते चलना है। जनता बोले सर इसका जो सही जवाब होना चाहिए भास्कर शर्मा। भास्कर का मतलब होता है सूर्य, भास्कर का मतलब होता है सूर्य, और जो सूर्य की तरह चमकता है उसी को मिलता है प्रेस्टिजियस इंटरनेशनल प्रेस्टिजियस प्राइज। अगला क्वेश्चन देखते हैं, यहां पर बताना है Claude Hesman and Giorgio Parisi के साथ फिजिक्स का नोबेल प्राइज, नोबेल प्राइज की बात हो रही है, जरूर पूछा जाएगा बेटा, ध्यान से देखिएगा। क्लाउस हेसमैन और जॉर्जियो पेरिसी के साथ नोबेल प्राइज भौतिकी का किसने ठोक ले गए? डेविड जूलियस है, रोजन पेंसन है, मनाम्बे है या गे साहब है? <laughs> जनता ने जवाब देना शुरू कर दिया है कि सर सही उत्तर होना चाहिए, मुझे भी लग रहा था दैट वाज द मनाम्बे साहब। मनाम्बे साहब ने पेरिसी और हेलमैन के साथ फिजिक्स का नोबेल जीता है। अगला देख लेते हैं, रसायन का नोबेल प्राइज किसने जीता हुआ? आपके सामने नाम लिखे हुए हैं, जल्दी से बताइए। आपके सामने नाम लिखे हुए हैं, जल्दी से बताइए गाइस, कैसे चलेगा, कैसे चलेगा? जनता बोलिए सर सही। Benjamin List and David W C Macmillan, इनको मिला है फिजिक्स का नोबेल प्राइज। ध्यान से देखो खुशबू, समझ में आएगा। अगला क्वेश्चन है यहां पर champions of change award, champions of change award किसको मिला है? डॉक्टर राजेंद्र किशोर को, रक्षिता नायक को, सरिता सिंह को, साइरस पूनावाला को, Azim Premji. Champions of change award. Guys मैं रुक रहा हूं यहां पे, मैं रुक रहा हूं। गाइस तुम लोगों को क्या क्वेश्चन नहीं करने? रोहित क्वेश्चन नहीं करने, दिनेश, जितने भी नए बच्चे क्वेश्चन नहीं करने। यार बहुत बढ़िया क्वेश्चन एग्जाम में आने वाले, यही आने वाला भाई, जितना पढ़ो दुनिया में कुछ नहीं आएगा, यही क्वेश्चन आएंगे। अक्टूबर में पहुंच गए हम लोग, क्या रुके यहाँ पे? वर्षिका रुक जाए, बोल देना रुकना है तो।
सूर्यवंशी प्रताप सिंह, सरिता सिंह। तो चैंपियंस ऑफ चेंज जो अवार्ड है वो सरिता सिंह जी को मिला हुआ है। That was a right answer. जितनी जनता यहां पर बोल रही है बिल्कुल सही जवाब है। Champions of change Sarita Singh. Guys साहित्य का नोबेल प्राइज, अभी आपने केमिस्ट्री का देखा, आप लोगों ने फिजिक्स का देखा, अब साहित्य का बताइए। दैट्स वाज द हमारे कौन है, बर्नियर सेस है, गुरनाही साहब है, एलेक्स गारलैंड है, एन राइट है या लेस्चर है। जनता बोलेगी सर सही जवाब होना चाहिए क्या? गुरनाही बोले ना, गुरनाही की तरफ जाना है। गुर्रा करके एक बार सभी लोग बोलेंगे गुरनाही, गुर्रा करके बोलना है गाइस सभी को, गुर्रा करके बोलो गुरनाही साहब। सही जवाब है दो नंबर। अक्टूबर 2021 में जलवायु अभियान के यूके के हमारे पीएम अवार्ड जीतने वाले भारतीय मूल की लड़की कौन है? गाइस यहां पर पीएम पुरस्कार किसके लिए? क्लाइमेट चेंज के लिए हमारे जो क्लाइमेट कैंपेन चल रहा था वो किसको दिया गया है? एलेक्सा है, डेविड विलियम्स है, मैरी फोर्ड है, सारा जॉनसन है या आलिसा गड़िया है। बहुत बढ़िया जनता यहां पे एकदम से एलेक्सा नहीं, <laughs> एलेक्सा नहीं, यहां पे सही जवाब है एलिसा, एलिसा गड़िया, यही है सबसे बढ़िया। एलिसा गड़िया है सबसे बढ़िया, इनको मिला है यूके के पीएम की तरफ से क्लाइमेट कैंपेन। याद कर लेना एग्जाम में आने वाला है। क्या कर क्या होगे? एलिसा गड़िया, यही है सबसे बढ़िया। अगला क्वेश्चन है यहां पर है सत्यरीज, सत्यजीत रे अवार्ड, अक्टूबर में आ चुके हम लोग। सत्यजीत रे अवार्ड रोहित शेट्टी, मृणाल सेन, अंदूर है या हमारे बेजवान गोपाल है। <laughs> सर डायरी कहां से आता है? है? क्या लिख रहा है यहां पे? सही जवाब है बेजवाड़ा गोपाल, गोपाल को सत्यजीत रे अवार्ड मिला हुआ है, ठीक है, मृणाल सेन नहीं होगा। अगला क्वेश्चन बनाते हैं। बाईस एक सौ बीस भाषाओं में राष्ट्रगान को गा करके <laughs> गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड किसने बनाया? 120 भाषाओं में गाकर गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड किसने बनाया? 120 लैंग्वेजेस, ओ my God. Abhishek Singh, Sucheta Satish है, वर्तिका श्रीवास्तव है, मेनल कुमारी है या संगीता गांगुली है। 120 लैंग्वेजेस गाइस, यहां पे सही जवाब है सुचेता सतीश। सुचेता सतीश ने जो है ये रचयिता बन गई है 120 लैंग्वेजेस की, सुचेता सतीश, ठीक है, रचयिता बन गई है। गाइस यहां पर याद रखना है एस्ट्रोनॉमिकल सोसाइटी ऑफ इंडिया ने आर्यभट्ट प्राइज किसको दिया है? आर्यभट्ट प्राइज के सिवान है, राजनाथ सिंह है, that was a Ram Narayan Agarwal है, डॉक्टर जी सतीश रेड्डी है या अनुराधा टीके हैं। टीके साहब जल्दी बताइए क्या होना चाहिए दोस्तों।
जनता बोली है सर सही जवाब होना चाहिए जी सतीश रेड्डी साहब है, डीआरडीओ के बेटा चेयरमैन है, डीआरडीओ के चेयरमैन को यह अवार्ड दिया गया है, है ना, डीआरडीओ, ठीक है, डिफेंस रिसर्च डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन। अगला क्वेश्चन है, पंद्रहवें एशियाई फिल्म में मराठी भाषा की द डिसिपल के लिए बेस्ट स्क्रीन प्ले अवार्ड किसको दिया गया है? तो देखिए यहां पर मराठी भाषा की एक फिल्म है द डिसिपल, उसको बेस्ट स्क्रीन प्ले अवार्ड दिया गया। किसने? माधव शिंदे, परेश मोकासी है, स्मिता तलवतकर है, चैतन्य महाड़े है, आलोक राजवाड़े हैं। जनता जवाब देगी, सभी को जवाब देना है, कोई भी ऐसा नहीं हो जो कि यहाँ पे शांति से बैठेगा। जनता बोले सर सही जवाब होना चाहिए तन्मय तमाड़े, तमाने साहब जी को यह अवार्ड दिया गया है। अगला क्वेश्चन है, Nobel prize for economics Gunraj साहब को साहित्य के लिए दिया, हमने यहाँ पर किसके लिए, हमने यहाँ पर देखा कि हमारे केमिस्ट्री और फिजिक्स के, अब यार नोबेल प्राइज हमें इकोनॉमिक्स का भी ठोक दो तो आगे चलते हैं। जनता बोलेगी सर ऑल का ऑप्शन है, डेबिट कार्ड हो गया, अग्निस्ट हो गया, इम्बेल्स, क्या ये हम ऑल के ऊपर टिक कर दें या ऑल के ऊपर टिक कर देते हैं, यार नंबर यहाँ पे मिल जाएगा। डिकार्ड भी है, अग्निस्ट भी है, एम्बल्स भी है, सभी के ऊपर टिक कर देते हैं। वेंकैया नायडू ने लाल बहादुर राष्ट्रीय उत्कृष्ट पुरस्कार किसको ठोका है, किसको दिया? जल्दी से बताते चलते हैं, रुकना नहीं है। रुकोगे तो बेटा अपनी गलती से रुकोगे, अपनी गलतियां करोगे बेटा। एक भी क्वेश्चन यहां पे सब कुछ हाथ से चुन के लाया गया है। <coughs> रणदीप गुलेरिया, गुलेरिया के ऊपर टिक करना, <coughs> नंबर लेके जाओ। इनमें से किसने पर्यावरण स्थिरता श्रेणी में स्वर्ण पुरस्कार जीता? नलको है, कोल है, एनटीपीसी है, एनएमडीसी है या ऑयल इंडिया है? क्या होना चाहिए दोस्तों? तो यहां पे जनता बोल रही है सर सही जवाब होना चाहिए एनएमडीसी। यहां पर जितने लोग एनएमडीसी बोल रहे हैं उनका जवाब सही है। यहां पर हमारे golden award in environmental sustainability किसने जीता? एनटीपीसी नहीं हो जाएगा। सही जवाब क्या है? एनएमडीसी, ठीक है, national minerals development corporation, national mineral development corporation, iron ore company की तरफ से यह हमारा दिया गया। अगला क्वेश्चन है, ग्लोबल पीस फोटो अवार्ड किसको दिया गया? अनुराधा अग्रवाल, आराध्या अरविंद है, त्रिषा गुप्ता है, मोनिका गुप्ता है या नव्या राज है? जवाब आपको देना है, मेरे को थोड़ी ना देना है। जनता बोली है सर सही उत्तर होना चाहिए, मेरे को भी लग रहा है कि सर हम अगर यहां पे देखेंगे children's peace image of the year का जो प्राइज है वो दिया गया है आराध्या अरविंद को। किसको दिया गया? आराध्या अरविंद। बेटा ग्लोबल पीस अगर करना है तो आपको आराधना करनी पड़ेगी, आराधना करनी पड़ेगी। आराध्य अरविंद को मिला हुआ है, ठीक है ना भाई, क्लियर? यार एग्जाम में करके आने वाले हो कि नहीं? करके आओगे एग्जाम में कि नहीं करके आओगे? Peace prize, children image peace prize Aradhya Arvind को दिया गया है। <coughs> सारखो प्राइज किसने जीता है? नादिया मुराद है, राइफिन मोहम्मद बदवी है, ग्रेटा थनबर्ग है, एलेक्सी नवलानी है या ट्रेन मी तनहाट है? जवाब क्या होना चाहिए?
गोलू बोले सर हम नहीं करके आएंगे। क्यों नहीं करके आओगे बेटा? खुशबू बोले सर तोड़ के आएंगे, फोड़ के आएंगे। तो यहां पर जनता बोले सर यहां पे एलेक्सी, अब एलेक्सी के ऊपर टिक करो, सारखोव पुरस्कार जो है एलेक्सी को दिया गया है, समझ रहे हो। इनमें से किसने मिस इंटरनेशनल वर्ल्ड 2021 का अवार्ड जीता है? Miss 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 excuse me miss Anna Ben है, अक्षता प्रभु है, आराध्या अरविंदो है, अलीसा गड़िया है। तो भैया देखो अलासा गड़िया हम लोग पढ़ चुके हैं, आराध्या अरविंद पढ़ चुके हैं, अब भैया ये दो बची हैं, अब ये दो दीदियों के ऊपर टिक कर दो। यहां पे जनता बोली है सर सही जवाब होना चाहिए अक्षता प्रभु। प्रभु जवाब है हमारा अक्षता प्रभु, समझ रहे हो कि नहीं? मिस इंटरनेशनल वर्ल्ड 2021 का अवार्ड से सम्मानित की गई। सड़सठवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार में किनको दे दिया गया? ले ओ दीदी बहुत अच्छा ट्वीट करती हैं आप। कंगना रनावत है, दीपिका पादुकोण है, करीना कपूर है, अलिया भट्ट है या शिल्पा शेट्टी है। बेटा किसको दिया गया है? मणिकर्णिका के लिए। कंगना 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 कंगना। धनुष। शैक्षिक फिल्म राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार किसको दिया गया? बेस्ट एजुकेशन फिल्म कौन सी है <laughs> के लिए किसको मिला हुआ है हमारा पुरस्कार? आनंद पटवर्धन है, मीरा नायर है, सबा दीवान है, सैयद सुल्तान अहमद है, राकेश शर्मा है। Best education film, national film award for the best education film. जनता बोलेगी सर यहां पे तो सही जवाब होना चाहिए सैयद सुल्तान अहमद को यह अवार्ड दिया गया है शैक्षिक फिल्म के लिए। जर्मन साइन शांति पुरस्कार, लो भाई साहब, German peace prize, German peace prize Petiana Gappa है, डैंगेरम्पा है, चिम्यांग मंडा दिची है, सेफी अट्टा है या अम्मा आता येदु है। यार मुझे ऐसा लग रहा था वो मैं वो बन गया क्या, कालकेय बन गया, ऐसे ऐसे नाम कंप्यूटर, चिम्मा मंडा नागेची और दिच्ची, नाम देखिए भाई साहब, गजब गजब का नाम रखे। तो यहां पे सही जवाब है सिस्सी डारेंगप्पा। तो सिस्सी डारेंगप्पा इज राइट आंसर। देखना तो लोग वो कौन सी मूवी, बाहुबली में ऐसे ही बोलता है, चिम्मा मांडा अंगची अदिची, नाम देखो गजब कंप्यूटर, मतलब सलाम है आपको। <laughs> अगला क्वेश्चन है, अच्युतम प्राइज किसको दिया गया? अच्युतम प्राइज पिछले साल के हमारे एग्जाम में पूछा गया था एसएससी के, आपको बताना है किसको दिया गया है। रामू करियात है, ऋषिकेश मुखर्जी है, वायला राम वर्मा है या हमारे वी वरसला वालू महेंद्रन है। <laughs> तो गाइस जर्मन पीस प्राइज याद रखना है, सिस्सी डारेंगप्पा को दिया गया है, सिस्सी डारेंगप्पा को जर्मन प्राइज। और अच्युतम प्राइज जो पिछली बार भी पूछा गया था ये दिया गया, बहुत इंपॉर्टेंट, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ के श्रेणी चल रही है, तो ये हमारे दिया गया है वीपी वलसला, वलसला जी को ये अच्युतम प्राइज दिया गया है। वलसला क्या कर रहे हैं वलसला साहब, आपने प्राइज जीत लिया अच्युतम प्राइज, बुला बताया भी नहीं बच्चों को।
अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। यहां पर नोबेल, नेशनल मंडेला नोबेल शांति प्राइज किस हमारे प्लेबैक सिंगर और एक्टिंग के लिए दिया गया है? सोनू निगम, हिमेश रेशमिया, नेहा कक्कड़, आदित्य नारायण या मोनाली ठाकुर? क्या लग रहा भाई? जनता क्या बोली है? सोनू निगम के हिमेश रेशमिया? जनता बोले सर आदित्य नारायण को दीजिए भाई साहब, समझ रहे हो कि नहीं? ये किसके, कौन से उदित नारायण के बेटे साहब हैं, है ना, तो इनको यहां पर ये दे दिया गया। ले बेटा ले जा, तू भी क्या याद करेगा, जा खेल। पद्म विभूषण, पद्म विभूषण 2020 किन लोगों को दिया गया? अरुण जेटली, मैरी कॉम, सुषमा स्वराज, दोनों साहब हैं या एक दो और तीन तीनों हैं? तो भाई देखिए अभी पद्म विभूषण नए वाले आपको याद करने, जो नए आपको बताए गए, तो जनवरी में जिनको दिए गए उनका नाम याद करना है। ये वैसे तो ये सभी लोगों को दिया गया है, एक दो तीन, तो अब नए 2021 का आ चुका है तो वो हमको याद करना पड़ेगा, तो नवंबर वाले नहीं याद करेंगे। तो गाइज याद रखिएगा ये सारे वैसे मैंने अटैच कर दिए ये, लेकिन हमारे 2020 के है, 2021 के है, तो आपको 2022 वाले याद करने, नए वाले। दोस्तों अगर यहां पर आप भी अगले एक हफ्ते में आईसीआरए के एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आप अपने मोबाइल को निकालिए और अपने testbook ऐप को, T E S T, test book, not text book, testbook app को आप डाउनलोड करिए। वहां पर आपको मिलने वाला है कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम के लिए testbook pass. Computer based exam के लिए क्या मिलने वाला है? Testbook पास मिलने वाला है। तो ऐसी कुछ ऐप हमारी दिखाई देती है, ठीक है, ऐसी है जो हमारी दिखाई देती है। गाइस यहां पर आप जाना है, आपको क्या करना है, ये टेस्ट सीरीज में जाकर के यहाँ पे जो भी आप एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, चाहे डीएसएसबी हो चाहे हमारे आईसीएआर हो, आप सर्च करिएगा testbook ऐप में, आपको यहाँ पर सारे एग्जाम से लगभग 400 एग्जाम के, ये देखिए 96 टोटल टेस्ट हैं, जिसमें से हमारे जो है वो 20 10 फुल लेंथ टेस्ट हैं, जिसको आप अभी से देना स्टार्ट करिए। और यहाँ पर देखिए फुल लेंथ टेस्ट आपको सारे दिखाई दे रहे हैं, मॉक टेस्ट है सारे। ये मॉक टेस्ट में आपको बिल्कुल जैसा एग्जाम जैसा एनवायरनमेंट होता है वो आपको फील आने वाला है यहाँ पे। तो आईसीआरए का ये जो टेस्ट है testbook के ऐप पे है, लिंक डिस्क्रिप्शन में पड़ी है, आप गूगल प्ले से जाके स्टोर कर सकते हैं। वहां पर आपको जाकर के ये testbook पास जो है इस तरीके से परचेज करना है, ठीक है। यहां पर आपको ये 399 का मिल रहा है, लेकिन यहां पर अप्लाई कूपन, जैसे अप्लाई कूपन में जाएंगे आपको एक Coupon Code लगाना है जिससे आपको यहां पे डिस्काउंट मिल जाएगा। जो 399 वाला है यहां पर आप पैक पास P A C P A S S, जैसे ही आप ये Coupon Code लगाएंगे आपको ये जो डिस्काउंट है बिना स्पेस के, स्पेस नहीं लिखना है, बिना स्पेस के लगाना है, कैपिटल में लगाना है, आपको ये मिल जाएगा 360 रुपए में और आपके सारे टेस्ट ओपन हो जाएंगे। 480 एग्जाम, सिर्फ आईसीआरए और डीएसएसबी या एयरफोर्स या एसएससी के नहीं, सारे एग्जाम ओपन हो जाएंगे सिर्फ 360 रुपए एक साल के लिए, 1 ईयर के लिए। तो भैया ये गोल्डन अपॉर्चुनिटी यार मेरे पास होती तो मैं कभी नहीं छोड़ता। तो गाइस जितने भी नए बच्चे हैं उन लोगों को ये testbook पास में जाकर के ये Coupon Code लगा करके एनरोल करना पड़ेगा, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं, आगे हमारे पास नेक्स्ट क्या आता है।
स्वच्छ सर्वेक्षण में पांचवी बार लगातार भारत का सबसे स्वच्छ शहर घोषित किया गया, लगातार पांचवी बार भाई साहब। तो यहाँ पर जो हमारे <laughs> सर इसका प्रीवियस ईयर पेपर, बिल्कुल सारे प्रीवियस ईयर पेपर के साथ साथ सब कुछ यहाँ पे आपको मिलेगा, लेकिन Coupon Code पैक पास लगाइए और इनरोल कर जाइए। एक एग्जाम एनवायरनमेंट आपको फील आएगा, बिना ये टेस्ट सीरीज लगा करके आपको फील ही नहीं आएगा कि आप टेस्ट दे रहे हैं। इंदौर जितने लोग बोले उन बच्चों का जवाब यहाँ पे सही। अगला क्वेश्चन क्या है? बैडमिंटन फेडरेशन ने लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड किसको दिया है? पुलेला गोपीचंद। आपके सामने लिए हुए नाम बताते चलिए। <laughs> भैया क्या हो गया, थक गए क्या यार? अभी डेढ़ घंटे हुए उतने में थक गए। वाह भाई वाह, यही प्यार यही सम्मान है। <clears throat> हुनर हाट का जो है वो रजत पदक किसने को, कौन सा मंत्रालय देगा? हुनर हाट जो कि हमारा सूरत में लगा था, कहां कौन देगा? दीपिका पादुकोण के पापा हैं अर्चना। यहां जनता बोले सही जवाब होना चाहिए ministry of minority affairs, ministry of minority affairs is right answer. जो हमारा सिक्स, छठवां ब्रिक्स फिल्म है, इसमें सर्वश्रेष्ठ अभिनेता किसको दिया गया है? लूरिया मुराद है, धनुष है, लारा बोडरिनी है या यान हान है? यान हान, नाम बहुत अच्छा, यान हान। Dhanush is right answer, Dhanush यहां पे बिल्कुल सही जवाब है। नवंबर 2021 में गोवा अंतरराष्ट्रीय फिल्म में गोल्डन पीकॉक अवार्ड किसने जीता है? गोल्डन पीकॉक अवार्ड कौन से फिल्म ने जीता है? आपके सामने ऑप्शन लिखे हुए, रिंग वंडरिंग है, the sun of me never sets है, एना है, असुरन है। गोल्डन पीकॉक अवार्ड बाबू, फिर से ये एग्जाम में आया वो क्वेश्चन। नवंबर से Current Affairs बहुत इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। तो यहाँ पर जनता बोल रही है सर रिंग वंडरिंग, जितने लोग यहाँ पर रिंग वंडरिंग बोल रहे हैं जवाब सही है। अबे तुम्हारी फेवरेट वेब सीरीज नहीं पूछी गई थी, गोल्डन पीकॉक अवार्ड पूछा गया था। तो सही जवाब क्या है? रिंग वंडरिंग। अगला क्वेश्चन क्या है? असम वैभव। जैसे ही Current Affairs मैंने पढ़ाना शुरू किया, देखिएगा लोगों का, लोगों के जवाब सही होना देखिएगा कैसे शुरू होंगे। दिसंबर 2021 वो दिन था 13 दिसंबर का, जब Current Affairs एसएससी के लिए testbook ने चालू किए, और यहां से लोगों का परफॉर्मेंस देखिएगा केवल। रोज सुबह 6 बजे Current Affairs की क्लास होती है, जहां पर डिटेल में एमसीक्यूज के साथ हम डिस्कस करते हैं एसएससी रेलवे और डिफेंस पुलिस के Current Affairs इंपॉर्टेंट। रतन टाटा यहां पर बिल्कुल सही जवाब है। अगला क्वेश्चन है, मिस ट्रांस ग्लोबल 2021 जीतने वाली पहली महिला कौन बनी? मजमथा जोगथी, श्रुति सितारा है, त्रिशु आनंद है, नसुल इल ऋतु है। जनता ने जवाब देना शुरू कर दिया कि सर सही जवाब होना चाहिए, मुझे लग रहा है सही जवाब क्या होना चाहिए। बिल्कुल आगे बढ़ते चलते Shruti Sitara is right answer, Shruti Sitara बिल्कुल सही है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, यहां पर किस भारतीय गणितज्ञ को सिप्रियन फोरस पुरस्कार दिया गया है? सिप्रियन फॉइस प्राइज। पांडे साहब है, श्रीवास्तव पाठक साहब है, रविंद्र जयकुमार है। <laughs> पीडीएफ मिलेगा, टिक के बैटिंग करोगे, अंत में टेलीग्राम का लिंक दूंगा जहां पे पीडीएफ मिलने वाला है। <laughs> जनता यहाँ पे बोली है सर सही जवाब बने निखिल श्रीवास्तव। निखिल श्रीवास्तव यहाँ पर हमारे क्या बने हैं? बिल्कुल अमेरिकी ऐसे गणितज्ञ है जिन्होंने ये प्राइज जीता हुआ है। रामानुजम प्राइज मैथमेटिक्स के लिए किसने जीता है? नीतू सिन्हा, मनीष सिंह है, नीना गुप्ता है, रीना अग्रवाल है। <clears throat> नीना गुप्ता, नीना जी ने जीता हुआ है। चलिए आगे चलते हैं। इनमें से कलिंगा लिटरेसी अवार्ड पिछले बार पूछा गया क्वेश्चन है, पिछली बार प्रीवियस ईयर में पूछा गया क्वेश्चन, बताइए क्या होना चाहिए? रश्मि बंसल है, टिंकल खन्ना, दिव्या दत्ता या किश्वर देसाई है? बेटा बिल्कुल आपका रेजोल्यूशन दिक्कत है, दिव्या दत्ता, कलिंग साहित्य पुरस्कार दिव्या दत्ता को दिया गया। मिस यूनिवर्स का ताज किसको पहनाया गया? भाई साहब ले हलवा क्वेश्चन। तो यहाँ पर हमारे इंडिया की है, नाम बता दीजिए, चंडीगढ़ की रहने वाली है, नहीं पता, नहीं जानते, नहीं जानते, बताइए। Harnaaz Sandhu is right answer. अगला क्वेश्चन क्या है? यहाँ पर किस देश को सर्वोच्च नगदग पेलजी खारलो अवार्ड दिया गया है? नगदग पेलजी खारला अवार्ड भूटान का सबसे सर्वश्रेष्ठ अवार्ड है। अब तो बता दो, हैं, भूटान की गवर्नमेंट देती है बेटा, बहुत शानदार अवार्ड है। अब सर मोदी जी बहुत देर से जवाब नहीं आया है, हम मोदी जी की तरफ जाएँगे, बहुत देर हो गए, मोदी जी को कुछ नहीं दिया, दो मोदी जी को भाई, दो मोदी जी को पहनाओ इनको टोपी, है ना। अगला क्वेश्चन है टोपी, अरे यार देखो कई लोग जो है ना बुरा मान जाए, मोदी जी को टोपी पहनाई गई थी सही में इस दिन। यहाँ पे, यहाँ पे आपको बताना है कि नेशनल एनर्जी कंजर्वेशन अवार्ड ये किसको दिया गया है? हैदराबाद इंटरनेशनल एयरपोर्ट, राजीव गांधी है, चेन्नई है या श्री गुरु है? बताइए बेटा। देखो Current Affairs यहां से आ चुके जो हम पढ़ाना शुरू किए थे। जीएमआर, कैप्टन मॉर्गन बोला सर जीएमआर होना चाहिए। <laughs> खालुआ क्वेश्चन। अनिल प्रकाश, अनिल प्रकाश जोशी जी और विद्या मोहन को मदर टेरेसा मेमोरियल अवार्ड किस क्षेत्र में दिया गया? अनिल प्रकाश जी को, प्रकाश थे, विद्युत मोहन और रिधिमा पांडे जी को। किस क्षेत्र में आते हैं ये? मदर टेरेसा क्या काम करती थी? बोलिए। पॉलिटिक्स, पॉलिटिक्स यहां पे जनता बोलिए, सही जवाब होना चाहिए सोशल, ऑब्वियस सी बात है भाई। हर दिन जीतो लैपटॉप प्रतियोगिता का आज अंतिम दिन है। अगर आप बैंकिंग एसएससी रेलवे एग्जाम की तैयारी करने की सोच रहे हैं, testbook सेलेक्ट पे जाइए, वही ऐप जो आपने अभी डाउनलोड की थी उसी में आपको अगर एनरोल करते हैं testbook सेलेक्ट में, यहां पे आपको coaching मिल रही है, अलग-अलग coaching है, इसमें आपको अलग-अलग लेनी पड़ेगी। पंकज सी Coupon Code लगाइए और आप क्या बन सकते हैं, लैपटॉप जीतने के अधिकार। इतने सारे फीचर के साथ ये बैच आता है। ये देखिए, ये देखिए, ये देखिए, ये देखिए, सब कुछ मिल रहा है भाई। पैक पास Coupon Code याद है ना, ये testbook हमारे पास के लिए मॉक टेस्ट ओपन करने के लिए पैक पास। गाइस दबा के यहाँ पे आज आप लोगों को टेस्ट लगाने हैं, एक हफ्ते बचे हुए, दबा के टेस्ट लगाइए तभी एग्जाम में परफॉर्म कर पाओगे, जिनका भी आईसीआर का एग्जाम है। Coupon Code लगा लेना पैक पास, PAC PAS, रोज कम से कम दो दो का टेस्ट लगाइए, बहुत मजा आएगा टेस्ट लगाने में, एग्जाम को फील करोगे। <clears throat> विहान क्या बोले सर बताओ ना, पूछो ना बेटा, क्या पूछना चाहते हो? यहां पे बताना बिहार विभूति हो चुका है, बिहार विभूति के नाम से किसको सम्मानित किया गया बताओ। <clears throat> रोहित कुमार, बहुत बढ़िया। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। <clears throat> फोटो पत्रकारिता में रामनाथ गोयनका पुरस्कार किसको दिया गया है? जल्दी से। रामनाथ गोयनका पुरस्कार। रमन है, श्रुति मरामू है, जिसाने तारीफ है, उजैरा फरहीन है। वाह भाई वाह, एक हजार लाइक होने वाले हैं। लतीफ साहब को गोयनका, रामनाथ गोयनका किसमें दिया जाता है? पत्रकारिता का श्रेणी में। रामनाथ गोयनका, सुमित नहीं, रामनाथ गोयनका पुरस्कार लतीफ जी को दिया गया है। अगला क्वेश्चन है, स्कोच का सिल्वर प्राइज किसको दिया गया है? स्कोच का सिल्वर प्राइज बिहार, मध्य प्रदेश, तमिलनाडु, दिल्ली। <clears throat> सर अब ना बताऊंगा, बताओ पे पूछो ना, हम तुम्हारे कमेंट के लिए देख रहे हैं बार बार। Delhi, Delhi is right answer. अगला क्वेश्चन है, यहाँ पे गोल्डन ग्लोब्स का सर्वश्रेष्ठ ड्रामा फिल्म कौन जीता है? Piano, bright star, power of dog, क्या होना चाहिए बताओ यार, हम नहीं ऑप्शन पढ़ेंगे अब। टेलीग्राम लिंक देंगे, सुशांता देंगे, टिक के बैटिंग करो दस बजे, दस बजे देंगे टेलीग्राम का लिंक, टिक के बैटिंग करो पहले अभी। पावर ऑफ डॉग। बारहवां भारत रत्न अवार्ड शांति पुरस्कार जो कि हमारे हरसली को दिया गया, किसने दिया है? ठाकरे साहब ने, अमित शाह ने, देवेंद्र फडणवीस या भगत सिंह कोश्यारी ने? सर पुणे में लॉकडाउन लगने वाला है, आईसीआरए पोस्टपोन, कौन करे लॉकडाउन लगने वाला है? ना लॉकडाउन लगेगा, अब कहीं लॉकडाउन नहीं लगेगा पुणे उणे में ना, कौन बोल दिया तुमसे? सही जवाब है हमारा क्या यहाँ पे Bhagat Singh Koshyari is right answer, Bhagat Singh Koshyari is correct. Dubai का अंतरराष्ट्रीय लोक कला महोत्सव किसने स्वर्ण पदक जीता है? सुमित भाले हैं, चित्रा विश्वेश्वरन है, गीता कपूर है, वैभवी मर्चेंट है। कोई एग्जाम पोस्टपोन्ड होने वाला नहीं है। दुबई में हमारे आ, किसको लावनी डांस करने वाले थे, तो भैया यहां पर जो लोग भी सुमित भाले बोल रहे हैं उनका जवाब सही है। लावनी डांसर है सुमित भाले। सभी लोगों का जवाब सही होने लगा। फीफा का सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी कौन बना है? ये देखिए आप लोगों ने दिसंबर जनवरी में सब किया हुआ है, देखिएगा कितने क्वेश्चन तुम लोगों के सही हो रहे हैं। ये Current Affairs टेलीग्राम पर मिलेगा बेटा दुबे जी, टेलीग्राम पर मिलेगा, अभी लिंक दूंगा, लेकिन पहले टिक के बैटिंग करो। बन रहे ना क्वेश्चन। सुबह छह बजे वाली क्लास का जो है मामला मिल रहा है ना, पोलैंड के रॉबर्ट लेवांडोव्स्की को मिला हुआ है, पोलैंड के छह बजे क्लास का फायदा मिल रहा है कि नहीं मिल रहा है भाई साहब? अगला क्वेश्चन देखो, यहां पर एसोसिएशन वर्किंग के लिए जो आर्या मूवी के लिए मिला हुआ किसको मिला है? बताते चलो, बताते चलो भाई, ऐसे नहीं चलेगा।
सुष्मिता सेन, सुष्मिता सेन सही जवाब है। इनमें से किसको सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंधन के लिए चुना गया? सुभाष चंद्र बोस में आपदा प्रबंधन के लिए कौन है? कौशिक सौरभ है, विनोद शर्मा है, सतीश चंद्र है या कमला रॉय है? जवाब दो भैया। अभी तक एक हज़ार लाइक में कुछ चालीस बच्चों की कमी है, जो लोगों ने लाइक नहीं ठोका है, हम ही ने नहीं ठोका है। कंप्यूटर जी ठोक दो हमारा लाइक। हाँ हो गया। जनता बोली है सर सही जवाब आना चाहिए विनोद शर्मा। विनोद शर्मा सुभाष चंद्र बोस पिछली बार पूछा गया था, तो इस बार ही पूछा जाएगा Vinod Sharma. ICC men's cricketer of the year, ODI emerging player है, है ना, और रिजवान टी ट्वेंटी, ठीक है, Rizwan T twenty, ODI Babar Azam, emerging player Milan साहब है, रिजवान टी ट्वेंटी, ठीक है। कुल कितने व्यक्तियों को पद्म पुरस्कार इस बार दिया गया है? पद्म पुरस्कार कितने? 128, 18, 4 या 34? सभी को जवाब देना है। पद्म पुरस्कार सभी को मालूम है ना? चलिए जनता यहाँ पर बोल रही है कि सर हमारे जो पद्म विभूषण अवार्ड है, पद्म भूषण अवार्ड कितने भी पद्म है, 128 लोगों को ये हमारा दिया गया है। कितने लोगों को? 128 लोगों को पद्म विभूषण अवार्ड दिया गया है। याद रखिएगा, एग्जाम में प्रश्न यहाँ से पूछेंगे तो पूरी की पूरी लिस्ट हमारे एक वीडियो में पड़ी हुई है, वो आपको अलग से देखना पड़ेगा। आपको ये याद करके जाना है, यहाँ से क्वेश्चन आएगा जरूर जरूर आएगा। अब मेरे एक वीडियो में मेरे पूरा का पूरा लिस्ट पड़ी हुई है, आप उसको जरूर देख के जाइएगा, नहीं तो भैया दिक्कत हो जाएगी। समझ रहे हैं भाई? समझ रहे हो कि नहीं? सभी को सभी ये पूरा मत देख के जाना है। जनवरी में हमारे उत्कृष्टता के लिए भाई देखो यहाँ पे होमवर्क है छोटा सा, अब यहाँ पे सबका नाम डिस्कस नहीं कर सकते गाइस, आपको ये पूरा का पूरा देखना पड़ेगा, याद जरूर आएगा ये क्वेश्चन। यहाँ पे मैं आप लोगों के ऊपर छोड़ रहा हूं, जरूर आएगा। ये एक चीज आपको करके जानी पड़ेगी भाई, अलग से, अलग से करके जाना, नहीं तो बेटा धोखा खा जाओगे, धोखा खा जाओगे। करोगे ना भाई? कितने लोग प्रॉमिस कर रहे हैं यार, प्रॉमिस करो। यहाँ पे आओ, मेरे हाथ पे हथेली सबको मारना है, सभी लोगों को इस हाथ पे प्रॉमिस करना है। मारो मेरे हाथ पे, मैं रुका हूं थोड़ी देर तक। जितने लोग प्रॉमिस कर रहे हैं सर ये सब नाम याद करके जाएंगे, कौन किससे जुड़ा हुआ है। चलो यहाँ पे नितेश ने बोला सर हम करके जाएंगे, हाथ पे मारो सभी लोग, प्रॉमिस करो, याद रखना, भूलना मत वादा, सभी लोगों को हाथ पे प्रॉमिस करना है। <clears throat> ठीक है चलो प्रॉमिस हो गया, जो वादा किया वो निभाना पड़ेगा। आगे बढ़ते हैं तो भैया यहाँ पे उत्कृष्टता के लिए हमारा जो विशिष्ट सेवा मेडल दिया गया है नीरज चोपड़ा को, उसका नाम क्या है? विशिष्ट सेवा मेडल है, परम विशिष्ट है, शौर्य चक्र है, पद्म विभूषण है। तो गाइस सभी ने यहाँ पर टिक कर दिया कि सर सही जवाब होना चाहिए, बिल्कुल पद्म परम विशिष्ट सेवा मेडल नीरज चोपड़ा जी को दिया गया है, उन्होंने जो सत्तासी दशमलव आठ पांच मीटर पे भाला फेंका था उसके लिए।
यहाँ पे हमारे इंडिया की तरफ से ऑस्कर में, एकेडमी अवार्ड ऑस्कर को ही बोलते हैं, कौन सी फिल्म जा रही है? जय भीम है, मराकर है या कर्णम है, या एक और दो दोनों को भेज रहा है? जाओ बेटा कोई ना कोई तो जीत के आना। जनता बोले सर ये ऊपर वाले को दोनों को टिक करिए, ये दोनों बेटा जा रही है, बोथ वन एंड टू है ना, ऑस्कर में दोनों है, मराकर भी है जय भीम भी है। ठीक है बाबू। <clears throat> टाइगर की संख्या को बढ़ाने के लिए सत्यमंगल टाइगर रिजर्व को टी एक्स टू प्राइस दिया जा रहा है। बताना है ये आपके कौन से राज्य में? केरल, आंध्र प्रदेश, कर्नाटक, तमिलनाडु। जनता क्या बोल रही है? जनता यहां पर बोल रही है सर इसका जो सही जवाब है यह है तमिलनाडु। तमिलनाडु में ये हमारा टी एक्स टू प्राइस जो है हमारे टाइगर्स की बढ़ती आबादी के लिए दिया जा रहा है। राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग द्वारा आयोजित प्रथम पुरस्कार प्राप्त करने वाली हमारे कौन है? सीडर मदर है, हिसाब की किताब है, नटखट है या स्ट्रीट स्टूडेंट है? गाइज सभी प्रश्न कराए हुए हैं, छह बजे जो रोज कराए हुए हैं वही है। देखो अभी तुम्हारे साथ जो यहाँ पे रेगुलर आते हैं उनका जवाब सही होगा। देखना जितने बच्चे रेगुलर आते हैं जैसे सोनाली, बगीसा, विमल, विहान, ये सब रेगुलर आते हैं, देख लीजिए। और अनन्या, सभी लोग बोले सर स्ट्रीट स्टूडेंट होना चाहिए। देख रहे हो क्यों ऐसा सुदीप हो रहा है? क्योंकि रेगुलर आते हैं ये लोग, और जो लोग रेगुलर नहीं आते वो गलत कर देंगे। एथलीट ऑफ द ईयर के से सम्मानित कौन है? हमारे हॉकी टीम के ये गोलकीपर है और इनको अपने प्रदर्शन के लिए जनवरी में एथलीट ऑफ द ईयर घोषित किया गया है। सी पी आर श्रीजेश है, मनप्रीत सिंह है, हार्दिक सिंह है या लकड़वाला लाकड़ा है, वीरेंद्र लाकड़ा। तो यहां पर जनता ने बोला कि सर पी आर श्रीजेश की तरफ चलते हैं, नंबर मिल जाएगा, मजे करेंगे हम दोनों लोग। अगला क्वेश्चन है, डायलन थॉमस पुरस्कार की सूची में आप किसका नाम देखेंगे? निधि जाक एरिया ऐप है, नित्यपोलन मृणाल है, लुसिफर एस्टिन है, जेक ड्रूल है। भैया भैया डायल थॉमस प्राइज किसको दिया गया है? केकरा के दियल गई बाबू। तो देखिए फायदा हो रहा है, फायदा हो रहा है, छह बजे वाली क्लास का बड़ा फायदा हो रहा है। निधि जाक और एरिया ऐप, यहां पर निधि जाक जितने लोग बोल रहे हैं उन लोगों का जवाब सही है। क्यों बोल रहे हैं? क्योंकि ये रेगुलर बेसिस पे छह बजे रिवीजन कर रहे थे। गणतंत्र दिवस में सर्वश्रेष्ठ झांकी का अवार्ड, बेटा प्रश्न आ सकता है, हरियाणा, राजस्थान, यूपी और उत्तराखंड, किसी एक को अगर देना होगा तो मैं किसको दूंगा? तो भैया यहां पर चुनाव होने, जहां पे गवर्नमेंट को बना जिताना है वहीं पर तो दिया जाएगा। तो जनता बोले सर सही जवाब होना चाहिए यूपी। उत्तर प्रदेश वाले जितने लोग हैं वो मुस्कुरा भी रहे हैं क्योंकि उनका जवाब बिल्कुल सही है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं यूपी के बाद। हमारे यहां पर सार्वजनिक क्षेत्र के पब्लिक सेक्टर एंटिटी कैटेगरी में हमारे जो आईसीआईएआई का अवार्ड है किसको दिया गया? भैया रट्टा मरवाया था, सभी लोग यहां पे कमेंट नहीं करेगा, ऑप्शन नहीं, नाम पूरा कमेंट करना है, है ना। फायदा हो रहा है ना गुरुकुल, फायदा हो रहा है कि नहीं हो रहा रेगुलर आने से? फर्जना, शिवानी, गणेश, जितने भी लोग सुबह सुबह आते हैं पांच सौ लोग, फायदा हो रहा है कि नहीं हो रहा है? दवाई असर कर रही है कि नहीं? कि मोदी जी वाली दवाई है, कड़वी तो है और असर भी नहीं हो रहा है। दवाई कड़वी है लेकिन असर भी हो रहा है। RailTel is right answer.
ठीक है, रेल टेल सही जवाब है। In in an ideal world ये किसने लिखा है उपन्यास? कुणाल बासु है, अमिताभ घोष है, पंकज कपूर है, कृणाल देशमुख है, सरोज घोष है। क्या होना चाहिए? यहां पे जनता बोल रही है सर <laughs> जो सही जवाब है वह कुणाल बासु। कुणाल बासु, अरे कंप्यूटर जी बोल रहे हैं कि भैया बुक एंड ऑथर पे पहुंच गए हम लोग। भैया तालियां, तालियां भैया। छह हम लोग जो है वो दो घंटे में इंपॉर्टेंट पर्सनालिटी निपटा दिए, हम लोगों ने अवार्ड्स निपटा दिए। भाई साहब तुम लोगों के लिए तालियां। अब हम लोग पहुंच गए फेमस बुक एंड ऑथर में, तालियां बजाओ सभी लोग। जितने लोग यहां पर रिकॉर्डेड फॉर्म में भी पहुंच गए कमेंट करके मुझे बताएंगे कि सर हम यहां तक पहुंच गए किताबों तक। सभी लोग तालियां बजा के अपना खुद का अभिनंदन करेंगे। सभी लोग यहाँ पे तालियां बजाएंगे। PDF मिलेगा बेटा, अभी मैं दस बजे आपको टेलीग्राम का लिंक दूंगा वहां पे। <clears throat> चलिए अगला पहला क्वेश्चन है, Hindi civilization, the great Hindu civilization किसने लिखा है? पढ़ते जाइए। द ग्रेट हिंदू सिविलाइजेशन किसने लिखा है? <clears throat> पवन कुमार वर्मा जी ने, पवन कुमार वर्मा जी ने लिखा हुआ है। अगला क्वेश्चन क्या है यहां पर? How the earth got its beauty किसने लिखा है? How the earth got its beauty, option आपके सामने लिखे हैं। सुधा मूर्ति, ठीक है, onion can get the leaf वाला भी किताब इनके थी, और Sudha Murty house the beauty, ठीक है, Sudha Murty, beauty Murthy, beauty Murthy, beauty Murthy हो गया। राम राव किसने लिखा है? राम राव किताब किसने लिखी है? बताते चलो। राम राव जो है किताब किसने लिखी है? Jaideep Hardikar, Jaideep Hardikar is right answer. Jaideep, Ram भगवान की जय हो, जयदीप हर्डीकर, खत्म। बालाकोट एयर स्ट्राइक मनन भट्ट ने लिखी है, यहां पे तो जल्दी से आ गया है। मनन भट्ट, मन कर रहा था कि भट्ट भट्ट आवाज आए पाकिस्तान में, जब उन्होंने पुलवामा में जो चीप हरकत की थी तो भट्ट भट्ट आवाज आई थी बालाकोट में, तो मनन भट्ट हो गया, खत्म। कपिल शर्मा की कहानी द कपिल शर्मा स्टोरी किसने लिखी है? अरविंद अडिगा, अमिताभ घोष <laughs> मिस्त्री साहब है, सुमित बसु है, आनंद नीलकंठन है।
अमिताभ घोष, अमिताभा घोष है, अमिताभा है, हम्म, अमिताभा घोष। बैटल बीट किसने लिखी है? बैटल बीट नामक किताब किसने लिखी है? विश्राम बेडेकर, बेडेकर साहब ने। एड्रेस बुक किसने लिखी है? एड्रेस बुक, एड्रेस बुक किसने लिखी है? विहान, विमल, देवनारायण। एड्रेस बुक, ताली बजवा दी है मैं। अबे थाली चम्मच थोड़ी ना बजवाएं, ताली बजवाएं। तो भैया ये लिखा है रितु मेनन ने, ठीक है ना। तो एड्रेस बुक रितु मेनन ने लिखा है, रितु मेनन ने, रितु मेनन ने लिखा है, ठीक। Address book. Mission domination unfinished quest, mission domination unfinished quick quit जो है किसने लिखा है? बोरिया, कुसाण, अनूप, दोनों में मिलकर लिखा है, एक दो एक तीन ने लिखा है। क्या होना चाहिए? जिंदगी। तो भैया यहाँ पर मिशन जो है ये लिखा हुआ है, ये क्रिकेट के ऊपर कहानी है डोमिनेशन, ये बोथ वन एंड टू ये दोनों लिखा है, बोरिया मजूमदार और सरकार, ये दोनों लिखा हुआ है। दोनों ये हमारे रेडियो के कमेंट्रेटर हैं पुराने और लिखते भी किताबें। ये एक लघु कहानी है, ऋषभ पंत, रोहित शर्मा, चेतेश्वर पुजारा, इन सबके ऊपर की बातें हैं ये लिखी हुई यहाँ पे। अगला क्वेश्चन बनाते हैं, know your right and claim them, अपने अधिकार जानो और उसको क्लेम करो। किसने लिखा है? हिंट दे तुम लोग को, हिंट दे एक छोटी सी। ये ब्रैड पिट की बीबी है, है ना, ये ब्रैड पिट की बीबी है और काफी बढ़िया तरीके से इन्होंने एक्टिंग में तहलका मचाया हुआ है। एंजेला जॉली, एंजेला जॉली जनता बोलिए सर, एंजेला जॉली के ऊपर टिक करिए, ब्रैड पिट की ये बीबी है। आगे चलते हैं, बैक टू द रूट्स नामक किताब किसने लिखी है? Back to the roots. Shreyan बेटा पार्ले जी पढ़ाई कर लो, ब्रेकफास्ट हुआ कि नहीं, किससे पूछ रहा पता नहीं है। जनता बोले सर सही जवाब होना चाहिए तन, तन्मय भाटिया। तन्मय भाटिया ने बैक टू द रूट्स नामक किताब लिखी है, तन्मय भाटिया। यार मजा नहीं आ रहा है क्या यार, साथ छोड़ते जा रहे हो तुम लोग, हम लोग 600 से 400 पे आ गए, साथ छोड़ते जा रहे हो तुम लोग, कैसे काम चलेगा? अकेले पढ़ेंगे क्या? साथी बन के रहना ना भाई। तुम लोगों ने बोला था कि सर हम साथ साथ हैं, है कि नहीं साथ साथ? भाटिया साहब चलिए तो यहाँ पे जनता बोले सर सही जवाब है human rights and terrorism in India, human rights and terrorism in India ये किताब किसने प्रकाशित की? सुब्रमण्यम स्वामी है, सीताराम येचुरी है, दिनेश त्रिवेदी है, सुभाषिस चक्रवर्ती है, सुब्रत बख्शी है। क्या होना चाहिए दोस्तों? यहाँ जनता बोल रही है सर टेररिज्म इन इंडिया नामक किताब जिन्होंने लिखी है उनका नाम है सुब्रमण्यम स्वामी। समझ रहे हो कि नहीं? ये बीजेपी के नेता हैं और कटाक्ष करते रहते हैं अलग अलग तरीके से। 400 डेज आने वाली किताब है, आने वाली किताब, हाफ गर्लफ्रेंड हो गया, फाइव पॉइंट सम्मन हो गया, है ना, ये सब किताबें इन्होंने लिखी है। टू स्टेट्स हो गया, तो ये सब भैया चेतन साहब की किताब है, चेतन भगत आईआईटीएन है, किताब लिखने का शौक लग गया था और ये अब यूथ के जो है ये आइकन बन चुके हैं। तो Chetan Bhagat is right answer. अगला क्वेश्चन क्या है? फ्रैक्चर्ड हिमालय, बताइए किसने लिखी है फ्रैक्चर्ड हिमालय? जिंदगी कैसन है पहेली हाय। प्रश्नों के जल्दी माध्यम से हम आज के छह महीने के प्रश्नों का Current Affairs का रिवीजन कर रहे हैं और उम्मीद करते हैं कि आप लोग जो है सारे के सारे बच्चे इसको लगा करके अपने आप को और मजबूत और स्ट्रांग बनाएंगे। दो घंटे हो चुके हैं, हम लोगों ने तीन टॉपिक अपने लगभग समाप्त कर दिए हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निरुपमा राव ने फ्रैक्चर्ड हिमालय को लिखा हुआ है। अगला क्वेश्चन है my life in full, work family and under future, किसने लिख दी है? भाई ये बहुत शक्तिशाली लेडी है, इन्होंने बहुत बड़ी बड़ी उपाधियां हासिल की हैं। क्या होना चाहिए? माय लाइफ इन फुल, भैया ये पेप्सिको की चेयरमैन रह चुके, पूरे वर्ल्ड पेप्सिको की, ग्लोबल पेप्सिको की चेयरमैन इंदिरा नूई, ये कोई नूई सा, साहिबा है, बहुत शक्तिशाली लेडी है। अगला क्वेश्चन है chronicles from the land of happiest people on earth नामक किताब किसने लिखी? चेनुआ अम्बे है, वोले सोयिंका है, क्रिस अंबानी है या अबानी है या मोइजुब हफौज है। बहुत बढ़िया। जनता बोल रही है कि सर इस प्रश्न के बारे में अगर आप बोलेंगे तो हम टिक करेंगे वोले सोयिंका। तो that was a chronicle from the earth of the happiest people on the earth, ये वोले सोयिंका ने इस किताब को लिख करके हम सभी के लिए एक बढ़िया काम किया। uh, नई किताब है, that was the actually I am at them a memoir, इसका विमोचन किसने किया है? गुलजार साहब ने किया है, है ना, गुलजार साहब is right answer. Actually actually I met them, star in my sky, star in my sky कितने लिखी है? दिव्या दत्त है, आपके सामने ऑप्शन लिखे, बताइए। ब्रेकफास्ट हो गया सर? हाँ मेरा तो हो गया ब्रेकफास्ट।
दाल भात चोखा खाए हैं। दिव्या दत्ता, समझ? दिव्या दत्ता किस, कौन सा बेटा देखोगे? Star in my sky, Divya Dutta ने लिखी हुई किताब है, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। Sir Syed Ahmad Khan, region religion and nation, ये हमारे अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के संस्थापक के तौर पे जाने जाते हैं। किताब किसने लिखी है? दीपा। सैफी किदवई, सैफी किदवई ने ये सर सैयद अहमद खान के ऊपर किताब लिखी हुई है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। उपन्यास द प्रोमिसेस हेतु फ्रिक्शन के लिए 2021 का हमारे फ्रिक्शन बुकर प्राइज किसने जीता है? That was the Anuk Arudpragasam है, डेमन गुगलट है, पेट्रोसिया लकवुड है या मेरियन हंसल है। सर क्या पूछ रहे हैं जरा देख लीजिएगा। यार मैंने बोला था कि कल इंटरनेट का बूस्टर पैक दिलवा लेना और यहाँ पर क्वेश्चन का जवाब बस देते जाना, एग्जाम में अगर नंबर चाहिए तो। विमल बोला था ना, तो गाइज यहाँ पे बनाना है क्वेश्चन, थोड़ा सा उड़ान भरो सब लोग, उड़ान भरो यार, उड़ान देखो ऐसे नहीं आनी चाहिए, दो घंटे तो अभी हुए हैं, उड़ान नीचे आ रही है, लेके चलो यार फिर से तुम्हारे हाथ में इस उड़ान को ऊपर लेके जाना। सही जवाब है यहाँ पे डेमल गुलगुट ने, गुलगुट, गुलगुट ने ये हमारा उपन्यास द प्रॉमिस के लिए ये अवार्ड जीता है, बुकर का फ्रिक्शन प्राइज। अगला क्वेश्चन है the sage with horns, the sage with two horn and usual tale from the mythology, ये किताब किसने लिखी है? अरुंधति राय, अनीता नायर है, सुधा मूर्ति है, अंजुम हसन है या अनुराधा भट्टाचार्य है। तो जनता यहां पर जवाब दे रही है कि सर सही उत्तर होना चाहिए। यहां पर आपने देखा था ब्यूटी वाला किताब तो सुधा मूर्ति ने लिखी थी, तो यहां पे सही जवाब हो जाएगा फिर से हमारे the sage with two horns, ये भी सुधा मूर्ति जी ने लिख दी है। दोनों किताबें सुधा मूर्ति जी की यहां पर हो गई, दो दो किताबें नवंबर की किताब में आ चुके हैं। सनराइज ओवर अयोध्या बहुत इंपॉर्टेंट किताब है, आ सकती है। तो यहां पर है विक्रम सेठ, कपिल सिब्बल है, सलमान खुर्शीद है या कमलनाथ है। सनराइज ओवर अयोध्या, तो जनता ने जवाब देना शुरू कर दिया है कि सर इस प्रश्न का जो जवाब है वो होना चाहिए सलमान खुर्शीद, सनराइज ओवर अयोध्या, ये सही जवाब है। पहले उपन्यास लाल सलाम को लिख करके इन्होंने बता दिया कि हम पढ़े लिखे हैं, है ना, हमारे ऊपर शक मत करना। जंपा लाहिरी है, अरुंधति राय है, निर्मला सीतारमण है या स्मृति जुबिन ईरानी है। तो यहाँ पे अंकित बोले सर स्मृति ईरानी को बोलिए, आगे बढ़ते हैं, है ना। स्मृति ईरानी सही जवाब है। हमारे women and child welfare ministry, महिला और बाल विकास मंत्रालय इनके पास है, अमेठी से जीत के आई थी। आत्मकथा है रिजॉल्ड, रिजॉल्ड जो आत्मकथा है ये किसने लिखी है? कोफी अन्नन, बान की मून है, त्याग है या हमारे नेने मारिया अन्नन है। <clears throat> रिजॉल्ड बताइए जल्दी से, रिजॉल्ड।
बान की मून, अरे यार यार तुम लोग तो खतरनाक हो गया। Cooking to save your life, बेटा अगर जिंदा रहना तो खाना बनाना सीख लो बाबू, नहीं तो भूखे रहोगे। जनता बोलेगी सर ये वही है क्या जिनको नोबेल प्राइज मिला था इकोनॉमिक्स का? तो भैया हो सकता वही हो। अभिजीत बनर्जी, जनता बोल रही है बिल्कुल सही है अभिजीत बनर्जी, आगे बढ़ो रुको नहीं। एट होम द यूनिवर्स, ये किताब किसने लिखी है? चंद्रिमा शाह, जयदीप कुमार, बालकृष्णा माथुर हैं, गौरव मुंजाल हैं। क्या लग रहा है यहाँ पे? एट होम द यूनिवर्स, जनता बोल रही है कि sir Balakrishna, Balakrishna Mathur is right answer. Guys दिसंबर में आ जाते हैं। दिसंबर में किताब का नाम है principle and practice of oncology. Cancer की जो स्टडी होती है उसको ऑन्कोलॉजी है। इसको डॉक्टर अमल कटकी और उसके लोगों ने लिखा हुआ है। इसका विमोचन किसने किया है? डॉक्टर अमल कटकी की किताब कौन सी है? The principle and practice of oncology. ये किताब का विमोचन किसने किया है? आपके सामने इतने सारे ऑप्शन है, बताइए क्या होना चाहिए। जनता बोली है सर इसका सही जवाब होना चाहिए। मुझे भी लग रहा था कि जगदीश मुखी जो असम के गवर्नर है उन्होंने इसका इनॉग्रेशन किया है, अमल कटकी की किताब प्रिंसिपल एंड प्रैक्टिस का। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। यहाँ पे वेंकैया नायडू ने राज कपूर की किताब का the mind the master at work का जो है विमोचन किया। इसको लिखा किसने है? दिनयार पटेल, राहुल रवेल, प्रभात कुमार या गौतम चिंतामणि। दिसंबर में प्रवेश हो चुका है हमारा। दिसंबर, जनवरी, फरवरी बेटा दो ही बाकी हैं। <clears throat> टिक के बैटिंग करना भाई साहब, रुक के नहीं, रुक के नहीं। यहाँ पर राहुल रवेल जितने लोग बोल रहे हैं जवाब उनका सही हो रहा है। गाइस अगर साढ़े तीन सौ के नीचे आंकड़ा गया तो क्लास को यार कंटिन्यू नहीं कर पाएंगे, ध्यान रखिएगा। इसीलिए मैं बोल रहा हूं थोड़ा सा टिक के बैटिंग करो थोड़ी देर के लिए, टिक के बैटिंग करो यार, पहले बोल रहा हूं टिक के बैटिंग करो सभी लोग। ये हो गया था ना, राहुल रवेल हो गया था। India ancient legacy, India ancient legacy किसने लिखी है? जनता यहाँ पे बोल रही है, जितने लोग बोल रहे हैं सर सही उत्तर होना चाहिए हमारे रेखा जी, रेखा चौधरी जितने लोग बोल रहे हैं जवाब उनका सही है। Rekha Chaudhary is correct answer. आ गया, अगला क्वेश्चन बनाते हैं। <clears throat> Gajapati, the king without freedom, इसको किंगडम, इसको जो है नवीन पटनायक जी ने इनॉग्रेट किया था। अब आपको बताना है कि इस किताब के लेखक कौन है। अरविंद अडिगा है, देवे देवदत्त पटनायक है, अमृत गुप्ता है या अशोक बल है। <clears throat> बिल्कुल Ashok Bal is the right answer. Ashok के ऊपर बल देना है सभी को, मिल जाएगा। द मॉन्क किसने लिखी है? The monk who transferred Uttar Pradesh, Yogi ji के ऊपर किताब है, योगी जी द मॉन्क।
शांतनु गुप्ता, योगी जी के ऊपर लिखे हैं। शांतनु गुप्ता ने ये किताब लिखा है, रतन टाटा की बायोग्राफी। सब ये क्वेश्चन बनने चाहिए, सब सुबेरे कराए हुए हैं, है ना पूजा, विहान, इरफान साहब, ये सब कराए हुए हैं। तो जवाब क्या होना चाहिए? जनता बोले इसका सही जवाब होना चाहिए Thomas Matthew. Thomas Matthew is right answer. Thomas Matthew जितने लोग बोल रहे हैं जवाब उनका सही है। अगला क्वेश्चन क्या है? ऑपरेशन खात्मा किताब किसने लिखी है? ऑपरेशन खात्मा जो है वो किताब किसने लिखी है? जनता बोले इसका सही जवाब होना चाहिए, दोनों ने मिलकर लिखी है ये किताब। <laughs> The little book of India celebrating 75 year of independence किताब किसने लिखी है? सुखवीर प्रसाद, अनुकृति उपाध्याय, राहुल रवेल, रस्किन बॉन्ड। जल्दी बताइए क्या होना चाहिए? The little book of India, Ruskin Bond, James Bond नहीं, रस्किन बॉन्ड आने वाली किताब है, जनवरी में आ चुके हैं। द ट्रिलियन ड्रीम्स किताब को किसने लिखा है? डॉक्टर रेखा चौधरी, तुनिन एस सिन्हा, सुभाष चंद्र गर्ग है, जयंत घोषाल है। क्या होना चाहिए दोस्तों? हम लोगों ने दो घंटे कंप्लीट कर लिया, आप सभी को बधाई हो, दो घंटे से ज्यादा का क्लास हो चुका है अभी तक। सही जवाब है Subhash Chandra Garg is right answer. Ten trillion हमारी जो इकोनॉमी है उसको यहां पर किया है। यहाँ पे द इमॉर्टल किंग राव किसने लिखा है? इमॉर्टल किंग राव। मैं अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है, दो घंटे तक आप टिप के बैटिंग कर चुके हैं या आप अभी नए जुड़े हैं तो वीडियो को लाइक करके थम्सअप बना के मुझे संबोधित कर सकते हैं। Vehdi Vara, Vehdi Vara is right answer. Vehdi Vara यहाँ पे सही जवाब है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। फरवरी 2022 में गोल्डन बॉय नीरज चोपड़ा के ऊपर कहानी कौन लिखने का फैसला किए? फरवरी में आ चुके बेटा, <laughs> एक और अध्याय का समाप्त होने वाला है। छह महीने के Current Affairs में एक और अध्याय की समाप्ति सर करने वाले हैं, बताइए क्या होना चाहिए? <laughs> Navdeep Singh Gill is right answer. Navdeep Singh Gill जितने लोग बोल रहे हैं जवाब उनका सही बैठ रहा है। फियरलेस गवर्नेंस किताब किसने लिखी है? वी राणा, री नारायण स्वामी, स्वाति चतुर्वेदी है, पी चिदम्बरम है, किरण बेदी है। फियरलेस गवर्नेंस, भैया डर ही नहीं था इनके मन में, भैया पीएम साहब की गाड़ी भी रोक ली थी, बेटा कागज दिखाओ तब जाने देंगे। तो वो थी हमारे देश की पहली महिला आईपीएस किरण बेदी जी। किरण बेदी यहाँ पे जितने लोग बोले जवाब सही है। ब्रूज्ड पासपोर्ट किताब को लिख करके किसने तहलका मचा दिया? <laughs> भैया लो, खत्म किताबों का कारोबार। भैया थाली बजा दो। <laughs> मोदी जी की फोटो लगी है, गवर्नमेंट स्कीम पे हम लोग आ चुके हैं, गवर्नमेंट स्कीम्स के ऊपर आ चुके हैं। जितने लोग यहाँ पे टिक करके बैटिंग कर चुके हैं, जरा एक बार यहाँ पे मुझे संबोधित करेंगे। रिकॉर्डेड फॉर्म में भी जो लोग वीडियो देख रहे होंगे मुझे वीडियो में बताएंगे सर हम यहाँ तक पहुंच गए, ये तुम्हारे अचीवमेंट है, ये हम लोग पहुंच चुके हैं। अपॉइंटेड अपॉइंटमेंट के बाद, इंपॉर्टेंट पर्सनालिटीज के बाद हमने डिफेंस एक्सरसाइज की, हमने अवार्ड्स किए, हमने बुक एंड ऑथर निपटा दिए। संबोधित करिए, थाली बजा दो सब लोग, थाली बजा दो भैया, मोदी जी थाली बजा, <laughs> मोदी जी आ गए, थाली बजा दो। हैं <laughs> ड्रम बजा रही है अनन्या, बहुत बढ़िया। <clears throat> आदित्य बोला कब चालू हुआ? बेटा टेलीग्राम पे तो जुड़े नहीं हो, टेलीग्राम पे तो जुड़े नहीं हो तो कहां से पता चलेगा बेटा। लिंक देते देते थक गए हैं, बुलाते बुलाते भैया आ जाओ प्रभु आ जाओ, क्लास शुरू हो गई है। टेलीग्राम पर हमारे PDF और लिंक पाने के लिए आप जुड़ सकते हैं, जैसा मैंने बोला था टेलीग्राम का लिंक देने वाला हूं। तो जितने बच्चे अभी तक नहीं जुड़े प्लीज आप सभी लोग जुड़ जाएंगे, और जो लोग रिकॉर्डेड फॉर्म में देख रहे हैं अभी चैट को खोल करके यहाँ पे जुड़ सकते हैं, ठीक है। सब्सक्राइबर मोड, जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को, प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर ले। तो मैंने यहाँ पर आपको टेलीग्राम का लिंक दे दिया है, यहीं पे आपको PDF मिलने वाली है, ठीक है। ये देखिए कमेंट में आपको दिख रही होगी, मैं कमेंट कर रहा हूं यहाँ पे अभी। चला जाए भाई आगे, गुलू हो गया बेटा, देखो लिंक आ गई तुम्हारी, thank <laughs> दिव्या बोलिए। तो भैया देखिए सबसे पहले हम लोगों ने क्या पढ़ा, इंपॉर्टेंट अपॉइंटमेंट निपटा दिए। दूसरे नंबर पे हम लोगों ने इंपॉर्टेंट पर्सन पढ़ा था। दूसरे नंबर पे हम लोगों ने पढ़ा था डिफेंस एक्सरसाइज निपटा दी। तीसरे नंबर पे हम लोगों ने पढ़ा था अवार्ड एंड फंक्शन निपटा दिए। चौथे नंबर पे हमने पढ़ा बुक एंड ऑथर निपटा दिए। पांचवा टॉपिक और आज का अंतिम, मुस्कुरा रहे मोदी जी गवर्नमेंट स्कीम के साथ। तो भैया आगाज करते हैं इसका। चलिए तो आगाज किया जाता है। पहला क्वेश्चन आपके सामने है, युवा मामले और खेल मंत्रालय के युवा विभाग 131 अक्टूबर 2021 में राष्ट्रव्यापी सुरक्षा कार्यक्रम का शुरुआत कहां पर किया गया? हरिद्वार, लखनऊ, बनारस या प्रयागराज? लिंक कहां से हो? ये क्या देखो, हमारा कमेंट देखो, पंकज चौबे का कमेंट देखो, सुशांता कॉपी करो, टेलीग्राम में जाके पेस्ट करो। प्रयागराज, ठीक है। कहां से स्वच्छता से अभियान की शुरुआत हुई? National clean India programme Prayagraj से।
मिशन हंड्रेड डेज किसको काबू में लाने के लिए किया गया? मिशन हंड्रेड डेज किसको काबू में लाने के लिए किया गया प्रयास है? मलेरिया, टीबी है, स्वाइन फ्लू है, डेंगू है, कोविड नाइनटीन है। <clears throat> यार ये तो यार देखना पड़ेगा। चेतन भगत आई थिंक उत्तराखंड के लगते हैं, बट पता नहीं मेरे को। कोविड नाइनटीन पर्यटक गांव परियोजना किसने शुरू की है? टूरिस्ट विलेज प्रोजेक्ट किसने शुरू किया है? जम्मू कश्मीर, ठीक है, जे एंड के। अगला क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री wifi access network interference PM वानी किस किसने शुरू किया है? कहां शुरू किया गया? महाराष्ट्र, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, राजस्थान, सिक्किम। आंध्र प्रदेश, ठीक है। मेरा घर मेरे नाम योजना की शुरुआत कहां की गई? पंजाब, हरियाणा, राजस्थान, तमिलनाडु। मेरा घर मेरे नाम, जनता बोली है सर मेरा घर मेरे नाम परियोजना की शुरुआत बिल्कुल सही है, पंजाब ने की है, मेरा घर मेरे नाम। अगला क्वेश्चन क्या है? अमृत 2.0, यहां पर हमारे जो आ, बोल सकते हैं शहरी रिनोवेशन है, अर्बन ट्रांसफॉर्मेशन है, Amrit Atal mission for renovation and urban transformation किस साल तक ये हमारा हो जाएगा रिनोवेशन? मेरा घर मेरे गांव पंजाब, 25 से 26 <laughs> टारगेट मोदी जी का लंबा है। त्रिपुरा के मुख्यमंत्री विप्लव कुमार ने ऑक्सीजन पार्क बनाया है, कहां पर? ऑक्सीजन पार्क आपके सामने ऑप्शन लिखे हुए हैं। ऑक्सीजन पार्क <clears throat> अगरतला, ठीक है, अगरतला में इसकी शुरुआत की गई है। आपको बताना है स्वच्छ भारत मिशन किस वर्ष तक जारी रखने की मंजूरी दी है? स्वच्छ भारत मिशन 2 अक्टूबर से हमारा 2014 से चालू है, कब तक चलता रहेगा? हमें तो लगता है हमेशा चलना चाहिए भाई, सफाई तो बहुत जरूरी है। क्यों नितेश, विभा, भाई सफाई जरूरी है। अब मोदी जी बोले या राहुल गांधी बोले, सफाई तो अपने आसपास रखनी चाहिए, ये तो 50 तरीके की बीमारियां होती हैं। 25 से 26, समझ रहे हो कि नहीं? 25 से 26 इज राइट आंसर। पूनम समझ रहे हो कि नहीं? है मिहाब। अगला क्वेश्चन है, महंगाई भत्ते 3% से बढ़ा करके कितना कर दिया गया है? 28, 25, 32, 31 या 34? किसने? केंद्र सरकार ने।
देखो भैया भाई केंद्र सरकार में जाओगे तो भैया पैसा भी बढ़ रहा है। बोला सर पैसा बढ़े चाहे ना बढ़े, नौकरी मिल जाए पहले, पैसा बाद में देखेंगे। जनता बोले सर इकतीस, थर्टी वन परसेंट बढ़ाया गया है। अगला क्वेश्चन है, आपको बताना है नरेंद्र मोदी जी ने आत्मनिर्भर अभियान की शुरुआत, है ना, आत्मनिर्भर <laughs> अभियान की शुरुआत जो है वो कहाँ से की थी? गुजरात, तमिलनाडु, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, असम। आत्मनिर्भर स्वस्थ भारत योजना, प्रधानमंत्री आत्मनिर्भर स्वस्थ भारत योजना यूपी, <coughs> यूपी से की थी। अपने आप भैया ध्यान रखो, ये बोला है मोदी जी ने। हमारे ऊपर जिम्मेदारी नहीं है, हम ही तुम्हारे को सब करवाए का, हमारा काम है चुनाव में जाकर के वादा करना। ये नेताओं का काम है, मोदी जी का नहीं, सबका काम है। जाएँगे ऐसे चुनाव आ जाएगा, पहुँच जाएँगे कानपुर में, लखनऊ में, है ना, तो अमृतसर में पहुँच के भाषण देंगे, ये कर देंगे, वो कर देंगे, फलाना। फिर चुनाव खत्म, चलो अगला चुनाव कहाँ पे, अगला चुनाव इधर है गुजरात में, चलो उधर उधर टेंट लगाओ, यहाँ का काम हो गया, अब वहाँ के लोगों को बनाते हैं, वहाँ बना देंगे। अब कहाँ चलना है, अब चलो जम्मू कश्मीर में, जम्मू कश्मीर में राष्ट्रपति शासन हटने वाला, चलो उधर चलो, सब लोग बोरिया बिस्तर बांधो, सब चलते हैं, वहाँ काम तमाम हो गया, चलो बेटा अब तमिलनाडु चलते। भैया यही चल रहा है, तारीख पे तारीख, तारीख पे तारीख, तारीख पे तारीख, कभी नहीं मिलता है हमको तो मिलना चाहिए। चलिए खैर कोई बात नहीं, यूपी इज राइट आंसर। अभी टेंट वहीं गड़ा हुआ है, अभी जो भी होगा यही यूपी में आएगा, वहीं टेंट गड़ा है। दस मार्च के बाद तंबू खड़ेगा, कहा भूल गए, पाँच साल तक क्या हो रहा है यूपी में, फिर याद आएगा जब दो हज़ार चौबीस आएगा, चलो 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 चलो, फिर दो हज़ार चौबीस का चुनाव है, लगाओ तंबू यहाँ पे। गजब का बम्बू किए हम लोगों को। उड़ान टू कहाँ से शुरुआत, किसने जारी किया उड़ान टू? देखो यहाँ पे रश्मि पांडे जी बोले ये कांग्रेसी है, भैया हम राहुल गांधी को भी कटघरे में ले लेते हैं, मोदी जी को। हम भैया सिंपल चीज है, हम पॉलिटिक्स में विश्वास नहीं रखते हैं, क्योंकि बहुत यार माथे पे लिखा तो है नहीं कुछ यार हमारे, है ना, तो इसलिए लिखा है क्या कुछ, हम यार विश्वास नहीं करते किसी की बातों में। बताइए। ज्योतिरादित्य सिंधिया, उड़े देश का आम नागरिक, उड़े देश का आम नागरिक, ठीक है। अब बताना है आपको संभव भारत जो नेशनल अवेयरनेस स्कीम है, इसको किसने शुरू किया है? हमको जो अच्छा लगता है उसकी अच्छा अच्छाई बताते हैं, जो बुरा लगता है उसको हम बुराई बताते हैं, चाहे मोदी जी हो, चाहे राहुल गांधी हो, चाहे नवीन पटनायक हो, चाहे नीतीश कुमार हो, जो अच्छा काम करता है उनके अच्छे कामों की चर्चा भी करते हैं, और जो खराब चीज होती है यार उसको बताना यार जनता का कर्तव्य है, नहीं तो लोग बोलेंगे अंधे हो क्या, दिखाई नहीं देता कि गवर्नमेंट क्या कर रही है, अंधे हो क्या, तुम ही लोग बोलोगे अंधे है क्या सर, आपको दिखाई नहीं देता है एम्प्लॉयमेंट रेट कहां पे जा रहा है, महँगाई कहां पे जा रही है, अंधे तो है नहीं भाई। <clears throat> Micro small and medium enterprises ने संभव स्कीम की शुरुआत की है, नारायण राणे जी के पास ये स्कीम है। अगला क्वेश्चन बनाते हैं, यहां पर ईडब्ल्यूएस इकोनॉमिकल वीकर सेक्शन के लिए हमारे किसने एक आवास योजना की शुरुआत की है, इकोनॉमिकल वीकर सेक्शन के लिए?
हाँ। भावनगर सही है इरफान तुम्हारा, बिल्कुल सही है, गलती नहीं है। <clears throat> यहाँ पे आपको बताना मुख्यमंत्री युवा संबल योजना ये हमारे किसके तहत गुजारी गई थी? राजस्थान, गुजरात, हरियाणा, मध्य प्रदेश, पंजाब। राजस्थान, ठीक है, राजस्थान में इसकी शुरुआत हुई थी। धर्मेंद्र प्रधान ने एक हमारे भाषा संगम मोबाइल ऐप लॉन्च किया है। ये कितनी हमारे भाषाओं को इसमें आप पढ़ सकते हैं? भाषा संगम ऐप, चौदह भाषाएं हैं, दस है, अट्ठारह है, बाईस है या छब्बीस है? बाईस लैंग्वेज, सारी कॉन्स्टिट्यूशनल लैंग्वेज आप इसमें देख सकते हैं। हर घर दस्तक की शुरुआत किस टीके के लिए की जा रही है? लगवाया टीका दोनों लगे, पोलियो का, मलेरिया का, कोविड का या कैंसर ड्रग? तो भैया सबसे पूछ रहे हैं, भैया लगवा लिए टीका, लगवाए, चलो नहीं लगवाए तो एक बार और लगवाओ। कोविड नाइनटीन एक हर घर दस्तक, यहाँ पे अच्छा काम किया, वैक्सीन बहुत जल्दी हमारे देश वालों को मिली है, बहुत तेजी से मिली है, बहुत बढ़िया काम था यहाँ पे। तो यहाँ पे आपको बताना है कि किस राज्य में ग्रामीण क्षेत्रों के नल के पानी कनेक्शन का प्रावधान अट्ठारह हजार पचासी करोड़ रुपए की सात सौ पैंतीस पेयजल आपूर्ति परियोजना को मंजूरी दी गई है, बताइए। देंगे भाई, देंगे भाई, ये लो। <clears throat> यूपी, उत्तर प्रदेश में, ठीक है ना, उत्तर प्रदेश में बहुत सारी योजनाएं लागू हुई थी जिसमें हमारे सात सौ पैंतीस ड्रिंकिंग वाटर सप्लाई अप्रूव किया गया है अठारह सौ बयासी करोड़ के साथ। <laughs> केंद्र सरकार ने, आईबी ने अनुसंधान और विश्लेषण विंग रॉ के सचिव का कार्यकाल कितने साल तक बढ़ा दिया? तो रॉ के सचिव का कार्यकाल जो है दो साल के लिए बढ़ाया गया। हमारे यहाँ पर फील्ड हॉकी खिलाड़ी वंदना कटियार ने ओलंपिक में हैट्रिक बनाने वाली पहली महिला बन गई थी। इन्हें किस वर्ष में champions trophy player of the tournament का खिताब दिया गया, बताइए। तो बेटा यहाँ पर खिताब दिया गया था इनको 2018 में, 2018 इज राइट आंसर। गाइज यहाँ पे हम लोगों ने स्पोर्ट्स की खबरों के ऊपर आ चुके हैं कंप्यूटर, जिस वक्त स्पोर्ट्स की खबरें यहाँ पे डिस्कस कर रहे हैं। भारतीय star PV Sindhu has secured bronze medal in Tokyo. इन्होंने किसको हराया था? यहाँ पे इन्होंने किसको हरा करके टोक्यो में मेडल इनको मिला था? ताई जे सिंह को, बिंग हिंग जाओ को, नजोमी आकुहारा को, एनजिंग यांग को, सुन जिंग ह्यूंग को। यहाँ जनता बोलेगी सर इन्होंने टोक्यो ओलंपिक में कांस्य पदक प्राप्त किया था ही बिन जियो को हरा करके, हिंग मिंग जियो को हरा करके, और ताइजू को या गोल्ड मेडल मिला था। कौन वक्रोला ने विश्व तीरंदाजी चैंपियनशिप में अंडर 21 रिकवर चैंपियनशिप बनी है? अंडर 20 रिकवर, रिकवर चैंपियनशिप कौन बनी है?
वर्ल्ड आर्चरी हमारे टूर्नामेंट में। तो अंडर ट्वेंटी जो हमारी चैंपियन बनी है, रोकलॉ जगह का नाम है, ये हमारी है कोमलिका बारी, कोमलिका बारी यहाँ पे होना चाहिए। एक सौ इक्यावन रनों से हरा करके, है ना, अगस्त 2021 में इतिहास रच दिया है। पाँच मैचों की श्रृंखला में भारत ने किसको हरा करके इतिहास रचा था? 105 मैचों की सीरीज में किस देश को एक सौ इक्यावन रनों से हराया था? तो गाइस वो था इंग्लैंड। इंग्लैंड को उसी की धरती पर हराया था। टोक्यो ओलंपिक में स्वर्ण पदक विजेता नीरज चोपड़ा के नाम पर किस शहर के आर्मी स्पोर्ट्स इंस्टीट्यूशन का नाम रखा गया है? पुणे। क्या होना चाहिए? पुणे, ठीक है, पुणे का नाम बदल करके रख दिया गया है आर्मी स्पोर्ट्स स्टेडियम का नीरज चोपड़ा स्टेडियम। <laughs> इनमें से आईपीएल खेलने वाला पहला सिंगापुर अंतरराष्ट्रीय क्रिकेटर कौन बना? आईपीएल में इसको जगह खेलने का मौका मिला था, सिंगापुर का खिलाड़ी है, काफी चर्चा में भी था। जनक प्रकाश है, डेविड, टिम डेविड है, प्रवीण है, सेलेडोर विजय कुमार है, अभी दीक्षित है, सिंगापुर का खिलाड़ी, काफी ज्यादा चर्चा में भी था। तो यहाँ पे टिम डेविड की तरफ जा रहे हैं, सभी को पता है टिम डेविड को यह मौका मिला था। यहाँ पे आपको बताना है कि टोक्यो 2022 में हमारे पैरा ओलंपिक का स्पॉन्सर कौन था? पैरा ओलंपिक टीम में जो लोग गए थे उसका स्पॉन्सर कौन था? पेप्सी था, थम्स अप था, Sprite, seven up, Mountain Dew. डर के आगे जीत है। जनता बोले सर सही उत्तर होना चाहिए Thums Up taste the thunder. इनको यहाँ पे पैरालंपिक को स्पॉन्सर किया, चौबीसवां स्थान लेकर के आए थे उन्नीस मेडल के साथ। अगला क्वेश्चन है, चौबीस अगस्त में शुरू होने वाली टोक्यो ओलंपिक में प्रतिनिधित्व करने वाले चौवन एथलीट ने कितने खेलों की प्रतिस्पर्धा में भाग लिया? कितने तरीके के हमारे इवेंट में उन्होंने पार्टिसिपेट किया था? पांच, सात, नौ, ग्यारह या तेरह? नौ प्रतियोगिताओं में उन्होंने उन्नीस मेडल जीते, चौबीसवां स्थान हासिल किया और अभी तक टोटल लाइफ टाइम मेडल थे बारह, उससे कहीं ज्यादा एक ही टूर्नामेंट में जीत लिए। सैयद शाहिद हाकिम जिनका निधन हुआ है, ये कौन से खेल से संबंधित है? Cricket, badminton, hockey, football, baseball. क्या होना चाहिए? सर के क्वेश्चन पे ध्यान देंगे। सैयद हासिद हकीम ने जिनका निधन हुआ, ये कौन से खेल से संबंधित है? पीडीएफ बेटा ये टेलीग्राम चैनल पर मिलेगी, ये देखिए मैंने यहाँ पर लिंक आपको दे दिया है, जो लोग यहाँ पर नए हैं ज्वाइन कर लेंगे एक बार। यहीं पर आपको पीडीएफ मिलेगी शाम तक, शाम तक मिलेगी, ठीक है। शाम को रिवीजन करोगे अब। Football is right answer. W B A welterweight खिताब बरकरार रखा है किसने? येरो डेनिस उगास, सान पोर्टर है, टेरेस क्रॉफोर्ड है, मिकी गार्जिया है, जेसी वारगाज है।
यार Dennis Ugas is right answer, यार योर डेनिस उगास सही जवाब है। अगला क्वेश्चन है, मानद अध्यक्ष के रूप में एसोसिएशन ऑफ फुटबॉल कोच में कौन शामिल हुए? संजय राउत, आदित्य ठाकरे, शरद पवार, नारायण राणे या रोहित राजेंद्र पवार? आदित्य ठाकरे जितने लोग बोल रहे हैं यहां पर सही जवाब है। मानद अध्यक्ष बनाए गए हैं, ऑनररी चेयरमैन किसके? इंडियन फुटबॉल कोचेस एसोसिएशन के। यहां पर अंडर 19 पुरुष क्रिकेट वर्ल्ड कप में 2022 के लिए किसने क्वालिफाई किया? कनाडा, यूएई है, पापा न्यू गिनी है या एक दो तीन है, एक दो है, दोनों। बेटा ये मान के चलो कि फरवरी के शुरुआत में 10 तारीख 15 तारीख तक कर लेना, वहां तक पूछा जाएगा। ऑल ये तीनों ने क्वालिफाई किया इस बार। अगला क्वेश्चन है, सोलहवें पैरालंपिक के हमारे उद्घाटन समारोह में झंडा लेकर के कौन चल रही थी पैरालंपिक में? मरियन थागाविल्लू है, टेक चंद्र है, वरुण भाटी है, प्रमोद भगत है, संदीप चौधरी है। कौन है जो झंडा फ्लैग बीरर बना था? Tek Chandra Meena. Tek Chandra Meena is right answer. Tek Chandra लेकर के चल रहे थे, बढ़िया। अगस्त 2021 में भावना पाटिल ने रजत रजत पदक जीता था, वो कौन से? मैंने आपको पूरी लिस्ट दे दी है, आगे <laughs> वो आपको रिवीजन करना है। बताइए क्या होना चाहिए? Shot put, table tennis, discus throw, high jump या बैडमिंटन? तो भैया नाम आपको भावना पाटिल का याद होगा, टेबल टेनिस में इन्होंने तहलका मचाया था, तो टेबल टेबल टेटी खेलती हैं पाटिल साहब। सत्रह वर्षों के शानदार कैरियर का अंत 31 अगस्त 2021 को हुआ है, क्या नाम है उनका? Kevin Pietersen, Dale Steyn, Brett Lee. Then उसके बाद से अगर देखेंगे जेम्स एंडरसन, स्टुअर्ट ब्रॉड। 17 अगस्त को इन्होंने संन्यास की घोषणा की थी, क्या नाम है? Dale Steyn. One of the fastest bowler in the world, Dale Steyn is right answer. Jimmy Anderson ने कहां संन्यास ले लिया? बेटा सीजीएल के लिए तो है ही आपका, सबके लिए यार, छह महीने का Current Affairs जिसमें आता है। बैडमिंटन वर्ग में स्वर्ण पदक किसने जीता है? मनोज सरकार है, प्रमोद भागवत है, मनीष नरवाल है, सुंदर सिंह गुज्जर है, वरुण सिंह भाटी है। तो यहाँ पे जनता बोली सर सही जवाब होना चाहिए Pramod Bhagat. Pramod Bhagat is right answer. Bhagat साहब के ऊपर जितने लोग टिक करेंगे जवाब सही है। डूरंड कप का कौन सा संस्करण चल रहा है? कोलकाता विवेकानंद युवा भारती क्रीड़ांगन में 110वां, 120वां, 130वां, 140वां या 150वां? सही जवाब है 130वां। डूरंड कप का 130वां फुटबॉल से संबंधित। Who has claimed first ever archery para Olympic medal? हमें पैरा ओलंपिक में भी मेडल मिला हुआ, किसने जीता है?
बेटा ज्वाइनिंग पहले तो एग्जाम तो हो जाए, फिर ज्वाइनिंग की बात करेंगे, पहले एग्जाम पे फोकस कर लेते हैं। ज्वाइनिंग इस साल तक होने की उम्मीद है। Harvinder Singh is right answer. Formula one Italian Grand Prix किसने जीती है? Formula one Italian Grand Prix, तो Formula one Italian Grand Prix जिन्होंने जीती है उनका नाम है डेनियल रिकार्डो। डेनियल रिकार्डो जितने लोग बोल रहे हैं उनका रिकॉर्ड बिल्कुल सही चल रहा है। इनमें से ICC player of the month के रूप में किसको चुना गया? प्लेयर ऑफ द मंथ अगस्त, यह नहीं करना है, एग्जाम में नहीं पूछेगा। इनमें से सितंबर में किसने सभी प्रारूपों से संन्यास की घोषणा की है? भैया मैं क्रिकेट नहीं खेलूंगा। जनता बोली है सर मलिंगा जो कि श्रीलंका के हैं, इन्होंने यहां पर देखा कि अपने संन्यास की घोषणा की है। भारतीय क्रिकेटर जिन्होंने टी ट्वेंटी के बाद भारतीय टीम की कप्तानी छोड़ दी थी, घोषणा की है। ये किस भारतीय विराट कोहली ने किस शहर में होने वाले टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के बाद कहा कि मैं कप्तानी छोड़ दूंगा? बताइए किस शहर में हुआ था टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप? ऑस्ट्रेलिया ने जिसको जीता है और डेविड वार्नर जहां के क्या बने प्लेयर ऑफ द टूर्नामेंट, कौन बना है? David Warner. किसने जीता है? ऑस्ट्रेलिया ने। कहां हुआ था? दुबई में। दुबई इज राइट आंसर। खत्म काम। शीतकालीन ओलंपिक में हमारे पैरालंपिक की मेजबानी कौन करेगा? विंटर ओलंपिक, ऑप्शन लिखे हुए बताइए विंटर ओलंपिक की मेजबानी कौन सा देश कर रहा है? तो भैया यहां पे सही जवाब है टोक्यो। अरे टोक्यो नहीं रे, शीतकालीन ओलंपिक है रे, बीजिंग में हो रहा है, बीजिंग चाइना में हो रहा है, फरवरी में स्टार्ट हो गया है। आपको बताना है आईपीएल के बाद कप्तानी छोड़ने का फैसला लिया है किस टीम के फ्रेंचाइजी ने? तो बेटा आईपीएल के बाद फिर कोहली का नाम आता है, है ना, कोहली ने कप्तानी छोड़ने का फैसला किया। आईपीएल कौन जीता था? चेन्नई सुपर किंग्स जीती थी, है ना, याद है कि नहीं? ये भी याद रखना है। ऑरेंज कैप किसको मिला था? पटेल साहब को, हर्षल पटेल को। Orange cap, sorry purple cap Harshal Patel को, ऑरेंज कैप जो है किसको मिला था? अय्यर साहब को नहीं, ऋतुराज गायकवाड़ को पर्पल कैप नहीं, ऑरेंज कैप ऋतुराज गायकवाड़ को, पर्पल कैप हर्षल पटेल को, और इमर्जिंग प्लेयर भी हमारे ऋतुराज गायकवाड़ को मिला था। तो ये सब चीजें याद रखनी है। और चेन्नई ने जीता था कलकत्ता को हरा करके, कलकत्ता को हरा करके चेन्नई ने जीता था। चलिए आगे चलते अगला क्वेश्चन। कतर में दोहा अल मसीनो में एशिया स्नूकर चैंपियनशिप किसने जीती है? भाई साहब आईपीएल में पैसा, ईशान किशन को कितना पैसा मिल रहा है यार, कुछ सोलह सत्रह करोड़ रुपए मिल रहे हैं, हैं? कितना पैसा भैया, आईपीएल में बहुत पैसा यार। क्रिकेट खेलने लगते तो सही था, गलती से एक दो आईपीएल खेल लेते, उसके बाद से जाकर के किसी छोटे मोटे टापू पे घर बसा लेते। दो तीन आईपीएल खेल लो, पंद्रह दशमलव पच्चीस करोड़ मिलेगा हमको भी, है? अब फिर देखो ईशान किशन को भाई साहब अंबानी कहा कि भैया लो पैसा लो, भाई साहब गजब।
Pankaj Advani is right answer. बहुत पैसा है यार आईपीएल में, बहुत पैसा है। <coughs> शतरंज टूर्नामेंट ईएलओ का 25वां आंकड़ा पार, सत्तरवें ग्रांड मास्टर कौन बने? सत्तरवें, सत्तरवें ग्रांड मास्टर है सितंबर 2021 में, बताइए। <clears throat> तो पंकज आडवाणी इसका सही जवाब है। <laughs> हमारे जो दोहा में हो रहा था, यहाँ पे जनता बोले सर सही उत्तर होना चाहिए। यहाँ पर यूपी पुलिस असिस्टेंट का बैच चलाओ, Raja Ritwik is right answer. Raja Ritwik बिल्कुल सही जवाब है। तीरंदाजी में भारत ने कितने स्वर्ण पदक जीते हैं? वॉर्सो पोलैंड में जो टूर्नामेंट हुआ था, पोलैंड की राजधानी वॉर्सो में टूर्नामेंट हुआ था, कितने? 1 2 3 4 5। जनता बोले ऐसा सही उत्तर होना चाहिए। 3 पदक जो है वो जीते हुए हैं। यहां पर जितने लोग 3 पदक बोल रहे हैं उनका जवाब सही है। यहां पर राइडर कप जो है ये हमारा कहां पर हो रहा है? ब्रिटेन में, यूएस में, फ्रांस में, कनाडा में या आयरलैंड में? राइडर कप की बात कर रहे हैं, कहां पर हो रहा है? सभी बच्चों को जवाब देना यहाँ पे। यहाँ पे जनता बोली है सर राइडर कप गोल्फ से संबंधित टूर्नामेंट है, गोल्फ के लिए खेला जाता है और ये हमारे यूएस अमेरिका में हो रहा है। गोल्फ से संबंधित टूर्नामेंट है राइडर कप। अगला क्वेश्चन है, यहाँ पर राष्ट्रीय मुक्केबाजी चैंपियनशिप का 5वां संस्करण किस राज्य में हो रहा है? जम्मू कश्मीर, दिल्ली, उत्तर प्रदेश, हरियाणा या राजस्थान? जनता बोले ऐसा सही उत्तर होना चाहिए, यह हमारे हरियाणा में हो रहा है। राष्ट्रीय एथलीट महिला राष्ट्रीय मुक्केबाजी championship, elite national women's boxing championship हो रहा है यहाँ पे। अंतरराष्ट्रीय हॉकी से संन्यास की घोषणा किसने की है? अंतरराष्ट्रीय अंतरराष्ट्रीय जो हमारे हॉकी टूर्नामेंट की संन्यास की घोषणा किसने की है? रुपिंदर पाल है, श्रीजेश रविचंद्रन है, संदीप सिंह है या राजपाल सिंह है? क्या होना चाहिए दोस्तों सही जवाब? रुपिंदर पाल सिंह यहाँ पर जितने लोग बोल रहे हैं जवाब सही है। आगे चलते अगला क्वेश्चन में आते हैं। अक्टूबर में टेबल टेनिस का कौन सा पदक हिंदुस्तान भारत को मिला है? एशियन टेबल टेनिस में कौन सा पदक मिला है? गोल्ड है, सिल्वर है, ब्रॉन्ज है या इनमें से कोई नहीं, कुछ और ही मिला है वो भी आप बता सकते हैं। कौन सा पदक मिला है इंडिया को? जनता बोलेगी सर ब्रॉन्ज के ऊपर टिक करिए, नंबर मिल जाएगा, bronze is right answer. World women's team chess championship किसने जीता है? World women's team chess championship किसने जीता है? वर्ल्ड में China, Japan, Russia, Philippines. Bharat बेचारा हार गया था। जनता बोले सर रसिया के ऊपर टिक करिए, रसिया ही हमें भारत में चेस में टक्कर ही देता है, तो रसिया यहाँ पे सही जवाब है। डूरंड कप ट्रॉफी ये हमारी किसने जीती है? डूरंड कप फुटबॉल से संबंधित है, किसने जीती?
गोवा एफसी, गोवा एफसी जितने लोग बोल रहे हैं जवाब उनका सही है। अगला क्वेश्चन है, महिला कप भारत 2022 का आधिकारिक शुभांकर क्या है? भारत में जो महिला वर्ल्ड कप होना है 2022 का, उसका शुभांकर कौन सा है? ठीक है, भारत में हो रहा है। ईबा है, स्टेमिक मैकबिन है, अमिक है, बिल अल है या वालिदी है? तो भैया ये तो क्वेश्चन खतरनाक सा हो गया। तो यहाँ पे जनता बोली है कि सर सही जवाब होना चाहिए, जितने बोल रहे हैं कि सर सही जवाब होना चाहिए। हाँ, हमारा ईभा, ईभा की तरफ जितने बच्चे जा रहे हैं उनका जवाब बिल्कुल सही है। तो ईभा is right answer. Indian Premier League का खिताब किस टीम ने जीता है? आईपीएल किसने जीता है? तो भैया देखो यहाँ पर फिर से बता दे रहे हैं, ऑरेंज कैप किसने जीती है? ऑरेंज कैप को जीता है ऋतुराज ने। ऋतुराज ने, ऋतुराज के ऊपर टिक करके आएंगे जो सबसे ज्यादा रन बनाए हैं। इन्हीं को इमर्जिंग प्लेयर भी दिया गया है, इमर्जिंग प्लेयर भी इनको दिया गया है। उसके बाद से आता है कौन सा, हमारे ऋतुराज के बाद पर्पल कैप अगर आ जाएगा तो हर्षल पटेल को, पर्पल कैप हर्षल पटेल को दिया गया है। हर्षल पटेल को पर्पल कैप दिया गया है। अगर आपसे पूछा जाएगा किसने जीता है तो चेन्नई सुपर किंग्स ने। कहां पर हुआ था? दुबई में। किसको हराया था? कलकत्ता नाइट राइडर को हरा करके ये जीता है। चलिए आगे चलते अगला क्वेश्चन है, यहां पर इक्कीसवीं ग्रैंड मास्टर डब्ल्यूजीएम कौन बनी? अच्छा एक बात बताओ, इस बार कौन जीतने वाला है? तुम लोगों ने चेन्नई को पिछली बार जिताया था, इस बार कौन जीतेगा? सब लोग जरा बताओ इस बार कौन जीतेगा, <clears throat> किसकी टीम मजबूत लग रही है? सब लोग अपने अपने बताओ। CSK, Mumbai, sir Delhi, Bombay, RCB, Lucknow. वाह भाई वाह, सीएसके है, Mumbai, CSK, CSK Mumbai, CSK Mumbai यार बहुत जीत चुकी है, किसी दूसरे को भी जिता दो यार, ये कोहली वोली वाले की टीम को भी जिता, जिता दो यार, ये बेचारे बहुत परेशान है कोहली वाली टीम, जितवा दो इनको भी एक तो यार। ये मुंबई और सीएसके यार बहुत जीत चुकी हैं, अब थोड़ा सा कोई नई टीम आनी चाहिए, नई नवेली एकदम आनी। केकेआर, केकेआर के भी तरफ लोग जा रहे हैं, सीएसके ही जीतेगा सर, इनको ही दे दीजिए, धोनी इसमें इनको ही दे दीजिए, नई टीम जितवाओ यार। कोहली अच्छा नहीं है सर, क्या है यार, अच्छा तो खेलता है बेचारा यार, ऐसा मत बोलो यार, ठीक है गलतियां हो जाती हैं। विवाह पूछ रहे सर आईसीएआर में मेरिट कितनी जाएगी? बेटा देखो मेरिट के पीछे मत भागो, जितना क्वेश्चन आता है 80% से ऊपर ही जानी है, जिस हिसाब से आपका जो वो होगा 80%, लेकिन आप पेपर का लेवल कैसा आ जाए, अनएक्सपेक्टेड चीजें इसमें आने वाली हैं, याद रखिएगा। लेकिन हमको जितना आता है उतना अच्छे से करके आओ।
चलिए सीएसके सीएसके के ऊपर ज्यादा जनता जा रही है। चलिए यहाँ पर अगर देखेंगे तो 21वीं ग्रैंड मास्टर जो बनी है उनके नाम है दिव्या देशमुख। इन्होंने पूरे देश में जो है कर दिया है। हमको लग रहा है यार कोई नई टीम जीतनी चाहिए, हमको लग रहा है यार टीम जीतनी चाहिए, वो कोई नई टीम जीते यार, बढ़िया से धमाका कर दे, गर्दा उड़ जाए पूरा, तो थोड़ा सा इंटरेस्ट आईपीएल में बना रहेगा। नहीं तो वही सीएसके, वही सीएसके आ रही है, वही मुंबई इंडियन आ रही है, वही केकेआर है ना, यही टीमें जीत रही हैं बार बार, तो थोड़ा सा इंटरेस्ट आना क्रिएट होना जरूरी है। पंजाब जीत जाए यार, पंजाब जीत जाए हम चाहते हैं, समझ रहे हो? पंजाब सब हिंदुस्तान का तो हिस्सा है, पंजाब को जितवा दो यार। प्रीति जिंटा भी बेटा खुश हो जाएगी, उछल जाएगी एकदम, समझ रहे हो कि नहीं? कौन है रे मिस कॉल मार रहा है? अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। थॉमस कप 2021 इनमें से किसने जीता है? पैसा लगाओ बेटा, पैसा लगाओ, है हमारे पास पैसा, यही सब में पैसा लगाए हम, और कोई काम नहीं रह गया। ए प्रभु, तो थॉमस कप का जो बैडमिंटन से संबंधित ये कप है और इसको इंडोनेशिया ने जीता है। किससे? बैडमिंटन से संबंधित कप है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। इनमें से टी ट्वेंटी क्रिकेट में 400 विकेट लेने वाले खिलाड़ी कौन बन गए हैं? सबसे तेज 400 विकेट, धमाधम धमाधम निपटा दिए सबको। जनता बोले थॉमस कप इंडोनेशिया ने जीता है और यहाँ पर जो बच्चों को क्वेश्चन समझ में आ रहा है, स्पोर्ट्स वाले क्वेश्चन तक पहुंच गए हैं। Rashid Khan is right answer, Khan साहब जवाब बिल्कुल सही है। महिला क्रिकेटर किस वर्ष में राष्ट्रमंडल खेलों में पदार्पण करने वाला है? हमारा जो कॉमनवेल्थ गेम है किसमें हमारा महिला क्रिकेट आने वाला है? भैया भाई साहब तहलका मच जाएगा। तो यहाँ पे जनता बोलेगी सर कॉमनवेल्थ गेम्स जो कि इस बार हमारा कहाँ पे, हमारे यूके में होने वाला है, यहाँ पर 2022 में महिला क्रिकेट कॉमनवेल्थ गेम्स में डेब्यू करने वाला है। इंडिया वाले ला सकते हैं मेडल। नवंबर 2021 में किस टीम ने टी ट्वेंटी का 2021 का पहला खिताब जीत करके सभी को चकित कर दिया? टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप। तो भैया यहाँ पर अगर देखेंगे तो न्यूजीलैंड को फिर से निराशा हाथ लगी फिर से एक बार, लेकिन बहुत अच्छी टीम है और ऑस्ट्रेलिया ने यहाँ पर हराया था। David Warner player of the tournament बने थे। पीडीएफ बेटा वीकेस हमारे टेलीग्राम लिंक पर मिलेगी, टेलीग्राम लिंक है हमारा ये, आपके इस या चैट बॉक्स में दिख रहा होगा, देख लीजिएगा। अक्टूबर 2019 में आईसीसी मेंस ट्रॉफी की मेजबानी कौन सा देश करेगा? पाकिस्तान, वेस्ट इंडीज, ऑस्ट्रेलिया या भारत? आईसीसी मेंस ट्रॉफी 2029 की बात की जा रही है। भाई साहब इतना लंबा प्लानिंग कर लिए भाई, भारत करेगा, भारत को ये मेजबानी दी गई 2029 की, है ना। 17 में यहाँ पर गुआदालाहारा डब्ल्यूटीए फाइनल जो है वो किसने जीता है? डब्ल्यूटीए वर्ल्ड टेनिस एसोसिएशन की तरफ से जो हमारा टूर्नामेंट होता है किसने जीता है? तो यहाँ पर जनता बोलेगी सर सही जवाब होना चाहिए that was the Barbora and Christina. WA का खिताब पहली बार किसने जीता अपने जीवन में? इसके पहले कभी नहीं जीता था। आपके सामने इतनी सारी महिलाओं के नाम है, बताइए। तो डब्ल्यूटीए का जो फाइनल है पहली बार जिन्होंने जीता है।
उनका नाम है Garbine Muguruza. Muguruza is right answer. Syed Mushtaq Ali trophy ये हमारे किस खेल से संबंधित है जिसको तमिलनाडु ने अपने नाम किया? मुश्ताक, सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी जो है ये तमिलनाडु ने जीता है, पहले तो ये आपको याद रखना है। हाँ, मुरगुंजा ने जीता था डब्ल्यूटीए का फाइनल पहली बार अपनी जिंदगी में, और ये क्रिकेट से संबंधित ट्रॉफी है सैयद मुश्ताक अली। अगला क्वेश्चन क्या है? डेविस कप का खिताब सितंबर 2021 में किसने अपने नाम किया? दिसंबर 2021 का डेविस कप का खिताब किसने अपने नाम किया? स्पेन, रूस, पुर्तगाल, पोलैंड। जनता बोलिए सर डेविस कप की अगर बात करेंगे तो ये हमारा किससे संबंधित है? हम्म, डूरंड कप फुटबॉल से, डेविस कप टेनिस से है। तो टेनिस से हमारा संबंधित रसिया ने इस बार जीता है, रसिया ने जीता है बेटा, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, BCCI sports personality of the year. बेटा प्रश्न यहीं से आने वाले हैं बहुत सारे। सिमोना हालेप है, कोको गॉफ है, जोहाना कोंटा है, एमा रादुकानु है। पहली बार ये अवार्ड इनको मिला हुआ है, काफी खुश है यहाँ पे एमा रादुकानु। यूएस ओपन इन्होंने जीता था सितंबर में, इसलिए इनको दे दिया गया एमा रादुकानु को BCCI personality of the year. दिसंबर 2021 में वाइल्ड कार्ड को स्वीकार किया था, wild card entry Australian Open में काफी ज्यादा जो है चर्चा में रहे थे, इनको बाहर कर दिया गया था। जोकोविच, मेदेव है या हमारे जेरो है, एंडी मरे हैं। ऑस्ट्रेलियन ओपन में इनको बाहर किया गया था कोविड प्रोटोकॉल को हटाने के लिए, वो थे हमारे जोवान नोकोविच, और वाइल्ड कार्ड एंट्री हुई थी एंडी मरे की। तो एंडी मरे की वाइल्ड कार्ड एंट्री हुई और नोको जोकोविच ने कोविड प्रोटोकॉल को तोड़ा था, चर्चा में आए थे, और जीता किसने? तो हमारे नडाल ने ऑस्ट्रेलियन ओपन को जीता है। एस्ले बर्टी और नडाल, किसने जीता है? एस्ले बर्टी ने जीता है, यह भी आपको याद रखना है, और नडाल ने जीता है, ठीक है बाबू। नडाल पुरुषों में और बर्टी जो है महिलाओं में जीती है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। तो एंडी मरे के बाद अगला क्वेश्चन है, अंतरराष्ट्रीय सूची में कितने रेफरी को चुना गया है? फीफा के कितने रेफरी चुने गए हैं? सत्रह है, बीस है, बारह है, अट्ठारह है, बताते चलिए। तो यहाँ पे जनता बोलेगी सर सही जवाब होना चाहिए। हाँ बिल्कुल, सोनाली बोले सर इक्कीसवां ग्रैंड स्लैम था नडाल का, बहुत बढ़िया बेटा। यहाँ पे अट्ठारह भारतीय रेफरियों को चुना गया, बहुत बढ़िया, अट्ठारह भारतीय रेफरी, ना बारह ना सत्रह, ये है टोटल अट्ठारह। सैफ अंडर नाइनटीन का जो टूर्नामेंट है, सैफ साउथ एशियन जो हमारे फुटबॉल फेडरेशन है, उसमें भारत को किसने हरा करके जीता है? भारत को हरा के बाबू। <laughs> तो यहाँ पे जनता बोली है सर सही जवाब होना चाहिए, that was Bangladesh, Bangladesh is right answer. अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, छब्बीस तारीख को सवाई मानसिंह स्टेडियम में तमिलनाडु को हरा करके विजय हजारे ट्रॉफी किसने जीती है? विजय हजारे ट्रॉफी जो है वो इनमें से किसने जीती है?
बेटा अंत की तरफ हम लोग पहुंच चुके हैं, काफी नजदीक है अंत के हम लोग। <coughs> बांग्लादेश इज राइट आंसर, जितने लोग बांग्लादेश बोले उनका जवाब सही है, बांग्लादेश सही था। इनमें से विजय हजारे ट्रॉफी जीती हिमाचल प्रदेश ने तमिलनाडु को हरा करके विजय हजारे ट्रॉफी जीती है तमिलनाडु ने। अगला क्वेश्चन है कि आ, हिमाचल प्रदेश जनवरी में सत्तरवें ग्रैंड तिहत्तरवें ग्रैंड मास्टर कौन बने? तो सही जवाब है Bharat Subramaniam is right answer, Bharat Subramaniam यहाँ पे बने। विश्व टेस्ट चैंपियनशिप में भारत का जनवरी में स्थान क्या था? पांचवें पे खिसक गए हम लोग। <clears throat> अंतरराष्ट्रीय सैयद मोदी टूर्नामेंट किसने जीता है जनवरी में? सैयद मोदी टूर्नामेंट किसने जीता है? अंत के नजदीक पहुंच चुके हैं हम लोग, दस क्वेश्चन और बाकी हैं। पीवी सिंधु में लखनऊ में यह बैडमिंटन टूर्नामेंट होता है, सैयद मोदी टूर्नामेंट। दस फरवरी को रणजी ट्रॉफी कितने चरणों में होगी? रणजी ट्रॉफी कितने चरणों में होगी दस फरवरी को? एक, दो, तीन या चार? दो चरणों में होगी, ठीक है ना, दो चरणों में सैयद मोदी टूर्नामेंट आपका होने वाला है। चलिए, बीजिंग ओलंपिक में कौन रिले लेके जाने वाला है? यार ये नाम आप लोग याद कर लीजिएगा। लेह में आइस हॉकी टूर्नामेंट फरवरी में किसने जीता है? लेह में आइस हॉकी टूर्नामेंट किसने जीता है फरवरी में? दुलारे राशन, घर पर राशन, दुआरे राशन किसने शुरू किया होगा? दुआरे राशन स्कीम किसने शुरू की है? West Bengal is right answer, ठीक है, वेस्ट बंगाल यहां पे सही जवाब। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना कौन से कौन से साल तक चलेगी? प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना किस साल तक जारी रहेगी? बाईस, तेईस, चौबीस, पच्चीस, इसी साल तक, 2022 तक। अगला क्वेश्चन है, हरियाणा में आदर्श ग्राम की शुरुआत किसने की है? आदर्श ग्राम योजना की मोदी, अमित शाह, मनसुख मंडाविया, रामनाथ कोविंद जी। तो भैया ये हमारे देश के राष्ट्रपति साहब जी ने इसकी शुरुआत की है, Ramnath Kovind is right answer. नवंबर 2021 में किस राज्य ने अपनी राज्य बाल नीति की शुरुआत की है? राज्य बाल नीति की शुरुआत किसने की है? पांच क्वेश्चन और बचे बेटा, पांच क्वेश्चन यहाँ पे आपको जवाब देना है। राज्य बाल नीति की शुरुआत किसने की है?
चलिए दोस्तों, सही जवाब क्या है? तो यहाँ पर सही जवाब है बिल्कुल राज्य बाल नीति की शुरुआत की तेलंगाना ने, बिल्कुल सही है। केंद्रीय मंत्रिमंडल ने प्रधानमंत्री अन्य कल्याण योजना पीएमजीकेवाई की कितने महीनों की मंजूरी दी है? आपके सामने ऑप्शन लिखे हैं। श्रेष्ठ का फुल फॉर्म क्या होगा? श्रेष्ठ का फुल फॉर्म आपके सामने दिया, श्रेष्ठ का फुल फॉर्म बताना है आपको अभी को। श्रेष्ठ का फुल फॉर्म हो गया ना भाई, खत्म ही है, बस पांच क्वेश्चन बाकी है। Scheme for residential education for student in high school and target areas, ये है फुल फॉर्म। अगला क्वेश्चन, अंतिम पड़ाव पे पहुंच चुके हम लोग, अंतिम पड़ाव। प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना के लिए कितना पैसा आवंटित किया गया है? प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना बताइए जल्दी से, क्या होना चाहिए? तिरानवे हजार अड़सठ करोड़। अगला क्वेश्चन क्या है? सहाय योजना की शुरुआत कहां पे की गई है? सहाय योजना एमपी, छत्तीसगढ़, झारखंड, वेस्ट बंगाल। सहाय योजना की शुरुआत की बात कर रहे हैं sir, Jharkhand. Jharkhand is right answer. अगला क्वेश्चन क्या है? प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना कितने महीने तक बढ़ा दिया गया है? मार्च 22, अक्टूबर, ये तो बेटा और आगे तक बढ़ा दिया गया है, मार्च 2022 तक, और उसके आगे और भी बढ़ाया गया। अगला क्वेश्चन क्या है? स्पोर्ट्स पॉलिसी मसौदा कमेटी किसने बनाई है? स्पोर्ट्स पॉलिसी हमारी जो मसौदा कमेटी किसने बनाई है? तो कई लोग यहाँ पर स्पोर्ट्स मिनिस्ट्री की तरफ जाएंगे, जबकि जवाब हो जाएगा गलत। एयर स्पोर्ट्स पॉलिसी जो है ये बनाई है मिनिस्ट्री ऑफ सिविल एविएशन ने, ठीक है, मिनिस्ट्री ऑफ सिविल एविएशन। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, क्या अगला क्वेश्चन यहाँ पे आपको बताना है, smart city and aquarium towards action and research कार्यक्रम की शुरुआत किसने की? चले गाइस, तो भैया 300 से ज्यादा प्रश्नों को डिस्कस किया जा चुका है अभी, है ना। तो सही जवाब है हरदीप पुरी साहब जी की ministry of housing and urban affairs, इसका बिल्कुल सही है। 300 से ज्यादा प्रश्नों को 6 महीने के Current Affairs के साथ हमने यहाँ पे डिस्कस किया है। पीएम डिवाइन योजना नॉर्थ ईस्ट के डेवलपमेंट के लिए किया जा रहा, हमारे कितने करोड़ रुपए आवंटित किए गए? हजार, पंद्रह सौ, दो हजार या पच्चीस सौ?
दो क्वेश्चन और बाकी हैं, तो यहाँ पे सही जवाब है 1500, 1500 इज राइट आंसर। तो अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। वेस्ट टू वेल्थ मिशन की शुरुआत किसके लिए की गई है? वेस्ट टू वेल्थ, वेस्ट को वेल्थ में बदलना है। इंदौर में हमने बायो सीएनजी प्लांट लगा लिया है, बताइए क्या होना चाहिए? तो यहाँ पे जनता बोली है ये हमारे स्वच्छता सारथी मिशन के तहत, जिसको आगे तीन साल के लिए और बढ़ा दिया गया है। आज की क्लास का अंतिम प्रश्न जो आप सभी लोगों को जवाब देना है, यहाँ पे आपको बताना है इंद्रधनुष फोर, जो कि हमारे यहाँ पर मनसुख मांडविया जी ने इसकी शुरुआत वापस से की है फरवरी 2022 में। इसका पहला वर्जन कब आया था? तो हमारा जो है इंद्रधनुष इंटेंसिफाइड मिशन नंबर फोर की शुरुआत की जा रही है फरवरी 2022 में। बच्चों के टीकाकरण और महिलाओं के, प्रेग्नेंट महिलाओं के टीकाकरण से संबंधित ये स्कीम है। क्या होना चाहिए? जनता बोली गया है इसका सही जवाब होना चाहिए 2017 में इस स्कीम को लॉन्च किया गया था, इंटेंसिफाइड मिशन इंद्रधनुष। तो गाइज अगर आपने यहां पर, जैसे कि मैंने बताया कि अगर आप यहां पर लेना चाहते हो हमारा testbook पास, जैसे कि आपको पता है कि testbook पास जो है ये एक ऐसा पास है जिसके जरिए आप क्या कर सकते हैं, आप अपने आ, बोल सकते हैं कि सपने को साकार कर सकते हैं, मॉक टेस्ट लगा सकते हैं। तो ऐसी सारी स्कीम के साथ जो है testbook पास आपको लेकर के आता है। बहुत सारी खूबियां, बहुत सारे एग्जाम्स। तो आज ही इनरोल करिए। पैक पास Coupon Code आपको लगाना है, पैक पास जो है ये Coupon Code आपको लगाना है और आपको मिल सकता है यहाँ पर पूरे के पूरे मॉक टेस्ट लगाने का मौका। मैं वहां पे ढूंढ रहा हूँ स्लाइड कहाँ पे गई मेरी भाई, कहाँ उड़ गई, इतनी सारी स्लाइडें हैं भाई, इतनी सारी स्लाइडें कहाँ चला गया। चलो शुरू में आ जाते जल्दी से, जल्दी जल्दी जल्दी, फटाफट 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 फटाफट, यहाँ कहीं था। हाँ यार लैपटॉप जीतने का मौका है आपको। आप किसी भी कोर्स में एनरोल करते हैं तो लैपटॉप जीतने का मौका है। कोड लगाना है पंकज सी कोड लगाइए। अगर आप टेस्ट सीरीज लगाना चाहते, लेना चाहते हैं तो पैक पास P A C P A S S, और टेस्ट लेना, लाइव कोर्स लेना चाहते हैं तो Pankaj सी Coupon Code लगाइए। गाइज ये शानदार तरीके से आपके लिए Coupon Code है, याद रखिएगा, काफी शानदार यहाँ पे आपको डिस्काउंट मिल रहा है। तो भैया जुड़ जाइए जल्दी से। तो मिलते हैं अपनी कल की क्लास में। कल की क्लास में सर क्या कराने वाले, तो बाईस देख लो भैया क्या कराने वाले सर कल की क्लास में।
icar technician एग्जाम की तारीख बहुत ही करीब है, तो अब एक भी सवाल छूटने की गुंजाइश नहीं रहनी चाहिए। और अब तैयारी होगी आर या पार, क्योंकि रिवीजन होगा एकदम धुआंधार। testbook लेके आ रहा है महा रिवीजन इस रविवार। जीके के हर सवाल पर करने को वार, Pankaj Sir हैं तैयार। शुभम सर देंगे साइंस के हर टॉपिक को धार। सोशल साइंस में कोई कसर नहीं छोड़ेंगे शिव सर इस बार। और जब नीतीश सर पढ़ाएंगे तो मैथ का हर सवाल लगेगा एकदम मजेदार। तो जब मंजिल से हो प्यार तो रिवीजन से ना करो इनकार। तो देर किस बात की, जरूर आइएगा महा रिवीजन में इस रविवार।
PDF के लिए टेलीग्राम लिंक ज्वाइन कर सकते हैं। तो गाइज ये रहा आप लोगों को टेस्ट सीरीज ज्वाइन करने के लिए, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हो आईसीआरए का टेस्ट सीरीज आपको दिख रहा होगा। डीएसएसबी हो या आपका एसएससी के एग्जाम हो, रेलवे का एग्जाम हो, सारी टेस्ट सीरीज आपको इस testbook के ऐप पे मिलती है। अगर आपके ऐप में नहीं है तो कर लीजिएगा इसको Instal. आईसीआरए का टेस्ट आप यहाँ पे दे सकते हो। सात दिन में आप इतने सारे टेस्ट आप लोगों के लिए एनालिसिस करिए, रोज दो टेस्ट लगाइए, रोज दो टेस्ट लगाइए। और ये देखिए आपको ये टेस्ट यहाँ पे दिख रहा होगा, है ना, ये आप यहाँ पे testbook ऐप में आपको दिख रहा है। इसके लिए आप Coupon Code का इस्तेमाल कर सकते हैं। ये Coupon Code मैं आपको बता देता हूँ, पैक पास, ठीक है। तो ये आपको जो तीन सौ निन्यानवे रुपए का मिल रहा है, ये आपको मिलेगा कितने में, तीन सौ साठ रुपए में। तो गाइस जल्दी से जा करके ये Coupon Code लगाओ, एक साल के सारे एग्जाम ओपन हो जाएंगे आपके, चाहे वो आईसीआरए का हो चाहे डीएसएसबी का हो। बाय गाइस, टेक केयर, मिलते हैं अपनी नेक्स्ट क्लास में कल सुबह छह बजे। तब तक के लिए सब खैर।